Hello all of you, आज जो हम लोग चैप्टर रिवाइज करने जा रहे हैं वो है पार्टनरशिप। चैप्टर थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखोगे तो जून 22 में इसमें 15 मार्क्स का है, दिसंबर 21 में 12 मार्क्स का है, जुलाई 21 में 17 मार्क्स का, जैन 21 में 15 मार्क्स का और नवंबर 2020 में कितने मार्क्स का, 12 मार्क्स का इस चैप्टर से क्वेश्चन आया। सो आप देखोगे एवरेज अगर देखो ऑन एन एवरेज 15 मार्क का इस चैप्टर से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आता ही है। इस चैप्टर में काफ़ी चीज़ हमको डिस्कस करना है, जैसे कि इंट्रोडक्शन, गुडविल के बारे में और उसके फिर एडमिशन, रिटायरमेंट और डेथ ऑफ ए पार्टनर के बारे में। So generally admission, retirement, death of a partner को जनरली इसको अलग अलग चैप्टर कंसीडर करते, लेकिन एक्चुअल में ये एक ही चैप्टर का पार्ट है और इसमें 90% चीज़ें सेम है, कुछ कुछ चीज़ें अलग है, 5-10% चीज़ें अलग है एडमिशन, रिटायरमेंट और डेथ में। वो सारी चीज़ें हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे <coughs> और प्रीवियस 5 अटेम्प्ट के एग्जामिनेशन के क्वेश्चन भी हम लोग फिर उसको भी वहाँ कंसीडर करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं इसके इंट्रोडक्शन से। तो पार्टनरशिप होती क्या चीज़ है? सपोज यहाँ पे 5 फ्रेंड है, सब ए बी सी डी और ई, ये पांचों फ्रेंड मिलके चाहते हैं कि कोई बिजनेस करते और इन लोगों ने सोची कि क्यों ना एक रेस्टोरेंट बिजनेस ओपन करते। एक रेस्टोरेंट उन्होंने ओपन करे। इन लोगों ने इस बिजनेस, इस बिजनेस में इन पार्टनर्स ने क्या करे, पैसा लगाए या कुछ अपनी एसेट्स दिए और यहाँ पे पार्टनरशिप फर्म क्या हो गई, ये बिजनेस करने लगी, उसकी कुछ एक्सपेंस हो, उसकी कुछ इनकम है, जो भी वो डिफरेंस होता है उसका प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, किसको दिया जाता है, पार्टनर्स को दिया जाता है। अब ये पार्टनरशिप याद रखना अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक अपनी, ये एक एंटिटी है, ये जो बिजनेस है ये एंटिटी, हमको इसके पॉइंट ऑफ व्यू से पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से अकाउंटिंग सीखना है, पार्टनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात नहीं करें। अपन किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, पार्टनरशिप फर्म के। तो पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग को अकाउंटिंग करना है। और यहाँ पे अगर मैं डेफिनेशन देखूं पार्टनरशिप होती क्या चीज है, तो partnership is a relationship between two और more person to do some commercial activity for mutual benefit. तो पार्टनरशिप एक रिलेशनशिप होती दो या उससे ज्यादा लोगों में, कमर्शियल एक्टिविटी, हस्बैंड और वाइफ का भी एक रिलेशनशिप होता है। यहाँ पे हम किस रिलेशनशिप की बात करें, जो कमर्शियल एक्टिविटी, जो बिजनेस करे, म्यूचुअल बेनिफिट है कि हम कुछ पैसा कमा सके। और ये जो प्रॉफिट और लॉस होता है किसे दिया जाएगा, ऑब्वियसली उस पर किसका, ये जो भी बिजनेस का प्रॉफिट और लॉस होता है वो पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में करा जाता है। अभी जो पार्टनर्स है ये इस बिजनेस के ओनर है, लेकिन ये ओनर है, लेकिन यहाँ पर पार्टनरशिप एंटिटी कौन है बेटा, एंटिटी आपकी ये बिजनेस, ये एंटिटी पार्टनरशिप फर्म। हम लोग जब अकाउंटिंग करेंगे तो हमको पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। अब जब ये प्रॉफिट और लॉस होता है, ये कोई और चीजें भी अब हम बात करेंगे, सैलरी हो गई, interest on capital, interest on drawing, तो इसमें जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं इन पार्टनर्स के कि क्या होगा, कोई रिटायर होकर जाएगा तो क्या होगा, फिर उनको क्या सैलरी देना है, कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स देना है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना रहेगा, वो सारी चीजें एक डॉक्यूमेंट में होती है, वो डॉक्यूमेंट को कहते हैं पार्टनरशिप डीड। तो उसमें terms and condition to run and manage the partnership.
इसमें सारी चीजें लिखी होती है, लेकिन कभी ये हो सकता है कि अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है, अगर, अगर आपकी पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो पाँच चीजें ऐसी है जो हम लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। पाँच चीजें कौन सी? अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो आपको इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है तो वो क्या कहता है आपको, कौन सी पाँच चीजें हमको ख्याल, ख्याल रखना है कि no salary is to be paid to any partner, कोई भी पार्टनर को सैलरी देना नहीं है। अगर पार्टनरशिप डीड में कहा, ये कभी एग्जामिनेशन में आ भी सकता है, अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो बताओ, शायद आया भी कोई अटेम्प्ट में, तो ये पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो आप क्या ट्रीटमेंट दोगे, तो आपको दे, दे, कहना रहेगा कि no salary is to be paid, हमको कोई सैलरी, नो सैलरी, हमको कोई सैलरी पार्टनर्स को देना नहीं रहेगा। No interest is, no interest to be allowed on capital, no interest on capital, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे भी कोई इंटरेस्ट नहीं देना है। <coughs> नो, uh, इन कैपिटल पे कोई इंटरेस्ट नहीं देना है, ड्राइंग्स पे भी कोई इंटरेस्ट नहीं देना, मतलब सैलरी नहीं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स नहीं। लेकिन अगर कोई पार्टनर ने उस पार्टनरशिप फर्म को एज अ लोन कोई पैसा दिया, एज अ लोन कोई पैसा दिया, तो अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो हम उसको छह परसेंट पर एनम के हिसाब से उस पर क्या देंगे, इंटरेस्ट देंगे। सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से उस पर क्या देंगे हम बच्चों, उसको इंटरेस्ट देंगे। अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है और अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट नहीं है, वो कुछ कहती है, सपोज पार्टनरशिप डीड नहीं कहती नहीं आठ परसेंट दो तो आठ परसेंट देंगे, और चार परसेंट बोलते तो चार परसेंट। लेकिन अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो फिर हम छह percent interest on capital partners को देंगे, not sorry interest on capital, interest on loan. उन्होंने जो लोन दिया वो लोन पे हमको कितने अमाउंट, कितने परसेंट दें, सिक्स परसेंट देना रहेगा। तो no interest on capital, no interest on drawings, no salary, मगर लोन दिया उसने तो उस पर हमको सिक्स परसेंट हम उस पर इंटरेस्ट देंगे। ओके, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को हम क्या कंसीडर करेंगे, इक्वल प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो रहेगा पार्टनर्स का। ओके, कब, ये तो ये पाँचों चीजें मैंने जब कहा, ये कब होंगी, जब पार्टनरशिप डीड आपकी साइलेंट है। ये कब होगा, जब पार्टनरशिप डीड आपकी साइलेंट है। अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट नहीं है तो जो भी पार्टनरशिप कह, पार्टनरशिप डीड कहती है उसी को हम क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। सो पार्टनरशिप डीड साइलेंट होने पे no salary, no interest on capital, no interest on drawing, six percent interest on loan and profit sharing ratio will be equal. अब यहाँ पे बच्चों <clears throat> जो कैपिटल अकाउंट मेंटेन करते, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट मेंटेन होते <coughs> पार्टनरशिप फर्म में, तो जो कैपिटल अकाउंट मेंटेन होते वो दो तरह के होते। एक जो होता है आपका उसे कहते हैं फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम और एक होता है आपका fix capital system. What is this fluctuating capital system? Fluctuating capital system में ये आपका कैपिटल अकाउंट यहाँ पे बना हुआ है और ये कैपिटल अकाउंट आपका यहाँ पे बना हुआ है। इस कैपिटल अकाउंट में आप देखोगे यहाँ पे कि ये कैपिटल अकाउंट में आपने ओपनिंग कैपिटल लिखे, क्लोजिंग, लेकिन इसमें बाकी चीजें जैसे कि आपने सैलरी पार्टनर को दे रहे तो इसमें आया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और उसके बाद कैश हुआ और प्रॉफिट हो तो आपने ट्रांसफर करे, ड्राइंग्स हो तो कैपिटल डिक्रीज होता है, डिक्रीज इन कैपिटल डेबिट, फिर आपने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, तो ये सारी की सारी चीजें आपने यहाँ पे रिकॉर्ड करी, तो आपका ये ओपनिंग कैपिटल और क्लोजिंग कैपिटल फ्लक्चुएट होगा। इसीलिए फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम में आप फ्लक्चुएट मतलब चेंज होगा, इसीलिए फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम में आप एक ही एक सिर्फ कैपिटल अकाउंट मेंटेन करते हैं। आई मीन लेकिन फिक्स कैपिटल सिस्टम में आप दो अकाउंट पार्टनर्स के मेंटेन करते हैं, एक होता है कैपिटल अकाउंट और दूसरा होता है करंट अकाउंट। कैपिटल अकाउंट में देख रहे हैं जैसा ओपनिंग है वैसा ही क्लोजिंग है, लेकिन जो दूसरी चीज़ है करंट का भी ऐसी ओपनिंग और क्लोजिंग रहेगा, लेकिन जो दूसरी चीज़ है जैसे कि सैलरी पार्टनर को दिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा, ये प्रॉफिट हो गया, ये अपने ड्राइंग्स हो गया, ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स हो गया, ये आप करंट अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं। इसलिए पार्टनर का जो कैपिटल अकाउंट है वो फ्लक्चुएट नहीं होता, फिक्स रहता है, इसीलिए इसको फिक्स कैपिटल सिस्टम कहते हैं। और वो करंट अकाउंट भी पार्टनर का ही होता है, उस पर आप उसमें बाकी चीज़ उसमें लिखते हैं आप। तो आपने कहा क्या हुआ कि जो कैपिटल में जो इस फिक्स कैपिटल सिस्टम में जो कैपिटल अकाउंट है फिक्स है और आपका करंट अकाउंट में चेंजेस होता है, कैपिटल अकाउंट फिक्स रहता है, इसलिए इसको फिक्स कैपिटल सिस्टम कहते हैं। यहाँ पे आप सिर्फ कैपिटल अकाउंट मेंटेन करते हैं, उसी में ओपनिंग क्लोजिंग और सारी चीज़ें बच्चों आप उसी में लिखते हो। यहाँ पे सैलरी हो गया, interest on capital, profit, capital introduce है, फिर ड्राइंग्स, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, सारी चीज़ें इसमें लिखते हो। इसीलिए आपका यहाँ पे कैपिटल अकाउंट का ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस फ्लक्चुएट होता है, इसलिए फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम उसको कहते हैं। अब आपने इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझना, मैं गुडविल ये सब सारी चीज़ों पे आगे आता हूँ, लेकिन इस अप्रोच को समझना, ठीक है, अप्रोच को समझना। देखो कैसा होता है, स्मार्ट वर्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सीए में मेहनत तो बहुत करना है, लेकिन आपको चैप्टर में अप्रोच समझना चाहिए कि भाई क्या क्या कहना चाह रहा है, कंसेप्ट को अच्छे से समझो, बहुत आसानी से चीज़ें हो जाएंगी। जैसे कि आपको पहले इसको समझो कि किस तरह से इंस्टीट्यूट क्वेश्चन पूछ सकती है। तो जनरली जो क्वेश्चन होते हैं आपके स्पेसिफिक इस तरह भी पूछ लेती कभी गुडविल के ऊपर, जीएलपी के ऊपर, वो अलग है, लेकिन ओवरऑल क्वेश्चन की पहले मैं बात करूं कि आपको वो बैलेंस शीट देती है, एक बैलेंस शीट देती है और आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देती है। वो जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन रहेगी वो ये पांच पॉइंट में से ही जनरली होती है। पांच पॉइंट में से पांच, एक और पॉइंट अदर भी आता है, छः पाँच छः पॉइंट में से ही वो होता है। अब इस चीज़ को समझना, हमको क्वेश्चन में बैलेंस शीट दी है, बैलेंस शीट किसकी दी है? पार्टनरशिप फर्म की। किसकी बैलेंस शीट दी हुई? पार्टनरशिप फर्म की। और उसने हमको जब जो कहता है, पूछता है, क्वेश्चन में पूछता है कि आपको सोल्यूशन में मतलब उसका जो आंसर देना, वो कहता है कि रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाओ, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट बनाओ और बैलेंस शीट। जनरली ये तीन चीज पूछता है, जनरली तीन चीज पूछता है। अब अच्छे से समझना कि मेरे सामने क्वेश्चन में पार्टनरशिप फर्म की बैलेंस शीट दी, फिर हमसे पूछता है कि रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाओ, कैपिटल अकाउंट बनाओ और बैलेंस शीट बनाओ पार्टनरशिप फर्म की। तो मेरे को ये बैलेंस शीट में बच्चों जो ये एसेट्स है, जो ये एसेट है उसको आपने कहाँ पे लिख दोगे, एसेट साइड में, यहाँ पे लिखे आपने। जो लाइबिलिटी बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में लिख दी, ठीक है। मगर ये जो कैपिटल के बैलेंसेस दी, इस कैपिटल को आपने पार्टनर को क्या करे बच्चों, बांट दिए, सॉरी कैपिटल जो उनकी थी रिजर्व को बांट दी, कैपिटल के जो जो बैलेंस दिए वही आपको लिखना रहेगा। जो तीनों पार्टनर, जैसे मेरे एग्जांपल ए बी सी है, पार्टनर का जो भी कैपिटल बैलेंस यहाँ पे दिए वो कैपिटल बैलेंस को आपने यहाँ पे लिख लिया। और कहने की बातें नहीं, ये आपको पता है कि लाइबिलिटी साइड एक क्रेडिट बैलेंस होते हैं, इसलिए बैलेंसेस को आप यहाँ पे कैपिटल के क्रेडिट साइड में लिखूंगा, कैपिटल अकाउंट के। रिजर्व जो होते हैं उस पर भी हक पार्टनर का ही होता है, उस रिजर्व को भी आप पार्टनर को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में यहाँ पे बांट दोगे। अब मैंने देखा कि यहाँ पे, यहाँ पे जो एसेट्स और लाइबिलिटी को बैलेंस शीट में दी हुई वो मैंने जो न्यू बैलेंस शीट बनाने बोला उसमें वहाँ पे लिखा। उसके बाद जो कैपिटल के बैलेंस थे वो कैपिटल अकाउंट में लिखा और रिजर्व को मैंने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में पार्टनर को बांट दिया। लेकिन ये रिवैल्यूएशन अकाउंट क्या होता है इसकी मैं अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप ये जो एसेट और लाइबिलिटी लिखे हो उसको रीवैल्यू करी जा रही है, उसकी वैल्यू चेंज कर रहे हो। तो आप डबल एंट्री सिस्टम में फॉलो करते हो तो आपने एसेट और लाइबिलिटी यहाँ पे जो लिखे वो इनर कॉलम में लिखना और उसकी वैल्यू चेंज होंगी क्योंकि आप उसको रीवैल्यू करें। व्हाट इज रीवैल्यूएशन अभी अपन बात करेंगे। अब मैंने देखा कि पहले जो मेरे सामने जो बैलेंस शीट दी उसको इस तरीके से मैंने ये कैपिटल अकाउंट की जगह कैपिटल अकाउंट में जो लिखना तो कैपिटल अकाउंट में लिखा, जो बैलेंस शीट में लिखना तो मैंने बैलेंस शीट में लिखा। लेकिन जो additional what is revaluation account अपन बात करेंगे, लेकिन एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आपको वो जनरली इन छह चीज़ों के बारे में बात करेगा। एक कि रिवैल्यूएशन क्या है वो उसके बारे में रिवैल्यूएशन करो बोलेगा, गुडविल के बारे में बात करेगा, जीएलपी जॉइंट लाइफ पॉलिसी के बारे में बात करेगा, रिजर्व के बारे में बात करेगा, and profit till the date of change वो क्या उसके बारे में मैं आगे बात करता हूँ, डोंट वरी। पांच ये और अदर, अदर क्या हो गया, अदर कभी ऐसा कोई और आइटम फॉर एग्जांपल कोई एरर था, रेक्टिफिकेशन के बारे में बात कर सकता है। तो पांचों के अलावा एक और कैटेगरी अपन ने ले ली यहाँ पे, अदर हो सकता है कोई चीज़ रेक्टिफाई करने वाला, कोई चीज़ गलत लिखी उसको सुधारो, ऐसी भी कुछ आइटम दे सकता है। तो बेसिकली हम लोगों को ऐसा लगता है जो स्टूडेंट्स को कि एडमिशन, रिटायरमेंट और डेथ अलग अलग टॉपिक है। मैं सच कहूँ नाइन्टी परसेंट सेम है। और जो आपका एडजस्टमेंट स्क्रीन पे मैंने यहाँ पे जो यहाँ पे सिर्फ अभी एडिशनल इन्फॉर्मेशन जिसके बारे में एक एक करके अपन डिटेल में बात करने वाले बच्चों, लेकिन ये जो आपके यहाँ पे आइटम्स लिखे हुए एडमिशन और रिटायरमेंट डेथ, ये सब में यहाँ पे आता है आपका, सब में ये चीज़ें आती है। अब कुछ छोटे मोटे से अलग चेंजेस उसके बारे में बात करूँगा आगे, लेकिन ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट वो सेम चीज़ होती है। इन कंसेप्ट पे आपने फोकस करना जो आपके स्क्रीन पे अभी सिर्फ हेडिंग दिख रही, अभी मैं एक एक करके आपको कंसेप्ट एक्सप्लेन करूंगा, बहुत ही ध्यान से आपने उसको समझना। बच्चे जनरली जीएलपी में डरते हैं, उसमें कुछ भी डरने लायक नहीं। जनरली <coughs> गुडविल के कैलकुलेशन में भी डरते हैं, गुडविल के कैलकुलेशन में कुछ भी डरने लायक नहीं। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा किस तरीके से आपको उसको करना रहेगा। गुडविल का कैलकुलेशन बताऊंगा कैसे गेनिंग रेशियो सेक्रीफाइसिंग रेशियो में घबराते हैं, उसमें कुछ भी घबराने वाला नहीं है। एक टेबल होता है गुडविल में, रेगुलर बैच में भी मैंने सिखाया था, वो मैं आपको यहाँ पर भी रिवाइज कराऊंगा अभी। उस टेबल से वो गुडविल के कैलकुलेशन सारे आसानी से अपने हो जाते हैं, डोंट वरी। ओके, अपन बात करेंगे वो क्या होता है गेनिंग सेक्रीफाइसिंग के वो रेशियो बिना कैलकुलेट ही आप करें, वो टेबल बनाते तो उसमें से फिगर्स ऑटोमेटिक आ जाती है, अपन बात करेंगे उस पर भी। सो यहाँ पे बच्चों ये बैकग्राउंड हुआ कि इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं। अब अपन एक एक करके यहाँ पे डिस्कशन शुरू करते, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पे आया कि कॉमन फैक्टर, जैसे ये जो मैंने पांच चीज़ें क्या वो ये एक एक करके यहाँ पे जो लिखा मैं इस पे आऊँगा अभी, लेकिन कौन सी common factor in all cases, जैसे मैंने आपसे कहा कि फिर एडमिशन हो, रिटायरमेंट हो या डेथ हो, सब में ये पॉइंट्स आते। रिवैल्यूएशन का, रिजर्व का, प्रॉफिट और loss till the date of change, goodwill, joint life policy और ये अदर, सब में ही आता है, फिर चाहे एडमिशन हो, रिटायरमेंट हो या डेथ हो। सो एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं और इन पॉइंट्स पे मैं वापस आऊँगा। इन पॉइंट्स पे जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसमें वापस आऊँगा। एक एक पॉइंट हम लोग पहले यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ रिवैल्यूएशन से। सबसे पहले मैं किससे शुरू करता हूँ? रिवैल्यूएशन। रिवैल्यूएशन क्या चीज़ होती है, पहले बेसिक चीज़ आपने समझना बेटा। इसका लॉजिक क्या मैं जल्दी से कहता हूँ, Revision लेक्चर से, लेकिन मैं इसको ध्यान से अब आप मेरी बात सुनना। मैंने कहा ये होती क्या चीज़ है आपकी रिवैल्यूएशन। रिवैल्यूएशन करा क्यों जाता है? कोई एसेट्स और कोई लाइबिलिटीज बैलेंस शीट डेट पे, बैलेंस शीट में एसेट्स और लाइबिलिटी। अब चाहे कोई पार्टनर आ रहा हो या कोई पार्टनर जा रहा हो, उसको अभी साइड में रखो, <coughs> लेकिन जो आए या जाए जो भी हो, वो पार्टनर ये जरूर कहेगा। अगर सपोज एग्जाम्पल कोई पार्टनर अगर आ रहा है, सो भाई साहब आपके जो बुक में एसेट की वैल्यू है वो कोई और हो सकती है, लेकिन मार्केट में जो उसकी वैल्यू वो कोई और हो सकती है। तो मैंने कहा बुक में जो वैल्यू लिखी हुई है यहाँ पे आपको एसेट और लाइबिलिटी की वो कुछ और है मेरे की, लेकिन मार्केट में कोई वैल्यू और हो सकती है। सपोज यहाँ पे लैंड एक करोड़ की लिखी, मार्केट में हो सकता है चार करोड़ की हो, तो बुक में एक करोड़ है, मार्केट में चार करोड़ हो सकती है उसकी। तो मैंने कहा कि मार्केट में कोई और वैल्यू अगर आगे चल के ये जो सारी चीज़ें जो एडजस्टमेंट कर रहे हो ना, जो इसमें ये अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है, जो भी अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है वो हमने एक्चुअली में डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। क्यों? क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई पार्टनर आ रहा है तो उसको उसका बेनिफिट मिले, क्योंकि जो पार्टनर पहले से काम करे तो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट उनको बांट दो, या कोई पार्टनर जा रहा है या किसी की डेथ हो रही है तो हम यही चाहेंगे जो पार्टनर गया उसको जो प्रॉफिट अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट उसका हिस्सा उसको भी दे दो, क्योंकि वो जा रहा है, जो उसका हिस्सा उसको दे दो। तो रिवैल्यूएशन इसलिए करा जाता है कि यहाँ पर मैं कहता हूँ कि जो बुक में कोई और वैल्यू है और मार्केट में कोई और वैल्यू, तो आपको नहीं लगता बच्चे कि आज मैं एक्चुअल में नहीं बेच रहा हूँ उन एसेट्स को, लेकिन इन एसेट्स को मैं बेचूं तो मेरे को प्रॉफिट होगा, तो वो प्रॉफिट पे जो ओल्ड पार्टनर्स उनका हक है, सारे पार्टनर्स जो ओल्ड पार्टनर्स उनका हक है। अब आज नहीं बेच रहे, कल जाकर उसको बेचोगे तो जो बेनिफिट होगा फिर तो सब पार्टनर को मिल जाएगा ना, उसमें नए पार्टनर को भी मिल जाएगा उसमें। या तो फिर अपन कहेंगे जो पार्टनर जा रहा है उसको उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा क्योंकि वो चले गया। तो एटलीस्ट जिस तारीख को कोई पार्टनर आ रहा है या कोई पार्टनर जा रहा है, <coughs> हम बोलते हैं कि उस तारीख को तो देखो कि अगर आज एक्चुअल में नहीं बेच रहे, लेकिन अगर बेचे तो कोई एसेट पे कितना फायदा होगा, बुक में क्या, मार्केट में क्या है, तो that will be either profit और लॉस। तो उसको आप लिखते और वो बेनिफिट, वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होता है, वो सारे ओल्ड पार्टनर्स को बांटा जाता है। इसकी एंट्री में कुछ भी याद करने लायक नहीं। अब आप खुद सोचो, अगर मैं पहली चीज एसेट्स के डेबिट बैलेंस होते और उसकी वैल्यू अगर हमको बढ़ाना है, increase in asset debit, तो we pass entry asset account debit to revaluation. अब देखो कोई एसेट पे फायदा हो रहा है रीवैल्यू पे क्योंकि उसकी मार्केट वैल्यू ज्यादा है, उस किसी की मार्केट वैल्यू कम है तो उसमें नुकसान हो रहा है, तो उसकी उसकी वैल्यू को आप कम कर रहे हो। कोई मार्केट वैल्यू किसी की ज़्यादा है तो उसको आप ज़्यादा कर रहे हो, उसकी वैल्यू को, उसको बढ़ाना है, किसी की वैल्यू को कम करना है। तो एक एक बेसिकली ये जो इस पे जो भी प्रॉफिट और लॉस आ रहा है पार्टनर्स को हमको देना, जो ओल्ड पार्टनर्स है उनको ओल्ड रेशियो में अपन बात करेंगे, जो ओल्ड पार्टनर्स है उनको ओल्ड रेशियो में देना है हम लोगों को। लेकिन मैं एक एक एसेट पे कैलकुलेट करूँ जो प्रॉफिट और लॉस हो, फिर उन प्रॉफिट और लॉस को एक एक एसेट का वो कैपिटल अकाउंट में बार बार ट्रांसफर करूँ, क्यों ना हम अपनी चीज़ों को आसान करें और हमारा पर्पस भी सॉल्व हो और चीज़ें आसान हो। सो हमने एक नया अकाउंट क्रिएट करे, उस अकाउंट का नाम होता है रिवैल्यूएशन अकाउंट।
और हर एसेट्स को लाइबिलिटी को जो भी आपको क्वेश्चन में कहा उसको रीवैल्यू कर रहे हो, और एक इफेक्ट एसेट लाइबिलिटी अकाउंट में आएगा और दूसरा इफेक्ट जो रहेगा आपका वो आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट में आएगा। और जो भी रिवैल्यूएशन का बैलेंस आएगा वो दैट विल ट्रांसफर, वो प्रॉफिट और लॉस जो भी है वो हम लोग ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में उसको क्या करेंगे, हम उसको दे देंगे। अब मैं रिवैल्यूएशन करता हूँ, अब मैं क्या करता हूँ, रिवैल्यूएशन करता हूँ, तो जो एसेट इंक्रीज इन एसेट क्या करते हैं बेटा, एसेट की वैल्यू अगर मार्केट में कुछ और है, बुक में कुछ और है, तो मार्केट की वैल्यू ज्यादा, आपका एसेट की वैल्यू उसमें बढ़ाने बोला, इंक्रीज इन एसेट डेबिट, तो मैंने एंट्री पास किया asset account debit to revaluation account. कभी एसेट की वैल्यू कम करने बोला तो decrease in asset credit, so we will pass entry revaluation account debit to asset account. Liability के क्रेडिट बैलेंस होते हैं उसको इंक्रीज करने बोला तो क्रेडिट करा जाता है, तो increase in liability we will pass entry revaluation account debit to liability account. Decrease in liability, liability के क्रेडिट बैलेंस होते हैं उसको डिक्रीज करना तो मतलब डेबिट करना, so we will pass entry liability account debit to revaluation account. अब ये रिवैल्यूएशन में अकाउंट में आपने सारे आइटम्स रिवैल्यू के सेकंड इफेक्ट यहाँ पे एक इफेक्ट एसेट या लाइबिलिटी में गया और दूसरा इफेक्ट रिवैल्यूएशन अकाउंट में आया। तो ये जो भी प्रॉफिट हुआ, ये जो भी प्रॉफिट हुआ रिवैल्यूएशन अकाउंट में, इस प्रॉफिट को कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, कैपिटल अकाउंट में, क्योंकि इस प्रॉफिट पे ओल्ड पार्टनर्स का हक है, किस रेशियो में, ओल्ड रेशियो में। तो ये प्रॉफिट को आपने यहाँ पे अगर डेबिट करे तो ये यहाँ पे आपने कैपिटल अकाउंट को क्या करेंगे, क्रेडिट। यहाँ पर अगर आपने क्रेडिट करे, यहाँ पे अगर ये लॉस आया आपका तो यहाँ पे आपने क्रेडिट करे तो कैपिटल अकाउंट को क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे डेबिट करेंगे, तो ये क्रेडिट और ये डेबिट। तो ये आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट में प्रॉफिट हो या लॉस, ये हम पार्टनर्स को कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में। ओके, सो इस तरीके से ये हुआ रिवैल्यूएशन। तो हर क्वेश्चन में आपको जो फुल फ्लेज वाले क्वेश्चन जो आते हैं जनरली, उसमें हर क्वेश्चन में रिवैल्यूएशन का पॉइंट रहना ही रहना है, आपको रिवैल्यूएशन का पॉइंट रहना है। तो आपने समझे कि सर एक इफेक्ट एसेट या लाइबिलिटी में देंगे और दूसरा इफेक्ट हम लोग कहाँ देंगे, दूसरा इफेक्ट हम लोग देंगे रिवैल्यूएशन अकाउंट में। अब मैंने यहाँ दूसरी चीज मैंने कहा था आपसे पांच चीजें हम लोगों को बात करना है बच्चों, जो हर चीज में हर जगह कॉमन फैक्ट, कॉमन फैक्टर मतलब एडमिशन हो, रिटायरमेंट हो, डेथ हो, <coughs> ये चीजें आती है। अब मैंने कहा रिजर्व होते हैं, रिजर्व के बारे में आपको पहले भी कहा, जो बैलेंस शीट में आपको रिफ्लेक्ट होती है रिजर्व, ये रिजर्व क्या है, ये रिजर्व तो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है, तो ये जो ओल्ड पार्टनर्स उनको बांट देना चाहिए। तो रिजर्व्स के होते हैं बच्चों क्रेडिट बैलेंस, रिजर्व्स के कौन से बैलेंस होते हैं, क्रेडिट बैलेंस होते हैं। जब आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो हमको डेबिट करना पड़ेगा, तो रिजर्व्स के क्रेडिट बैलेंस होते हैं, इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो हमको डेबिट करना पड़ेगा। So entry will be reserves account debited to reserves account debited to capital account. तो रिजर्व्स के क्रेडिट बैलेंस होते हैं उसको कैंसिल करना है, आपने डेबिट करे और क्या पार्टनर्स को दे दी तो उनके कैपिटल अकाउंट को क्या करे, क्रेडिट। और ये किस रेशियो में किसको जाएगा, इस रिजर्व पे हक किसका, ओल्ड पार्टनर्स का, तो ओल्ड पार्टनर्स का ओल्ड रेशियो में। So reserve account debited to partners capital account, old partners in old ratio. उसके बाद आता है profit till the profit till the date of change. उसके बाद आता है बेटा यहाँ पे profit till the date of change. अब क्या होता है यहाँ पे जनरली क्या होता है कि जो आपका अगर कोई पार्टनर की डेथ हो जाए या कोई पार्टनर रिटायर हो जाए, आपका कोई पार्टनर जा रहा है, तो उस साल के अगर बीच जनरली रिटायरमेंट ऐसा होता है कि उसको बोलते हैं साल के आखिरी तक वो काम करता है, फिर वो छोड़ के जा रहा है रिटायरमेंट, लेकिन हो सकता है बीच में भी चले जाए।
मैं कह रहा हूँ जनरली साल के आखिरी तक काम करता है और फिर, फिर उसको रिटायरमेंट बताता है, लेकिन हो सकता है बीच में भी, लेकिन डेथ ऑफ ए पार्टनर के केस में तो अपन नहीं बोल सकते ना कि डेथ उसकी थर्टी फर्स्ट मार्च को ही। अब जब ऊपर वाले का बुलावा आया, जब उसको जाना है, हर इंसान को जाना है, सो उसको जब भी बेटा वो आपके डेथ ऑफ ए पार्टनर साल में कभी भी हो सकती है, लेकिन जब उसकी डेथ हुई तो उस साल के फाइनेंशियल ईयर से स्टार्ट से लेके उसकी डेथ तक के जो भी बिजनेस हुआ उस पर उसका भी हक है, उस प्रॉफिट पे उसका भी हक है। तो that is profit till the date of change. Change in constitution वो कह रहा है, मतलब यहाँ पे <coughs> वो पार्टनर जा रहा है तो पार्टनरशिप फर्म में चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, कोई पार्टनर जा रहा है तो यहाँ पे जब तक कि उसका फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत से जब तक उसकी डेथ हुई है, कोई रिटायरमेंट हुआ कोई पार्टनर के साल के बीच, उसके बीच में जो भी प्रॉफिट हुआ उसमें वो पार्टनर का भी हक है जो पार्टनर जा रहा है। सो आपसे यहाँ पे कहता है in case of, in case change in constitution take place in between a financial year, then profit or loss till the date of change belongs to old partners in old ratio. तो यहाँ पे मैं कहना क्या चाह रहा आपको ये पॉइंट, ये चीज समझ में आया बेटा। सपोज तेरा थ्री पार्टनर्स, ये मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ यहाँ पे, हम्म, ये देखो एक्सप्लेन। अब देखो यहाँ पे ध्यान से समझना बेटा, पहले एक मिनट रिवैल्यूएशन का पॉइंट मैं फिर से कह देता हूँ। ये एसेट के कौन से बैलेंस होते हैं, डेबिट। तो जब भी एसेट को बोला बढ़ाओ, इंक्रीज इन एसेट डेबिट, तो आप एसेट अकाउंट को डेबिट करेंगे, रिवैल्यूएशन को क्रेडिट। जब भी उसने कहा कि एसेट डिक्रीज इन एसेट, तो एसेट को क्या करना है, credit. Entry will be revaluation account debit to asset account. Liability के कौन से बैलेंस होते हैं, क्रेडिट बैलेंस होते हैं, तो इंक्रीज इन लाइबिलिटी क्रेडिट। तो जब भी क्रेडिट बैलेंस, तो जब भी लाइबिलिटी बोला इंक्रीज करो तो entry will be revaluation account debit to liability account. और जब भी बोला डिक्रीज तो क्रेडिट बैलेंस डिक्रीज करो तो डेबिट, तो liability account debit to revaluation. और जो भी प्रॉफिट रिवैल्यूएशन का आएगा वो ओल्ड पार्टनर को ओल्ड रेशियो में बांट देंगे। रिजर्व्स के बारे में मैंने आपसे कहा कि ओल्ड पार्टनर को ओल्ड रेशियो में देना, reserves account debit to capital account. अब जो हमारा डिस्कशन चल रहा है अभी उस पर हम लोग आते हैं, दैट इज प्रॉफिट और loss till the date of change. अब कोई पार्टनर प्रॉफिट और loss till the date of कोई चेंज हो, आपका पार्टनर जा रहा है तो फाइनेंशियल ईयर की जो शुरुआत हुआ वहां से लेके जब वो जा रहा है उसके बीच वहां तक है उस प्रॉफिट पर सारे पार्टनर्स का के ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। जैसे कि आप स्क्रीन पे यहाँ देख सकते हैं कि एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को सपोज साल शुरू हुआ और इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को साल खत्म होता है, लेकिन यहाँ पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी वन को कोई पार्टनर की डेथ होती है। तो पहले तीन पार्टनर थे, स्क्रीन पे ध्यान से देखो, पार्टनर ए, पार्टनर बी और पार्टनर सी। कितने पार्टनर्स यहाँ पे? तीन पार्टनर्स थे। तो ये पार्टनर सी की सपोज यहाँ पर क्या होगी बच्चों, ये पार्टनर सी की यहाँ पे डेथ हो गई। तो ये पार्टनर सी की डेथ हो गई, तो यहाँ पे यहाँ तक के जब उसकी डेथ हुई वहां तक के, के उस वहां तक तीनों के प्रॉफिट, तीनों का हक है उस प्रॉफिट पे, फिर चाहे ए हो बी हो या सी हो। लेकिन डेथ ऑफ ए पार्टनर के बाद साल के खत्म होने तक, डेथ ऑफ ए पार्टनर के बाद साल के खत्म होने तक यहाँ पे जो प्रॉफिट हुआ उस पे किसका हक है, ए और बी का, क्योंकि सी यहाँ पे रही नहीं, इस जगह पे सी रही नहीं, क्योंकि सी की यहाँ पे क्या हो गई, डेथ हो गई। तो अब हम लोगों को यहाँ पे, यहाँ पे जो प्रॉफिट हुआ बेटे, यहाँ पे जो प्रॉफिट उसमें सी का भी हक है।
तो यहाँ पे एक एंट्री पास करी जाती है profit and loss adjustment account debit outgoing partner. अब आउटगोइंग पार्टनर जैसे हमारे केस में यहाँ पे सी है, क्योंकि सी की क्या हुई यहाँ पे डेथ हुई है, तो आउटगोइंग पार्टनर यहाँ पर कौन हुआ, सी हुआ, क्योंकि सी की क्या हुई है, डेथ हुई है। तो मैंने एंट्री पास किया P L adjustment account debited to outgoing partner account. Generally बच्चे कंफ्यूज भी होते। एंट्री जो मैं बताता हूँ क्या चीज़ है, एंट्री जो है ये P L adjustment outgoing partner, ये किस अमाउंट से करना है, जो भी आपका यहाँ पे प्रॉफिट हुआ, जो भी प्रॉफिट इस पीरियड में हुआ, यहाँ से लेके ये डेथ तक जो भी प्रॉफिट है उसमें जो सी का हक है, सी का जो, जो भी प्रॉफिट है उसमें सी का जो शेयर है बेटा, वो अमाउंट से आप यहाँ पे एंट्री पास करते हैं P N L adjustment account debit outgoing partner account. अब वैसे Revision बैच है लेकिन मैं थोड़ा सा कह देता हूँ, ये entry outgoing partners capital account, तो जो पार्टनर की डेथ हुई उसके कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देते और profit and loss adjustment account एक होता है उसको डेबिट करते। सोचते बच्चे के sir profit and loss adjustment होता क्या है, तो प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट को होती क्या चीज़ है यहाँ पे देखना आपने। तो यहाँ पर मैं ये एंट्री पास करूँ जब पार्टनर की डेथ हुई, मैंने एंट्री पास किया P and L adjustment account outgoing partner. मैं आपकी नॉलेज के लिए सिर्फ कह रहा हूँ, जनरली मैंने देखा डेथ ऑफ ए पार्टनर में बैलेंस शीट नहीं पूछता वो, revaluation of partners capital account पूछता है वो, और स्पेशली जो आउटगोइंग पार्टनर तो उसका कैपिटल अकाउंट पूछ लेते हैं। एनीवेज, लेकिन आप इस चीज़ को समझ लो नॉलेज के लिए बच्चे कि ये एंट्री आपने थर्टी फर्स्ट दिसंबर जहाँ डेथ हुई पार्टनर की एंट्री पास करे, तो ये तो समझता है कि आउटगोइंग पार्टनर की कैपिटल अकाउंट को आपने क्रेडिट कर दी, लेकिन ये पीएनएल एडजस्टमेंट अकाउंट एक क्रिएट करे इस तारीख पे, तो ये जो तीन महीने, ये जो तीन महीने यहाँ पे स्क्रीन पे देखना, ये जो तीन महीने इसकी डेथ के बाद यहाँ तक के, वो तीन महीने profit and loss adjustment account मेरे बैलेंस शीट में एसेट साइड में दिखता है। और जब थर्टी फर्स्ट दिसंबर जब यहाँ पे आता है तो मैं इसको पीएनएल में ट्रांसफर करता हूँ। तो आप बोलेंगे सर ऐसा क्यों होता होगा कि आपने पीएनएल एडजस्टमेंट यहाँ क्रिएट करे फिर यहाँ पर आप पीएनएल में ट्रांसफर कर दे, उसके अलग अलग <coughs> ऑल्टरनेट ट्रीटमेंट्स भी, मैं एक ट्रीटमेंट बोल रहा हूँ फिर दूसरा भी आपको बताता हूँ। मैंने कहा पीएनएल एडजस्टमेंट जो है आपका बेटे, इसको आपने यहाँ पे रखे और यहाँ पर जाके इसको यहाँ तक रखे, या इसको आपने पीएनएल अकाउंट में ट्रांसफर कर दी या पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट को डेबिट कर दी जो ओल्ड पार्टनर्स है ए और बी। क्योंकि जैसे अगर एग्जांपल अगर पीएनएल अकाउंट को आपने यहाँ पे डेबिट करे, प्रॉफिट एंड लॉस में इसको ट्रांसफर कर दी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, <coughs> तो जब आपने इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इसको ट्रांसफर करे बच्चे यहाँ पे, तो वो पीएनएल का प्रॉफिट कम हो गया आपका, और ये वाला अमाउंट है जो सी का शेयर था, तो ठीक है सी का शेयर जो प्रॉफिट टोटल आपने साल का प्रॉफिट निकाल रहे उसमें सी के शेयर जो था उससे कम कर दी, तो जो बचा हुआ ए और बी का, तो जो भी प्रॉफिट हो ए और बी को बांट देंगे। या आप ऐसा भी कर सकते हो कि पीएनएल एडजस्टमेंट को पीएनएल में ना ट्रांसफर करते, आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो बैलेंस आ रहा है वो कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा और इसको आप पीएनएल एडजस्टमेंट को पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डेबिट कर दोगे, तो जो बराबर जो टोटल प्रॉफिट ए और बी को चले गया ओल्ड पार्टनर जो थे यहाँ पे पूरे साल का, और जो ए का शेयर था उसमें से उतने से आपने वो पार्टनर्स को डेबिट कर दोगे वहाँ पे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को, तो उनका प्रॉफिट खुद ब खुद उतने से कम हो जाएगा जो टोटल प्रॉफिट उनको क्रेडिट करे, जितना सी का था उतने से उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वहाँ पे डेबिट कर दो, उतने से डेबिट होगा, नेट इफेक्ट उतना ही आ जाएगा जितना उनका ए और बी का जितना उस पर हक है। लेकिन मैंने आपको बहुत डिटेल में चीज़ कह दी, आप लोगों को जनरली ऐसा नहीं पूछता है, वो बस यहीं पे पूछता है जो डेथ हुई पार्टनर की, तो वहाँ पे वो पूछता है कि आप उसको या रिवैल्यूएशन अकाउंट पूछ लेगा, ये जो पार्टनर की डेथ हुई उसका कैपिटल अकाउंट पूछ लेगा।
वो आपको यहाँ पे पूछता है। लेकिन नॉलेज के लिए कई बच्चों के दिमाग में चलता है what is P and L adjustment, what is P and L adjustment. तो वो जो पार्टनर की डेथ हुई उस पार्टनर का जो प्रॉफिट पे हक है, ये साल शुरू हुआ डेथ तक के, उस वो अमाउंट से एंट्री पास होती, profit and loss adjustment account debit to outgoing partners capital account. Okay, अब हम लोग आते हैं यहाँ पे। ओके, यहाँ पर उसके बाद द देखो प्रॉफिट और loss the date of change belong to old partners in old ratio, profit और loss after the date of change belongs to new partner in new ratio. In case of death, retirement, the outgoing partner is also entitled to share the profit or loss from the closure of last accounting year till the date of retirement or death, जैसे मैंने आपसे कहा। So the outgoing partners का share in the profit is accounted by way of the following entry: penal adjustment account debit outgoing partner. Alternatively, share of all partner can be accounted. तो आप ऑल्टरनेटिव मतलब वो ये कहना चाह रहा है, आप ऐसा भी कर सकते हो, लेकिन ठीक है वो ऐसा भी कर सकते हो कि आपने बोले भाई कि ये जो प्रॉफिट है इतने पीरियड का, इसको दो पार्ट में बांट ली, इतना डिटेल में आएँगे नहीं, जस्ट नॉलेज के लिए कह रहा हूँ कि पूरे साल के प्रॉफिट को दो पार्ट में आपने ऐसे बांट ली, ये पार्ट में आपने बांटे तो ये प्रॉफिट पहले बांट दी ए बी सी को, फिर इसको कैलकुलेट करे आपने, इसको कैलकुलेट करे बेटा, इस प्रॉफिट को कैलकुलेट करे जो डेथ के बाद, और ये प्रॉफिट को ए और बी को बांट दी, वैसे भी कर सकते हो। लेकिन वैसे जनरली आपको एग्जामिनेशन में पूछता नहीं, वो आपको क्या बोलता है, जो आउटगोइंग पार्टनर है ना, बस उसी के बारे में पूछता है कि भाई उसका कैपिटल अकाउंट बना, तो उसका जो शेयर है आप उसको दे देते हो by passing this entry profit and loss adjustment account debit outgoing partner capital account. बस इस चीज़ को ख्याल रखना। अब मैंने कहा कि तीसरा जो पार्ट है जो एडजस्टमेंट हमको करना है दैट इज गुडविल। <coughs> अब गुडविल दो अलग अलग चीज़ें, मतलब दो अलग अलग चीज़ें गुडविल में पढ़ना है। एक चीज़ ये होती है कि गुडविल का अमाउंट तय करना। एक चीज़ मैंने आपसे क्या किया बच्चे कि गुडविल का अमाउंट तय करना एक अलग चीज़ है और गुडविल की अकाउंटिंग करना एक अलग चीज़ है। तो मैं पहले ये बात कर रहा हूँ कि गुडविल का अमाउंट कैसे तय करूँ, गुडविल का अमाउंट कैसे डिसाइड करूँ, मैं अभी उसके बारे में बात करूँ। तो मैंने आपसे कहा कि गुडविल का अमाउंट एक अलग चीज़ है बेटा, गुडविल का अमाउंट एक अलग चीज़ है और गुडविल का एक आपका गुडविल का अमाउंट, गुडविल का अमाउंट एक अलग चीज़ है और गुडविल की अकाउंटिंग एक अलग चीज़ है। तो अमाउंट कैसे तय करी जा रही है, क्योंकि गुडविल एक इंटेंजिबल एसेट है। गुडविल क्या है बच्चों, एक इंटेंजिबल एसेट है और उसके अमाउंट को तय कैसा करा जाए वो थोड़ा सा मुश्किल है। तो यहाँ पर एक अलग अलग लोग हैं, अलग अलग राय है, तो अलग अलग जो लोग हैं उनके नाम है तीन लोग, वो अपना अपनी ओपिनियन देते कि हमारे हिसाब से गुडविल का अमाउंट ये होना चाहिए, दूसरा बंदा कहता है कि हमारे हिसाब से गुडविल का अमाउंट ये होना चाहिए और तीसरा बंदा कहता है कि मेरे हिसाब से गुडविल का अमाउंट ये होना चाहिए। उन तीन लोगों के नाम अगर मैं कहूँ तो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, एक का नाम है एवरेज प्रॉफिट मेथड, एक का नाम है सुपर प्रॉफिट मेथड और एक का नाम है कैपिटलाइजेशन मेथड। ये तीन अलग लोग हैं, समझाने कह रहा हूँ ऐसा, ये तीन अलग लोग हैं, ये तीन अलग लोग अपनी अपनी राय देते कि गुडविल का अमाउंट कैसा कैलकुलेट करना चाहिए। <coughs> तो अभी हम लोग जो बात करें वो किस चीज़ के बारे में बात करें कि गुडविल का अमाउंट कैसे कैलकुलेट करा जाता है, उस चीज़ के बारे में बात करें कि मैं गुडविल का अमाउंट कैसे कैलकुलेट करना, मैं वो आपसे कह रहा हूँ। क्या चीज़ कह रहा हूँ बेटा कि गुडविल का अमाउंट कैसे कैलकुलेट करना। मैं अकाउंटिंग के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, अकाउंटिंग के बारे में मैं थोड़ी देर में आऊंगा। मैं अभी बात करूँ कि गुडविल का अमाउंट कैसे कैलकुलेट करता हूँ। तीन लोग हैं, तीन राय है, एक का नाम है एवरेज प्रॉफिट मेथड, एक का है सुपर प्रॉफिट मेथड और एक कैपिटलाइजेशन मेथड। ये तीनों मेथड के बारे में मैं डिस्कस करता हूँ। लेकिन आप एक चीज़ इसको समझना चाहिए कि गुडविल होती क्या चीज़ है। गुडविल क्या होता है, गुडविल का वैल्यूएशन करते आप, अब गुडविल का वैल्यूएशन जब आप करते तो सपोज यहाँ पर जैसे आप स्क्रीन पे देखो यहाँ पे बेटा कि मैं कहता हूँ कि कोई पार्टनर आ रहा है तो हम बोलेंगे भाई हमारी रेपुटेशन है। सपोज तीन पार्टनर है ए बी सी, तो हम बोलेंगे कोई नया पार्टनर आ रहा है मिस्टर डी, तो हम बोलेंगे हमें तीन पार्टनर है, इतने सालों से बिजनेस को सेटअप करें, हमारी मार्केट में रेपुटेशन है, तो उसका तुम आओगे तो प्रॉफिट का हिस्सा तो तुम्हारा भी रहेगा, लेकिन तुमको बेनिफिट हो रहा है हमारी गुडविल की वजह से, तुमको बेनिफिट हो रहा है हमारी फर्म में, तो उसका कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन तुम करो, तो हम उससे कुछ पैसा लेते हैं। अब उसके बाद पैसा लेते ही कैपिटल अकाउंट में एडजस्ट करते, बात की बात है अपन बात करेंगे, लेकिन उसका बेनिफिट उसको मिल रहा है गुडविल का, तो हम उससे उसको कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन चाहेंगे। अब उसके बाद अगर कोई पार्टनर जा रहा है, रिटायरमेंट हो रहा है, तो कोई पार्टनर अगर जा रहा है तो ऑब्वियसली वो कहेगा कि इतने सालों से पार्टनरशिप फर्म चली तो मेरा भी कॉन्ट्रीब्यूशन इस पार्टनरशिप फर्म को बिल्ड करने में, इसकी मार्केट में रेपुटेशन बनाने के लिए, तो वो पार्टनर जो जा रहा है वो ये कहेगा कि मुझे इसका कॉन्ट्रीब्यूशन मिलना चाहिए, तो हमें गुडविल कैलकुलेट करना पड़ता है कि हाँ तो उसका कॉन्ट्रीब्यूशन तुमको दे, कोई आ रहा है तो उससे लेते, कोई जा रहा है तो उसको देते। अब यहाँ पे इस चीज़ को समझेंगे कि मैं जब गुडविल का कैलकुलेशन करता हूँ, गुडविल हम उस चीज़ को कहते हैं कि भाई सपोज कोई नया पार्टनर आ रहा है तो उसको बेनिफिट मिल रहा है, प्रॉफिट हो रहा है फर्म का, तो हम गुडविल वो चीज़ होती है कि नॉर्मली बिजनेस में से क्या आप एक्सपेक्ट करते हो कि फ्यूचर में आपको बेनिफिट होगा फ्यूचर में, तो बिजनेस में से आपको फ्यूचर में क्या प्रॉफिट हो रहा है वो देखिए। मैं तो गुडविल का अमाउंट तय करना है तो बेसिक एक आइडिया समझो, मैंने पास्ट को बेस मानता हूँ, मेरा पास्ट जो उसको बेस मानता हूँ कि पिछले एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल जितने भी क्वेश्चन में बोला उस साल में मेरा परफॉर्मेंस कैसा है उसके बेसिस पे, और आज मैं वैल्यूएशन कर रहा हूँ, तो जब मैं आज वैल्यूएशन कर रहा हूँ तो मैं कह रहा हूँ कि पास्ट में मेरा क्या परफॉर्मेंस था उसको मैं बेस मानता हूँ, और उस वैल्यूएशन को उस, उस, उस पास्ट के परफॉर्मेंस को बेस मान के आज ये तय करता हूँ फ्यूचर में एक्सपेक्टेशन क्या है कि मेरा क्या होगा। तो वही तो गुडविल चीज होती है कि पास्ट में आपने जो परफॉर्म करे उसको बेस मान के आप ये तय करते हो, पास्ट में जो आपने परफॉर्मेंस करे उसको बेस मान के आप ये तय करते हो, क्या तय करते हो बेटा कि आपका फ्यूचर में क्या एक्सपेक्टेशन है कि आपको बेनिफिट होने वाले। तो गुडविल का जब भी आप पास का किससे बेनिफिट होना है, बिजनेस से। सपोज मैं कहता हूँ न्यू पार्टनर आ रहा है तो उसको वो कहते हैं कि भाई आपको बिजनेस में से जो बेनिफिट, जो बिजनेस में से क्या बेनिफिट हो रहा है, तो जब आप ये प्रॉफिट निकालते हो, पास का जो प्रॉफिट कंसीडर करते हो, that should be a normal profit, that should be a normal profit जो नॉर्मल बिजनेस की एक्टिविटी से हमको प्रॉफिट हुआ है, उसमें कोई ऐसा प्रॉफिट नहीं आना चाहिए जो नॉर्मल बिजनेस एक्टिविटी का प्रॉफिट नहीं है। फॉर एग्जाम्पल वो पार्टनरशिप फर्म ने एक लॉटरी ली थी, उस लॉटरी का नाम एग्जाम्पल के नाम, उस लॉटरी का नाम था धनलक्ष्मी लॉटरी। और पार्टनरशिप फर्म को धनलक्ष्मी लॉटरी ली तो धनलक्ष्मी लॉटरी लग गई। तो मैंने पास का जो प्रॉफिट लिया तो वो धनलक्ष्मी लॉटरी जो हमको लगी वो इनकम को मैंने कंसीडर नहीं करना चाहिए। क्यों? क्यों क्या वो फ्यूचर में एक्सपेक्ट है कि वो फ्यूचर में भी धनलक्ष्मी लॉटरी लगेगी? नहीं लगेगी। तो जब आप बेस मान रहे हो पास में, उसमें ऐसी कोई भी चीज़ मत लो जो फ्यूचर में एक्सपेक्टेड नहीं है कि वैसा होगा। तो धनलक्ष्मी लॉटरी क्या एक्सपेक्टेड है कि फ्यूचर में भी होगा, हर साल होंगी लॉटरी लगी? नहीं लगेगी। तो ऐसी चीज़ों को एलिमिनेट करते when we calculate the profit, when we can consider the profit of last, जो भी क्वेश्चन में दिया पास्ट का, उस प्रॉफिट में से ऐसी चीज़ों को हटा देना जो नॉर्मल बिजनेस में नहीं, जो आगे, जो आगे आपको एक्सपेक्ट नहीं कर, <coughs> जो आप एक्सपेक्ट आगे नहीं कर रहे हो। दूसरी चीज़ बच्चों, यहाँ पे एक और चीज़ आपका कि मैंने आपको कोई इनकम के बारे में ऐसे कोई नुकसान या ऐसे कोई एक्सपेंसेस भी आपने लिखे जो आगे नहीं होने वाले। फॉर एग्जाम्पल मैं कह सकता हूँ कि वर्कर स्ट्राइक पे चले गए थे तो उसकी वजह से आपको लॉस हुआ था, ठीक है, या आग लग गई थी, तो आग लग गई थी, क्या आगे भी एक्सपेक्ट करूंगा कि बिजनेस में आग लगेंगे नुकसान होगा? ऐसा नहीं होगा। तो वही चीज आप प्रॉफिट जो पास का बेस बनाते उसमें वही चीज आप कंसीडर करेंगे जो आप फ्यूचर में एक्सपेक्ट करते हो, तो वही चीजें आप कंसीडर करोगे, उसके बेसिस पे फिर आप वैल्यूएशन आज का करते हो। लेकिन जब ये वैल्यूएशन हम लोग करते हैं तो तीन अलग अलग लोग हैं, जैसे कि मैंने आपसे कहा, एक का नाम है एवरेज प्रॉफिट मेथड। इसने अपना एक तरीका बताया कि गुडविल का कैलकुलेशन किस तरीके से होना चाहिए। तो ये क्या कहते हैं, इसका जो फॉर्मूला आप स्क्रीन पे पहले ये देखो, इसका जो फॉर्मूला वो कहते हैं goodwill equals to, okay, goodwill equals to average profit multiply by number of years purchase. अब एक एक करके अपन बात करते हैं, ये एवरेज प्रॉफिट जो आप लेते हो, वो एवरेज प्रॉफिट क्या, जो भी टोटल प्रॉफिट आपके पिछले सा, पिछले सालों का जो भी आपको टोटल प्रॉफिट दिया, क्वेश्चन में आपको बताएगा दो चार पाँच चार दो चार दो साल चार साल पाँच साल जितने भी साल उसने बोला पास्ट का आपने क्या करे बच्चों यहाँ पे प्रॉफिट लिए, टोटल प्रॉफिट जीता। अब ये this profit should be a normal profit what you are expecting, जो आप एक्सपेक्ट करें फ्यूचर में बेटा। तो that this total profit divided by number of year, जितने भी साल था, चार साल पांच साल, तो ये आ गया आपका average profit. Will multiplied number of years purchase. What is this number of years purchase? ये we will multiplied number of years purchase. तो नंबर ऑफ ईयर परचेज का मतलब क्या होता है कि आप फ्यूचर फिर नंबर ऑफ ईयर्स परचेज क्या चीज है, जो आप क्या कर रहे हो बच्चों, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि फ्यूचर में गुडविल रहेंगी हमारी, कितने साल रहेंगी। तो आप ये तो नहीं कह सकते ना कोई नया पार्टनर आया आपने बोला नहीं नहीं हमारी जो रेपुटेशन है इसका बेनिफिट तुमको अगले पचास साल मिले, आप ऐसा नहीं कह सकते। गुडविल आज है क्या पता आगे हो या ना हो। तो नंबर ऑफ ईयर्स परचेज मतलब कितने साल आप एक्सपेक्ट कर रहे हो। तो यहाँ पे ये मेथड एवरेज प्रॉफिट मेथड आपको कहती है कि Average profit multiply by number of years purchase. How we calculate average profit? Total profit divided by number of years. तो यहाँ पे जैसे कि लिखा होगा आपको कि goodwill is calculated as a certain number of years purchase of the average profit of the last few year. Number of year purchase mean that many times average profit is basically future maintainable profit. जो आप फ्यूचर में सोचते हो कि ऐसा प्रॉफिट हमारा आऊंगा, तो नंबर ऑफ कितने साल वो एक्सपेक्ट करते हो, that is number of years. Okay, अब यहाँ पे <clears throat> उसके बाद नेक्स्ट मेथड जो आती है आपकी सुपर प्रॉफिट मेथड। अब वो बोला अरे नहीं नहीं नहीं, उन्होंने क्या कैलकुलेशन करे, उन्होंने क्या कैलकुलेशन करे, मतलब क्यों क्या हो गया? अरे बोले वो जो एवरेज प्रॉफिट मेथड जो इंसान है उसको कुछ भी नहीं समझता। हमने बोले सर क्यों नहीं समझता? तो बोलने लगे उसने तो पिछले सालों का एवरेज प्रॉफिट ले लिया। बोला हाँ सर गलत क्या किया? बोले गलत किया, गुडविल तो इंसान की वो होती है जो लोगों से एक्स्ट्रा कमाए, जो दूसरे लोग कमाते तुम भी उतना ही कमाते, तो कोई गुडविल का है कि जितना उनका उतना ही तुम्हारा, एडिशनल क्या कमाया आपने, that is goodwill, वो आपकी रेपुटेशन है वो कहते हैं। तो वो आपकी क्या है बच्चों, रेपुटेशन है। तो ये मेथड आपसे कहती है कि जब आप गुडविल कैलकुलेट करोगे तो इसमें आपसे कहते हैं कि super profit multiply by number of years purchase. अब ये सुपर प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? ये सुपर प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? सुपर प्रॉफिट का मतलब होता है average profit minus normal profit. तो एवरेज प्रॉफिट जो आपने कमाया और नॉर्मल प्रॉफिट क्या आप नॉर्मली इस तरह के बिजनेस, इस तरह की इंडस्ट्री में नॉर्मली लोग कितना कमाते हैं। तो नॉर्मल प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हैं अपन? Capital employed multiply by normal rate of return, कि मतलब इतना पैसा अगर कोई बिजनेस में लगाता है, इतना अगर उनका कैपिटल एम्प्लॉयड है बेटा, तो जो कैपिटल इतना इन्वेस्टमेंट है बिजनेस में, तो कैपिटल जो बिजनेस में कैपिटल एम्प्लॉयड है उतना अगर कोई सपोज किसी ने एक करोड़ कैपिटल एम्प्लॉयड, तो नॉर्मल इंडस्ट्री में जो कैपिटल एम्प्लॉयड है तो उसका आठ परसेंट लोग कमाते, तो एक करोड़ अगर कैपिटल एम्प्लॉयड उसका आठ परसेंट कैलकुलेट करो तो वो आता है आठ लाख रुपए। तो मेरा यहाँ पे आठ लाख रुपए क्या है बच्चों, मेरा यहाँ पे आठ लाख रुपए जो है, जो नॉर्मल इंडस्ट्री में एक करोड़ लोग लग, लोग लगा के आठ लाख रुपए कमाते, लेकिन मैंने अगर दस लाख कमाया तो मेरा एवरेज प्रॉफिट दस लाख है, इंडस्ट्री में लोग आठ ही कमा पाते, तो मैंने लोगों से दो लाख ज्यादा कमाया, that is my super profit. तो सुपर प्रॉफिट मेथड में super profit multiply by number of years purchase. How we calculate super profit? Average profit minus normal profit. Now how we calculate normal profit? Capital employed multiply by number of, uh, sorry, capital employed multiply by normal rate of return. तो याद रखना जब भी सुपर प्रॉफिट मेथड से कैलकुलेट करना है तो first we have to calculate super profit. तो सुपर प्रॉफिट के लिए एवरेज प्रॉफिट तो ठीक है, नॉर्मल प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करेंगे? Capital employed multiply by normal rate of return. उसको आप मल्टीप्लाई करेंगे कि इतना पैसा लगा के इतने प्रतिशत लोग कमाते, तो हमने कितना कमाया उसको कंपेयर करेंगे, जो एडिशनल कमाया that is super profit, उसको नंबर ऑफ ईयर परचेज से मल्टीप्लाई करेंगे, that is goodwill.
अब तीसरा बंदा आता है, उसका नाम है कैपिटलाइजेशन मेथड। बोले अरे इनको हटाओ दोनों को, ये एवरेज प्रॉफिट मेथड और ये सुपर प्रॉफिट मेथड क्या सिखाएंगे, मैं आपको सिखाता हूँ। बोले तो क्या तीसरा बंदा आया और उसे तो मैं बताता हूँ आपको कैपिटलाइजेशन मेथड कहते हैं। मैंने क्या बताओ बताओ, तो वो कहता है कि इसका फॉर्मूला है। मैंने कहा क्या फॉर्मूला है, तो वो कहता है कि total capitalise value of the firm minus capital employed. मतलब सपोज मैं कहता हूँ कि मेरे यहाँ पे <clears throat> एवरेज प्रॉफिट मैंने कमाया, सपोज 10 लाख रुपए मैंने कमाया, लेकिन मेरी तरह की इंडस्ट्री में जो नॉर्मली लोग कितने परसेंट कमाते हैं बेटा, 10% rate of return, normal rate of return 10% है। तो मैंने 10 लाख रुपए कमाया और 10% नॉर्मली लोग कमाते, तो 10 लाख डिवाइडेड बाई जो कमाया ये अगर 10 लाख मेरा कमाई है, एवरेज प्रॉफिट है, ये 10% है अगर, तो 10 लाख डिवाइड बाई 10% तो कैपिटल एम्प्लॉयड आता है आपका 1 करोड़। इसका मतलब ये होता है, ये मेरा एक्चुअल कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं है, मैं कहता हूँ कि इस बिजनेस में कोई अगर 1 करोड़ किसी का कैपिटल एम्प्लॉयड रहा, इस बिजनेस में अगर किसी का 1 करोड़ कैपिटल एम्प्लॉयड रहा तो वो 10 लाख रुपए कमाता है। मैंने क्या कहा, इस बिजनेस में, इस बिजनेस में, इस बिजनेस में अगर किसी का 1 करोड़ कैपिटल एम्प्लॉयड रहा तो वो कितना कमाता है, 10 लाख रुपए कमाता है। लेकिन मैंने तो ये 10 लाख रुपए जो कमा लिया वो सिर्फ मेरे कैपिटल एम्प्लॉयड 80 लाख ही है। तो लोग ये 10 लाख रुपए कमाते 1 करोड़ के कैपिटल एम्प्लॉयड होने पे, मैंने वो 10 लाख रुपए कमा लिया 80 लाख के कैपिटल एम्प्लॉयड पे। तो मैंने यहाँ पे <coughs> कम कैपिटल एम्प्लॉयड में उतना ही प्रॉफिट कमा लिया। तो जो डिफरेंस होता है, लोग 1 करोड़ में कैपिटल एम्प्लॉयड में 10 लाख कमाते, मैंने 80 लाख के कैपिटल एम्प्लॉयड में 10 लाख कमा लिया, तो जो डिफरेंस हुआ 1 करोड़ 80 लाख का, that is goodwill, that is goodwill. तो ये इसमें इस तरीके से calculate total capitalise of the total total capitalise value of the firm. Now how we calculate total capitalise value of the firm? Average profit divide by normal rate of return multiply by 100. So that is the total capitalised value of the firm. और मगर एक्चुअल में कैपिटल एम्प्लॉयड जो है उसको आप उसमें से माइनस करो, the difference will be goodwill. तो ये हमने बात करी गुडविल के अमाउंट को डिसाइड करें कि उसके अमाउंट को किस तरीके से तय करा जाता है। लेकिन गुडविल की हम लोग बात करें दो चीज, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि अमाउंट एक अलग चीज है, अमाउंट एक अलग चीज है बच्चों, अमाउंट एक अलग चीज है और उसका अमाउंट एक क्या है, एक अलग चीज है, और उसकी अकाउंटिंग करना एक अलग चीज है। तो गुडविल का अमाउंट हम लोग ने तय करे कैसे, हम लोग ने गुडविल का अमाउंट तय करे average profit method, super profit method या कैपिटलाइजेशन मेथड। इसमें अमाउंट कैसे तय करा जाता है वो मैंने बात किया। अब मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पे कि उसकी अकाउंटिंग कैसे करना है। तो जब आप उसकी अकाउंटिंग करते हैं बच्चों तो चार अलग अलग ऑल्टरनेटिव हो सकते हैं उसके। अब आपने इसको बहुत अच्छे समझ, चार अलग अलग क्या हो सकते हैं इसके ऑल्टरनेटिव हो सकते। सो मैं आपको जो ये चार ऑल्टरनेटिव बोल रहा हूँ उसको बहुत ध्यान से आपने सुनते जाना। इसमें बच्चे कंफ्यूज होते कई बार गुडविल के इसमें, अब इसको ध्यान से सुनना, वो डाउट सारे आपके क्लियर हो जाएंगे। मैंने कहा कि एक तरीका अकाउंटिंग का ऐसा हो सकता है कि एक तरीका ऐसा, देखो मैं पहले ना एक काम करता हूँ, इस पे मैं ट्रीटमेंट पे आता हूँ। पहले मैं पे आपको कुछ ये जो फिगर्स लगी इसके बारे में मैं डिस्कस कर लेता हूँ।
<coughs> फिर वो अकाउंटिंग जो अलग अलग एंट्री पास करने के तरीके उस पर बात आता हूँ, उस पर बात करते। तो मैंने कहा दो पार्टनर पहले थे, पार्टनर ए और पार्टनर बी। पहले इसको अच्छे समझ लो। तो दो पार्टनर थे, एक का नाम था पार्टनर ए और एक का नाम था पार्टनर बी। अब एक्चुअल में वो पार्टनरशिप फर्म की जो गुडविल थी वो थी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। तो पार्टनर ए कहता है कि अगर आज उस गुडविल का डिस्ट्रीब्यूशन कर दो तो मैं दो पार्टनर है, मैं हूँ पार्टनर ए और मेरे बाजू में पार्टनर बी है सपोज कोई। तो ये पार्टनर ए और पार्टनर बी हम दो लोग हैं यहाँ पे। तो हमने बोले हमारी पार्टनरशिप फर्म की आज क्या वैल्यूएशन है, गुडविल कितने का, साठ हजार रुपए का। मैंने कहा अगर आज ये गुडविल डिस्ट्रीब्यूट कर दो और रेशियो अगर सपोज हमारा sixty to forty, six is to four है सपोज, तो मैं अगर इस साठ हजार को मैं बांटू हमारे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अगर आज बांटो तो मेरे को थर्टी सिक्स थाउजेंड मिलना चाहिए मेरे को, और इसको बी को ट्वेंटी फोर मिलना चाहिए। हमारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो six is to four है। लेकिन आज नहीं बांट रहे, आज अगर बांटे तो इतना कितना मिलेगा, थर्टी सिक्स थाउजेंड। मैंने कहा थर्टी सिक्स थाउजेंड और कितना ट्वेंटी फोर थाउजेंड। लेकिन मैंने कहा कि आज नहीं बांटते, नया पार्टनर आया और अगर आगे अब नया पार्टनर आ गया, आगे चल के उसको भी अगर आगे चल के गुडविल आप डिस्ट्रीब्यूट करते हो तो नया पार्टनर है, उसके बाद प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो गया हमारी, suppose change in profit sharing ratio, और वो हो गया thirty five to twenty five to forty. कितना हो गया thirty five to twenty five to forty. तो आगे चल के अगर गुडविल का डिस्ट्रीब्यूशन करते तो वही साठ हजार को डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ तो ए बी सी में बटेगा क्योंकि सी नया पार्टनर आ गया। तो अगर इस प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है thirty five to twenty five to forty, इसमें बांटता हूँ so that will be twenty one thousand, fifteen thousand and twenty thousand, twenty one thousand, fifteen thousand and twenty four thousand. इस तरीके से आपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपने यहाँ पे बांटे। अब क्या चीज़ है बच्चों यहाँ पे कि आज अगर बटे तो उस पर ए और बी का हक है, आज अगर डिस्ट्रीब्यूट तो ए और बी को इस तरीके से थर्टी सिक्स ट्वेंटी फोर होगा, लेकिन आगे डिस्ट्रीब्यूट तो ए बी सी को आज भी आ जाएगा क्योंकि सी भी पार्टनर बन गया और उसको ट्वेंटी वन और रेशियो ट्वेंटी में अगर बांटेंगे तो ट्वेंटी वन, फिफ्टीन और ट्वेंटी फोर इस प्रोपोर्शन में बढ़ जाएगा। अब आप समझो लॉजिकली इसको, मैं कहता हूं कि मैं हूं मिस्टर ए, मैंने कहा कि अगर आज अगर बांटते हो तो थर्टी सिक्स बट रहा है, मुझे मिलना चाहिए, लेकिन आगे चल के वो ट्वेंटी वन ही मिलेगा, तो मेरा तो यहाँ पंद्रह का नुकसान हो गया, मैं इसे करो सेक्रीफाइस, सेक्रीफाइस। तो यहाँ पे old ratio minus new ratio वही आप करते हो ना, वो ये टेबल बनाना, ये टेबल बनाने से रेगुलर बैच में पढ़ाया और अभी भी अगर क्वेश्चन में आएंगे गुडविल के तो मैं टेबल बना के आपको बताऊंगा, इसमें कभी गलती नहीं होती टेबल बनाने में, कोई टेंशन नहीं आपने। तो यहाँ पे क्या हुआ, ओल्ड रेशियो के हिसाब से मेरे को इतना मिलना चाहिए, लेकिन आगे चल के पार्टनर आ गया, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज हो गया, तो मेरे को इतना मिलेगा। तो मैंने कहा इतना मिलना चाहिए, इतना मिलेगा, तो मैं पंद्रह से सेक्रीफाइस कर रहा हूँ। यहाँ पे चौबीस मिलना चाहिए था, बी को पंद्रह मिलेगा तो वो आठ से सेक्रीफाइस कर रहा है। सी भैया बोले मेरे को कुछ नहीं मिलना चाहिए, आगे उसको डिस्ट्रीब्यूट चौबीस का उसको करेंगे तो उसको चौबीस हज़ार की गेन हो गई।
अब क्या हुआ यहाँ पे कि अब जो यहाँ पर मैं ए और बी यहाँ पे हम लोग दोनों खड़े हुए, हमने बोला देख भाई मिस्टर सी तुम आ रहे हो, हिसाब किताब कर लेते, क्योंकि हम लोग आगे हमारा नुकसान हो रहा है। हमने बोले फर्म की टोटल गुडविल साठ हज़ार की, लेकिन ए ने कहा कि मेरा नुकसान यहाँ पे पंद्रह का हो रहा है क्योंकि मुझे आज थर्टी सिक्स मिलना चाहिए, आगे ट्वेंटी वन मिल रहा है। बी कहता है कि मेरा नुकसान नौ का हो रहा है, क्यों कहता है कि मुझे आज ट्वेंटी फोर मिलना चाहिए, आगे कितना मिल रहा है पंद्रह, तो मेरा नुकसान कितने का हो रहा है नौ हज़ार का हो रहा है। तो अब क्या चीज़ है यहाँ पे <clears throat> बच्चों, यहाँ पे अब क्या चीज़ है यहाँ पे कि मैं ए और बी, हमको तो ऑब्जेक्शन है, हमने बोले भाई साहब तुम आ रहे तो तुम चौबीस हज़ार रुपये हमको दो। अब चौबीस हज़ार कैसे दो वो हमारा डिसाइड हो रहा है। साठ हज़ार नहीं मांगे, साठ हज़ार तो पूरे फर्म की गुडविल, तो जो जितना बेनिफिट सी को हो रहा है उतना ही सी से मांगेंगे। तो सी को बेनिफिट कितना हो रहा है चौबीस हज़ार का, तो वो चौबीस हज़ार मुझसे लेंगे। अब वो चौबीस हज़ार का ट्रीटमेंट क्या करेंगे उसको समझते। <coughs> एक ट्रीटमेंट मैंने कहा पहला वाला कि यहाँ पे goodwill settle by the partners privately. Goodwill को कैसे करें, प्राइवेटली सेटल कर ली। मैंने बोला एक काम करते सी, अपन लोग चलते कहीं पे कॉफी पीने के लिए, तुम चुपचाप से चौबीस हज़ार रुपये लेकर आना और चौबीस हज़ार रुपये कैश लेके आना, प्राइवेटली बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करा जा रहा, वो चौबीस हज़ार रुपये तुम लेकर आना। उस चौबीस हज़ार में से तुम दोगे तो पंद्रह हज़ार रुपये जो लेके आओगे, पंद्रह हज़ार रुपये मुझे दे देना, मैं ए, और मेरे बाजू में यहाँ पे बैठा हुआ बी, उस बी को, वो बी ना मिस्टर india है ना, मूवी देखी था आपने मिस्टर india एक मूवी तो अनिल कपूर की, वो दिखता नहीं था उसमें, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे मिस्टर बी मेरे बाजू में बैठा है, वो भी दिखता नहीं लेकिन है वो बैठा हुआ। अब मिस्टर बी यहाँ पे, अब मिस्टर बी यहाँ पे बैठा तो उसने भी बोला कि मेरा भी नुकसान, तो आप सपोज मिस्टर सी हो, आपने चौबीस हज़ार रुपये लेकर आए तो पंद्रह हज़ार रुपये उसमें से मैं ले लूंगा और नौ हज़ार रुपये किसको दे देंगे अपन, यहाँ पे बी को दे देंगे। तो हम लोगों ने प्राइवेटली सेटल करे, ये पार्टनरशिप फर्म में इसकी अकाउंटिंग, पार्टनरशिप फर्म में इसकी अकाउंटिंग नहीं हुई, हमने इसको क्या करे बच्चों, प्राइवेटली सेटल करे। अब इसकी पार्टनरशिप फर्म में अकाउंटिंग नहीं हुई, तो आगे चल के जब डिस्ट्रीब्यूट होगा गुडविल, तो मेरे को अगर इक्कीस हजार रुपये मिले तो मैं रो नहीं सकता, आई मीन टू से कि मैं ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सकता। इक्कीस मिले, मैं बोलूंगा मेरे को थर्टी सिक्स मिलना चाहिए, इक्कीस ही मिले। सी बोलेगा भूल गए कॉफी पीने गए थे, मैं पंद्रह हजार रुपये दिया था, ओके। अब यहाँ पे बी रहेगा, बी भी नहीं रो सकता, बी बोलेगा मेरे को पंद्रह ही मिले, चौबीस मिलना था, तो सी बोलेगा तुम भी नहीं रो सकते कि जो तुमको नौ कम मिले यहाँ पे, वो नौ अपन याद है कॉफी पीने गए थे वहां पे तुमको दिया गया थे, तो पैसे ऑलरेडी पहले मिल चुके हैं यहाँ पे। दूसरा केस जो होता है यहाँ पे, उसमें कहता है the new partner bring the new partner bring in his share in goodwill in the form of cash. तो जो नया पार्टनर है उसका जो शेयर था उसने उतनी कैश लेकर आया, तो उसने क्या एंट्री पास किया बेटा यहाँ पे, उसकी एंट्री बच्चों यहाँ पे पास हो गई, कैश फॉर्म में आई, पार्टनरशिप फॉर्म में आई, तो एंट्री पास करे कैश अकाउंट डेबिट। क्या एंट्री पास करे बेटा, कैश अकाउंट डेबिट, क्योंकि पार्टनरशिप फॉर्म में चौबीस हजार आए और उसका किसको क्या क्रेडिट करेंगे, ए और बी को। तो यहाँ पे कैश लेके आए चौबीस हजार, तो ए के अकाउंट को कैपिटल, ए के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करें पंद्रह से और बी को कैपिटल को क्रेडिट करें नौ से। अब ये लॉजिक समझना, आगे चल के जब वो साठ हजार डिस्ट्रीब्यूट होंगे तो मेरे कैपिटल को इक्कीस, बी को पंद्रह और सी को चौबीस। हम लोग ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सकते ए और बी आगे। वो बोले क्यों नहीं रेज कर सकते, तो क्योंकि पहले जब फर्म में चौबीस हजार रुपये कैश आई थी, तो देखो कैश विड्रॉ करना एक अलग चीज़ है, उसके बारे में मैं कहता हूँ, लेकिन फर्म में कैश आई थी चौबीस हजार रुपये और हमारे अकाउंट को पहले ऑलरेडी पंद्रह हजार और नौ हजार से पहले क्रेडिट कर चुके। सेकंड मेथड जो सिखा रहा हूँ आपको अकाउंटिंग की, उसमें ए के और बी के कैपिटल अकाउंट को ऑलरेडी पंद्रह और नौ हजार से क्या करे बेटा, पंद्रह और नौ हजार रुपये से उसको क्रेडिट कर चुके कैपिटल अकाउंट को। तो ए के कैपिटल अकाउंट को पंद्रह हजार से, बी के कैपिटल अकाउंट को नौ हजार से ऑलरेडी पहले क्रेडिट कर चुके। तो आगे चल के जब इक्कीस से और पंद्रह से क्रेडिट करेंगे तो हम ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सकते कि ऑलरेडी हमारा अकाउंट उतने से पहले जितने से हम सेक्रीफाइस करें पंद्रह से और नौ से, उतने से ऑलरेडी पहले वो क्रेडिट हो चुके। तो अब कोई बोलेंगे सर आपने को तो क्रेडिट करे आपके कैपिटल अकाउंट को, कैश थोड़ी ना मिला आपको, कैश तो फर्म में आई। अरे कोई परवाह नहीं बेटा, कैश फर्म में आई ना, लेकिन हमारे कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करे, इसका मतलब इंक्रीज इन कैपिटल हुआ। हमारा कैपिटल अकाउंट क्या हुआ बच्चों, कैपिटल अकाउंट बढ़ा। तो जब कैपिटल अकाउंट को आपने क्रेडिट करे, मतलब मेरा कैपिटल अकाउंट बढ़ा है, तो कैपिटल अकाउंट जब भी कैपिटल का सेटलमेंट होगा तो मेरे कैपिटल अकाउंट तो बढ़े हुए ना, ये पंद्रह और नौ से ऑलरेडी बढ़े हुए बेटा, तो वो दिक्कत नहीं है, आपका कैपिटल अकाउंट बढ़ चुका है। आपने तो जब भी सेटलमेंट होगा तो ऑब्वियसली आपका कैपिटल अकाउंट क्या उतने से बढ़े हुए हैं पंद्रह और नौ से। तो फर्म में कैश आई तो हमने कैश अकाउंट डेबिट करे चौबीस हजार और ए के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करे और बी के कैपिटल अकाउंट कितने से, जितने से उन्होंने सेक्रीफाइस करे। तो उसने अपना शेयर लाया चौबीस, जितने से उन्होंने सेक्रीफाइस करे उतने से ए और बी के कैपिटल अकाउंट को क्या करे, क्रेडिट करे। अब उसके बाद जो तीसरी चीज़ है, तीसरे में भी दो तरीके होते हैं लिखने के, मैं एक्सप्लेन करता हूँ। वहां पे कहते हैं कि total goodwill of the firm is raise and then written off, और goodwill is not, goodwill account is not to be raise और direct adjustment to be made in capital account. अब कई बार क्वेश्चन में आपको कहता है कि गुडविल जो है उसके कैपिटल अकाउंट में एडजस्ट करो। अब सपोज क्या उसका मतलब होता है, इस चीज को अच्छे से समझना। मैंने कहा आपसे बेटा कि नया पार्टनर सी आया, हमने बोले लाओ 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 चौबीस हजार लाओ, तो मैंने कहा चलो प्राइवेटली सेटल कर लेंगे। तो मैंने कहा उससे कि चौबीस हजार रुपये लाओ, और मैंने कहा कि चलो उसको प्राइवेटली सेटल कर ले। बोले नहीं नहीं सर कैश नहीं है मेरे पास। बोले अच्छा, बोले फॉर्म में लाओ। बोले कैश ही नहीं, बोले फिर क्या प्राइवेटली सेटल और क्या फॉर्म में लाओ, पैसे ही नहीं मेरे पास। तो बोले मैं नहीं ला सकता। तो हम लोग भी बहुत चालाक है ना, अपने को अकाउंटिंग आती है, आप CA Foundation के स्टूडेंट हो बेटा, तो आपको भी अकाउंटिंग आती है। आपने बोले हाँ सर, वो अपने को चालाकी, अपने साथ चालाकी कर रहा है कि वो कहता है कि मेरे पास चौबीस हज़ार लाने के लिए चौबीस, चौबीस हज़ार में कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा हूँ, उतना कैश मेरे पास नहीं है।
तो हमने बोले तुम क्या, तुम चालाकी कैसे करो, तो अपन ने उसको बोले कि क्या चीज़ बोले उसको बेटे, कि उसको बोले एक काम कर, हमको भी अकाउंटिंग आता है, हमको इतना पता है increase in capital debit, decrease in capital, sorry increase in capital credit, decrease in capital debit. तो उसको हमने बोले कि भाई साहब यहाँ पे जो डिक्रीज इन कैपिटल हो, हमने क्या करें, हमने बोले ठीक है नहीं ला पा रहा है तो मैं कहता हूँ कि यहाँ पे कैश नहीं आ पा रहा है तो कैश के बदले में मैं तुम्हारे अकाउंट को, कैश नहीं ला पा रहे तो मैं कैश के बदले में तुम्हारा जो कैपिटल अकाउंट है उसको मैं डेबिट करता हूँ, तुम्हारे कैपिटल अकाउंट को डिक्रीज कर देता हूँ। तो डिक्रीज इन कैपिटल डेबिट, तो मैं C's capital account will be debited to A's capital to B's capital. इससे इफेक्ट क्या हुआ, ए और बी का जितने से सेक्रीफाइस कर रहे थे पंद्रह हजार और नौ हजार से, उतने से उनके कैपिटल अकाउंट को बढ़ा दिया गया और बी के सी के कैपिटल जो इनकमिंग पार्टनर जो आ रहा है उसके कैपिटल अकाउंट को उतने से क्या करा गया, कम कर दिया गया। तो उसका कैपिटल अकाउंट जब भी उसका सेटलमेंट होगा तो उसको अपने को उतना कम देना रहेगा और ए के और बी के कैपिटल अकाउंट को क्या करें, यहाँ पे बढ़ा दिया गया। तो तीसरी चीज जो आपने बोले कि आप एंट्री जो पास करते जब वो पैसा नहीं ले पा, ला पाता, यह क्वेश्चन में आपको ऐसा लिखा कि उसने आ, आपको क्वेश्चन में ऐसा रखा कि कैपिटल अकाउंट रेज मत करो, एडजस्ट इन आप capital sorry goodwill account raise मत करो, उसको कैपिटल अकाउंट के थ्रू इसको क्या करो, सेटल करो। तो in that case you will pass entry here gaining partners, या गेनिंग पार्टनर कौन था, सी हमारे केस में, gaining partners capital account debit sacrificing partner. तो किस अमाउंट से, जितने से इसने गेन किया उतने से और जितने से इसने सेक्रीफाइस किया उससे। लेकिन कभी क्वेश्चन में क्या total goodwill of the firm is raise and then return, उसने बोला रेज करके राइट ऑफ करो, वो एक ही बात है। रेज करके राइट ऑफ करो मतलब रेज जो आप करते वो old partners old ratio, you pass entry goodwill account debit to old partners in old ratio. तो goodwill account debit sixty thousand total amount to old partner A's capital thirty six to B's capital twenty four, then write it off, then you will pass entry new partners capital account debit, A's capital account 21, B's capital account 15, C's capital account debit 24 to goodwill account. तो आपने इस एंट्री में गुडविल को डेबिट करे 60 से और फिर यहाँ पे गुडविल का क्रेडिट कर दिए 60 से, तो गुडविल अकाउंट रेज हुआ और राइट ऑफ हो गया, खत्म भी हो गया। लेकिन आपने ए और बी के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करे 36 से और 24 से, यहाँ पे ए बी और सी के कैपिटल अकाउंट को हमने डेबिट करे 21 से, 15 से और 24 से। तो नेट इफेक्ट क्या होगा, नेट इफेक्ट तो ये आया ना बेटा पंद्रह हज़ार, नौ हज़ार और चौबीस हज़ार। तो इसको 36 से क्रेडिट करे, 21 से डेबिट करे, तो नेट इफेक्ट आपने इसको क्रेडिट करे पंद्रह हज़ार से, इसको 24 से क्रेडिट करे, 15 से डेबिट करे, तो नेट इफेक्ट तो ये हुआ ना कि इसको आपने क्रेडिट करे 9 से, इसको क्रेडिट करे 0 से डेबिट करे 24 से, नेट इफेक्ट हुआ कि 24 से डेबिट करे। सो वही तो एंट्री पास हुई ना, gaining partners capital account debit to sacrificing partner, वही तो एंट्री पास हुई, C's capital account debit 24 to A's capital 15 to B's capital 9। तो आप रेस करके राइट ऑफ करो, वो भी एक ही बात, एक ही चीज़, इफेक्ट वही आएगा। या ये टेबल बनाया आपने और ये नेट अमाउंट को लिखे, बात एक ही, जो नेट अमाउंट, इसमें एंट्री क्या पास होती है, gaining partners capital account debit to sacrificing partner.
अब जो चौथा तरीका होता है अकाउंट करने का, वो कौन सा तरीका होता है इसमें, इसमें आपसे कहता है आपसे कि goodwill to be adjusted without bringing cash, cash नहीं ला रहा, ठीक है। Total goodwill of the firm is to be raise. ये आपने जब भी करना चाहिए जब आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला गया, उसने बोला कि रेस करके छोड़ दो। So we pass entry goodwill account debit 60,000, goodwill account debit 60,000 to A's capital 36 to B's capital account 24,000। तो आपने एंट्री पास करे goodwill account debit 60,000 to A's capital account 36,000 to B's capital 24,000। तो आपने इसकी एंट्री पास कर दी, लेकिन उसने बोला रेस करो, राइट ऑफ नहीं करो। राइट ऑफ मतलब आपने एंट्री फिर A's capital B's capital C's capital debit to goodwill नहीं करे, वो बोलते रेस करके छोड़ दो। तो फिर सर बोले इसमें कुछ नुकसान है। पहली चीज अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई नुकसान नहीं, मतलब यहाँ पे उसने रेस करा, बाद में जब भी राइट ऑफ करूंगा तो बाद में डेबिट करूंगा तो उतने से कैपिटल अकाउंट, अगर आपने अभी ए और बी को क्रिएट करे 36 24 से, तो आगे ए बी सी को आप डेबिट भी करोगे 21 15 और 24 से, जब आप उसको राइट ऑफ करोगे तो नेट इफेक्ट उतने ही आ जाएगा 15 9 और 24 का, जैसे आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। लेकिन यहाँ पे कहता है कि फोर्थ केस में रेस करके छोड़ दो, तो रेस करके छोड़ दी, आगे राइट ऑफ करेंगे नेट इफेक्ट अभी नहीं आ रहा उतना, लेकिन आगे चल के बराबर नेट इफेक्ट उतना आ जाएगा। लेकिन आपने जब भी रेस करके छोड़ना चाहिए जब आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला कि रेस करो, सिर्फ रेस करके छोड़ो। जब क्वेश्चन में बोला रेस ओनली और गुडविल अकाउंट अपीयर होने दो तो ही आपने करना चाहिए, रेस करके छोड़ने देना चाहिए। इसका एक रीजन है बेटा, क्योंकि जब आप ये जो तरीका होता है ना रेस करके गुडविल को छोड़ दो वहीं पे, मतलब गुडविल अकाउंट आपकी बैलेंस शीट में रिफ्लेक्ट हो रही है, मेरा कहने का मतलब ये, वो रेस करके बोला कि छोड़ दो जब भी आपने करना, जब क्वेश्चन में बोले रीजन इज दैट, क्योंकि आप सीए इंटरमीडिएट में जब आओगे, जब वहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपको पता होगा, बहुत टेक्निकल चीज़ होती है, उसमें एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता है 26, उसको इंटेंजिबल एसेट कहते हैं। और वो इंटेंजिबल एसेट जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो गुडविल को रिकग्नाइज करने से अलाउ नहीं करता। कुछ जगहों पे करता है जहां पे उसकी आपको cost can be measure reliably. अगर आप गुडविल के अमाउंट को रिलायबली मेजर नहीं कर सकते हो तो आप कोई भी इंटेंजिबल एसेट को जब रिकॉग्नाइज करते हो, एक condition when cost can be measure reliably, उसकी जो वैल्यू है उसको आप रिलायबली मेजर कर पा रहे हो। अगर आप रिलायबली मेजर नहीं कर पाते तो उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में नहीं लिख सकते। इसीलिए गुडविल अगर आपने कहीं परचेज की हो, वो एक अलग चीज़ होती है, कोई बिजनेस टेक ओवर करते परचेज करे उसका अमाउंट, तो वो एक अलग चीज़ है। लेकिन आप गुडविल अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में यूं ही आप उसकी अकाउंटिंग एंट्री पास नहीं कर सकते, क्योंकि you can not measure cost, cost can not be measure reliably, इसीलिए कहा जाता है। फिर तो को, कोई भी गुडविल अकाउंट रेस करेगा ना बेटा, कोई बोलेगा, कोई बेचारा एग्जाम्पल कह रहा हूँ, ओके, कोई बेचारा गरीब इंसान है, उसको बैंक से लोन लेना, और लोन लेने के बैंक ने बोला कि अरे तुम्हारे तो कुछ यहाँ पे कैपिटल नहीं, बोले सर कैपिटल नहीं, तो कैपिटल नहीं तो मैं अब भी ला के देता हूँ कैपिटल। वो ऑफिस में आया, उसने बोला अकाउंटिंग एंट्री पास करो, गुडविल अकाउंट डेबिट 50 करोड़ टू कैपिटल अकाउंट 50 करोड़, तो एसेट साइड में गुडविल आ गई 50 करोड़ की, लाइबिलिटी साइड में कैपिटल दिख रहा है 50 करोड़ का, वो हो गया बैंक मैनेजर का, देखो बोले 50 करोड़ की गुडविल है, कैपिटल है मेरा 50 करोड़ का, बैलेंस शीट देखो 50 करोड़ की दिख रहा है यहाँ पे। तो बोले भाई साहब ऐसे तो कोई भी अपनी, सबको अपनी गुडविल लगता है कि बहुत रेपुटेशन है उसकी, कोई भी गुडविल की एंट्री पास करेगा। इसी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 कहता है when cost can be measure Reliably, when you purchase some goodwill, when cost can be measured reliably, <clears throat> in that case only you can record the goodwill. Goodwill आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, अदरवाइज नो। तो जब आप सिर्फ रेस करते हो गुडविल को तो गुडविल रिफ्लेक्ट हो जाती है बैलेंस शीट में, जो कि सही नहीं होता है एस ट्वेंटी सिक्स के हिसाब से। इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब आपको बोला गया, जब भी आपने सिर्फ गुडविल रेस करना वहाँ पे और छोड़ देना उसको, लेकिन आप ऑल्टरनेटिव फर्स्ट सेकंड थर्ड में देखें तो यहाँ पे आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट गुडविल दिख ही नहीं रही। कैसे? पहला तो आपने प्राइवेटली सेटल कर ली तो गुडविल बुक्स ऑफ अकाउंट में दिखी नहीं, उसका सेटलमेंट हो गया लेकिन दिख नहीं रही, सही है। दूसरा, उसने कैश लाया तो एंट्री पास हुई cash account debit A's capital to B's capital, तो उसमें कहीं भी गुडविल अकाउंट नहीं आया। तीसरा, आपने एंट्री पास करी gaining partners capital account debit to sacrificing, तो उसमें भी नहीं आ रहा कि गुडविल अकाउंट, ये रेस करके राइट ऑफ कर तो गुडविल आया और चले गया, दिखा नहीं वहाँ पे, वो उसका बैलेंस नहीं आया तो बैलेंस शीट में नहीं दिख रहा। चौथे केस में क्या है, रेस करके छोड़ दो तो उसमें गुडविल अकाउंट को डेबिट करें और आपने ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में करें, रेस करके छोड़ दिए तो फिर वो दिखेगा। अगर आपको बोला तो ही करना, क्योंकि ए एस ट्वेंटी सिक्स का हिसाब से वो सही नहीं है, वो सिर्फ नॉलेज के लिए कह रहा हूँ, ठीक है। इतना मत एग्जाम में लिख के आ जाना कि गुडविल अकाउंट रेस करने बोला हमने कर दिए, लेकिन ए एस ट्वेंटी सिक्स के हिसाब से वैसा नहीं होना चाहिए ना, ऑल दैट, इतना नहीं, ठीक है। इसने बोला क्वेश्चन में रेस कर तो आपने उसको रेस करके छोड़ देगा। तो हमने यहाँ पे बात करें गुडविल की अमाउंट कैसे तय करा जाता है। गुडविल का अमाउंट तय करा जाता है डिफरेंट मेथड्स है उसकी। हमने देखा average profit method, super profit method and capitalisation method. और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे जो देखे उस चीज़ को क्या कहते हैं, उसकी अकाउंटिंग कैसे करना। तो आप प्राइवेटली उसकी अकाउंटिंग कर लो, या आप कैश लेके आए तो cash account debited to sacrificing partner, उनको क्रेडिट कर दी। अगर कैश नहीं ला पा रहे तो gaining partners capital account debit to sacrificing partner, और उसने बोला रेस करो तो टोटल अमाउंट से रेस करते ओल्ड पार्टनर को ओल्ड रेशियो में क्या कर देते हम, क्रेडिट कर देते हैं। अब हम लोगों ने यहाँ पे बात की बच्चों कि ये अलग अलग चीज़ें जो होती है यहाँ पर, एक सेकेंड ना, अब यहाँ पर ये जो फोर्थ वाली चीज़ गुडविल के बारे में, इसके बारे में बात करें, रिवैल्यूएशन क्या होता है, रिजर्व क्या होता है, प्रॉफिट और loss till the date of change, इसके बारे में बात करें, और हमने उसके बाद में बात करें गुडविल। अब गुडविल की जो अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने देखी, सॉरी वैल्यूएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बोलूँ अमाउंट को तय करना, तो average profit method, super profit method and capitalisation method. ये अकाउंटिंग ऑफ गुडविल मैं आपको बता चुका हूँ, वो चार तरीके आपके, जैसा क्वेश्चन में बोला वैसे करना आपको रहेगा। ओके, अब उसके बाद जो सबसे बच्चे बहुत डरते that is joint life policy, उसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ और उसको बहुत आप ध्यान से सुनेंगे। अब जॉइंट लाइफ पॉलिसी में डरते उसमें वैसे कुछ भी डरने लायक नहीं होता है। अब बात जो मेरी रहेगी उसको आप बहुत ध्यान से सुनना। कंसेप्ट, आपका फोकस हमेशा किस चीज़ पर होना कि कंसेप्ट पे फोकस करो, आपको कोई चीज़ याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब मैं क्या कह रहा हूँ उसको ध्यान से आप सुनेंगे। देखो क्या कह रहा है आपसे, <clears throat> जॉइंट लाइफ पॉलिसी होती क्या उसको समझना। मैंने कहा बच्चों कि ये इंश्योरेंस कंपनी, ये क्या है आपकी, ये हमारी इंश्योरेंस कंपनी है। अब ये इंश्योरेंस कंपनी और ये हमारी पार्टनरशिप फर्म है, लेकिन पार्टनरशिप फर्म को एक रिस्क लगा रहता है कि भाई अगर कोई पार्टनर की कभी डेथ हो जाती है तो हम लोगों को उसको <coughs> बहुत पैसा देना पड़ेगा या कोई पार्टनर रिटायरमेंट होता है तो जब पैसा देना पड़ेगा तो उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं कि पॉलिसी निकाल लेते हैं इन पार्टनर्स की, इन पार्टनर्स की पॉलिसी निकाल लेते हैं। और दो चीज़ अलग अलग है, पॉलिसी निकालना एक अलग चीज़ है और पॉलिसी में इसका प्रॉफिट होना है, मतलब पॉलिसी में जो आप कैश दे रहे हो या पॉलिसी जब आपकी मैच्योर होती है या आप सरेंडर करते हो तो जो कैश जो आता है वो एक अलग चीज़ है बेटा, और जो पॉलिसी पे प्रॉफिट होना वो एक अलग चीज़ है। इस चीज़ को बहुत ध्यान से आप समझना। मैं कहता हूं कि ये इंश्योरेंस कंपनी रिस्क कवर कर रही, रिस्क कवर करी, उसके बदले में इंश्योरेंस कंपनी को जो प्रीमियम पे कर रहा है, इंश्योरेंस प्रीमियम, वो कौन पे कर रहा है इंश्योरेंस प्रीमियम? वो पार्टनर्स के भलाई, पार्टनर्स के ऊपर वो भलाई पॉलिसी निकाल निकाली गई लाइफ पे, मगर वो पार्टनर्स की लाइफ की पॉलिसी निकाली, लेकिन उसका प्रीमियम कौन पे कर रहा है? उसका प्रीमियम पे कर रहा है पार्टनरशिप फर्म पे कर रहा है। तो जॉइंट लाइफ पॉलिसी का प्रीमियम कौन पे कर रहा है? पार्टनरशिप फर्म पे कर रहा है बेटे। तो एक दो अलग चीज़ है। मेरा मोटिव ये है कि जब ये मैच्योर है तो कोई पार्टनर की डेथ हो जाती है तो हमारे पास इसकी मैच्योर हो जाएंगी तो कुछ पैसा आएगा तो लाइबिलिटी डिस्चार्ज करने में मदद करेगा। क्योंकि जो कोई पार्टनर जाता है तो हमने देखे तो उसको कई चीज़ें देना पड़ता है, उसका जो ओपनिंग बैलेंस है, उसका गुडविल का, उसका रिजर्व हो गया, उसका जो profit in the date of change हो गया, ये सारी चीज़ें हम कैलकुलेट करते हैं, जो उसका बैलेंस आता है उसको हमको देना रहता है। मगर जब पैसा की शॉर्टेज ना जाए तो ये पॉलिसी निकालते ताकि इसे मैच्योर हम इसको कराएं और इससे पैसा हमको कुछ जाए, तो पैसा जनरेट करता है, वो मदद करता है पेमेंट के लिए, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन ये जो पॉलिसी जो निकाली गई, ये किसने ये पॉलिसी निकाला? ये पॉलिसी निकाली गई पार्टनरशिप फर्म ने निकाली गई। तो ये पार्टनरशिप फर्म की पॉलिसी भले पार्टनर पे निकाली गई, लेकिन प्रीमियम किसने पे करा? पार्टनरशिप फर्म ने। तो बेटा जो प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट कैसे होता है, कैसे कैलकुलेट करता है, मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उस प्रॉफिट पे सारे पार्टनर्स का हक होता है, old partners in old ratio. क्यों आप ऐसे कह रहे हैं कि सर सारे पार्टनर का हक होता है? क्योंकि वो पार्टनर वो प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, अभी दो मिनट में बात करेंगे जॉइंट लाइफ पॉलिसी प्रॉफिट कैसे हो रहा है, तो वो कैसे निकालेंगे, कैलकुलेट करेंगे। लेकिन वो प्रॉफिट पे सिर्फ जो पार्टनर की डेथ हो रही है उसका हक नहीं है, सारे पार्टनर्स का हक है, क्योंकि वो पॉलिसी की प्रीमियम का अमाउंट पार्टनरशिप फर्म ने पे करी। उस पॉलिसी के प्रीमियम का अमाउंट पैसा किसने पे करा? पार्टनरशिप फर्म ने। इसीलिए जो प्रॉफिट हो रहा है उस पॉलिसी पे मैच्योरिटी पे, या आप उसको कभी रीवैल्यू करते हो, तो वो जो प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट पे सारे पार्टनर का हक होता है, क्योंकि वो पॉलिसी का प्रीमियम का पैसा किसने पे करा? पार्टनरशिप फर्म ने। अब यहाँ पे तीन चीजों को अच्छे से आप पहले समझ लो। पहले कि प्रीमियम का अमाउंट, एग्जाम्पल ये तीन टर्म भी अच्छे से समझ लेना। एक टर्म मैं आपसे कहता हूँ बेटा, यहाँ पे मैंने फर्स्ट अच्छा बताया अलग अलग, ठीक है। एक, एक होता है आपका, तीन टर्म पहले आप अच्छे से समझ लो कि प्रीमियम का अमाउंट होता है जो हर साल जो रिस्क कवर कर रहे, जो रिस्क कवर कर रही है हमारी इंश्योरेंस कंपनी, उसके बदले में हम जो उनको पेमेंट देते हैं दैट इज प्रीमियम. तो ये प्रीमियम कौन पे कर रहा है? पार्टनरशिप फर्म। वो हमारे एग्जाम्पल में रहेगा बारह हजार रुपये। अब मैंने कहा कि अगर कोई पार्टनर की डेथ हो जाती है तो आप क्लेम करते हो, तो क्लेम का अमाउंट कितना है? पंद्रह हजार रुपये। और एक होता है सरेंडर वैल्यू। सरेंडर वैल्यू का मतलब ये होता है अगर आज मैं अगर आज मैं इसको सरेंडर कर दूं तो मुझे कितना पैसा मिलेगा। हमारे एग्जाम्पल में उसको रखे दस हज़ार रुपये। ये जो सरेंडर वैल्यू जो होती है, अगर मैं आज इसको सरेंडर कर दूं तो आप मैच्योरिटी डेट से पहले भी इसको सरेंडर कर सकते हैं पॉलिसी को, लेकिन उसमें अमाउंट आपको कम मिलता है। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे क्लेम कितना है, पंद्रह हज़ार रुपये का क्लेम कितना है बेटा यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये का, लेकिन यहाँ पे सरेंडर वैल्यू कितनी है आपकी, सिर्फ दस हज़ार रुपये की। तो यहाँ पे अगर आज आप उसको सरेंडर करते हो, अगर आज आप उसको क्या करते हो बेटा, सरेंडर करते हो, तो आपको कितना अमाउंट सरेंडर करते हो तो कितना आता है, तो that is यहाँ पे ये लिखा हुआ है दस हज़ार रुपये। अब मैं क्या कह रहा हूँ उस चीज़ को बहुत ध्यान से आपने समझना। तीन पहले इन टर्म्स को समझ लो। प्रीमियम वो चीज़ है तो एनुअल इंश्योरेंस कंपनी को पे कर रहा है पार्टनरशिप फर्म, जो किसके बदले, जो रिस्क कवर कर रहा है उसके बदले। दूसरा, जब कोई पार्टनर की डेथ हो जाती है तो मैं अमाउंट क्लेम करता हूँ, तो हमारे एग्जाम्पल में क्लेम का अमाउंट रहेगा पंद्रह हज़ार रुपये। तीसरा, अगर आज मैं उसको सरेंडर करूँ, और आज अगर आज मैं उसको सरेंडर कर दूँ तो मुझे कितना पैसा मिलेगा, दैट इज टेन थाउजेंड हमारा सरेंडर वैल्यू। ओके, तो सरेंडर वैल्यू हमेशा क्लेम अमाउंट से कम होती है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी प्रमोट नहीं करती कि उसको सरेंडर करो, तो इसीलिए आप मैच्योरिटी डेट से पहले, इसलिए उसके अमाउंट को वो हमेशा क्लेम से कम होता है। ओके, अब देखेंगे यहाँ पे दो चीज हो सकती है बेटा आपकी, कि जब अकाउंटिंग करने का जो तरीका वो आपको क्वेश्चन में बोलेगा कि जब ये पार्टनरशिप फर्म जब इंश्योरेंस प्रीमियम पे करती है तो दो ट्रीटमेंट हो सकती है। एक ट्रीटमेंट हो सकता है कि वो इंश्योरेंस प्रीमियम को एज एन एक्सपेंस मान रहा है, क्या मान रहा है, एक्सपेंस मान रहा है, और दूसरा उसको क्या मान रहा है, एज एन एसेट। अब पहले मैं एक्सपेंस की बात करता हूँ और इसी के बारे में बात करते हैं, फिर अपन इस पे जाते हैं। मतलब यहाँ पे यह सारी चीजें यहाँ लिखी हुई बेटा। सो मैंने कहा कि ये इंश्योरेंस कंपनी, ये पार्टनरशिप फर्म है, वो रिस्क कवर कर रहा है, वो क्या कर रहा है, रिस्क कवर कर रहा है, उसके बदले में हम क्या दे रहे हैं, इसको प्रीमियम दे रहे हैं। तो यहाँ पर अब ये जॉइंट लाइफ पॉलिसी जो हमने ली, अब एक ट्रीटमेंट में क्या हर साल जो प्रीमियम दे रहा हूँ, तो जो प्रीमियम को मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट कर रहा हूँ, तो मैं क्या एंट्री पास कर रहा हूँ, मैं एंट्री पास करता हूँ वो प्रीमियम की, वो प्रीमियम की यहाँ पे जो एंट्री पास करता हूँ profit and loss account debit. अब यहाँ पे कुछ अमाउंट, ठीक है, एग्जाम्पल मैंने एक सेकेंड रुकना, अमाउंट की मैंने अलग ले लिया, यहाँ पे प्रीमियम बारह हज़ार था, चलिए ठीक है, यहाँ यहाँ पे एग्जाम्पल में कुछ और ली हुई, बाजू वाले एग्जाम्पल में कुछ और ली हुई, ठीक है, पहले ना यहाँ पे समझ लो फिर मैं उस पर जाता हूँ। चलो यहीं पे पहले देखो, तो मैंने कहा कि एक, इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, दिख रहा है, हाँ। अब मैंने कहा आपसे बेटा ये जॉइंट लाइफ पॉलिसी जो हम लोग इस पे प्रीमियम पे कर रहे उसको मैंने यहाँ पे एक्सपेंस माना, तो उसको मैं कहाँ पे डेबिट करता हूँ, प्रॉफिट एंड लॉस में। तो जब भी प्रीमियम पे करा जाता है बेटा तो वो एंट्री पास करते partnership firm profit and loss account debit to cash और बैंक। तो हमारे एग्जांपल में कितना, बारह हजार रुपये। So profit and loss account debit to cash और बैंक, मैंने कहा बारह हजार रुपये। ये, ये कहाँ जा रहा है, पी एल अकाउंट में जा रहा है। अब हमने देखे कि इसको तो हमने पी एल अकाउंट में लेके गए, अब प्रीमियम जो भी पे करे, अब कोई पार्टनर की एक्चुअल में डेथ हो जाती है तो हमने बोले इंश्योरेंस कंपनी को लाओ लाओ क्लेम हम तुमसे करेंगे। तो यहाँ पे जो प्रॉफिट जो हो रहा है, पहले तो आपने क्लेम कितना करे बेटा, यहाँ पे क्लेम आपको मिला पंद्रह हजार रुपए। तो क्या पहले से कोई जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट को अपने डेबिट कर रखे के पार्टनरशिप फॉर्म में? नहीं सर, पहले से जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट को डेबिट नहीं कर रखे, क्योंकि जब भी हम लोग प्रीमियम देते थे तो हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करते थे। तो मेरी बुक्स में कोई जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट नाम का ऐसा कोई अकाउंट नहीं है, क्योंकि जब भी मैंने जब भी मैंने प्रीमियम दिया, मैंने प्रीमियम को मैंने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट किया, तो मुझे क्लेम मिला पंद्रह हजार रुपये और मेरे बुक में कोई भी जॉइंट लाइफ पॉलिसी नाम की कोई अकाउंट नहीं, तो इसलिए बुक वैल्यू में जीरो। तो क्लेम मिला पंद्रह हजार रुपये और मैंने कोई जॉइंट लाइफ पॉलिसी नाम का कोई अकाउंट नहीं, तो बुक वैल्यू जीरो है, तो क्लेम माइनस बुक वैल्यू पंद्रह मिले, बुक वैल्यू कुछ भी नहीं बेटा। तो यहाँ पे मेरे को प्रॉफिट हो गया पंद्रह हजार रुपये का। अब यहाँ पे जो प्रॉफिट हुआ तो आपको जो पंद्रह हजार रुपये मिले वो एक अलग चीज़ है, एंड प्रॉफिट जो हुई ऑन जीएलपी वो एक अलग चीज़ है। ये प्रॉफिट पे सारे के सारे पार्टनर्स का क्या होता है, हक होता है। ये प्रॉफिट पे सारे के सारे पार्टनर्स का क्या होता है, हक होता है। तो ये प्रॉफिट पंद्रह हजार रुपये सारे पार्टनर्स को, ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में अपन देंगे। यहाँ पे क्लेम क्यों पंद्रह हजार रुपये क्या लिखा मैंने, क्योंकि डेथ हुई कोई पार्टनर की तो पंद्रह हजार रुपये मिले, और जॉइंट लाइफ पॉलिसी नाम का कोई हमारे बुक में अकाउंट नहीं है, तो क्लेम उसका क्या बुक वैल्यू कुछ है नहीं। तो आपको कोई चीज़ जैसे आप बेचते हो तो बेचे आपने पंद्रह में और बुक में अगर दस का लिखा तो प्रॉफिट पाँच का हुआ। तो कोई एसेट आपने बेचे जिसकी बुक में जीरो लिखा हुआ है और आपने बेचे पंद्रह में तो पंद्रह का फायदा हो गया ना, वैसी चीज़ है। तो कोई चीज़ बेचे पंद्रह मिले और बुक में उसकी चीज़ जीरो पे लिखी तो पंद्रह हज़ार पूरा प्रॉफिट हो गया। तो पंद्रह हज़ार का पूरे पार्टनर्स का इस पर राइट्स है और ओल्ड पार्टनर को ओल्ड रेशियो में बांट दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे पहले इसी से एक्सप्लेन कर तो फिर मैं अकाउंटिंग एंट्रीज पे भी आता हूँ इसके, ठीक है। अब मैंने कहा यहाँ पे कि दूसरा केस हम पीएनएल अकाउंट में बेटा अभी भी पीएनएल अकाउंट में इंश्योरेंस प्रीमियम को डेबिट कर रहे थे। अब रीवैल्यूट करने की क्या जरूरत पड़ी, रीवैल्यू क्यों करो, क्योंकि जब कोई पार्टनर जा रहा है तो कोई पार्टनर जा रहा है या कोई पार्टनर आ रहा है, सो एग्जाम्पल सपोज मैं कहता हूँ कोई पार्टनर जा रहा है तो वो तो यही बोलेंगे ना आपने पॉलिसी ले रखे हो तो आज मैच्योर नहीं हो रही, तो अगर मगर वो कहता है कि अगर आज मैच्योर हो जाए तो कितना पैसा मिलेगा, तो उसमें मेरा भी हक रहेगा जो प्रॉफिट होगा, बात तो सही कह रहा है। तो आप ये डेथ के केस में एक क्लेम का अमाउंट यहाँ पे आता है, लेकिन कोई रिवैल्यूट करने क्वेश्चन में बोला मतलब आज उसकी क्या वैल्यू है, तो ये डेथ का केस नहीं होता। कोई चीज़ कोई पार्टनर जा रहा है तो उसने बोला मेरा भी हक है वो पॉलिसी जो निकाल रखे, तो आज की उसकी वैल्यू क्या है, दैट इज सरेंडर वैल्यू, कि आज अगर मैं उसको सरेंडर करूँ तो मुझे दस हज़ार रुपये मिलेंगे। तो मैंने कहा आज अगर मैं उसको सरेंडर करूँ तो मुझे दस हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन बुक में तो मैंने उसको कोई लिखा ही नहीं। तो ये ऐसी बात हो कि कोई एसेट बेचूँ अगर मैं कोई एसेट, तो आज उसको दस हज़ार रुपये मुझे मिलेंगे, अगर बेचूँ तो मैं दस हज़ार मिलेंगे, लेकिन उसकी बुक में वैल्यू जीरो लिख रखे, तो भाई बुक में जीरो और बेचोगे दस हज़ार मिल रहे उसको, तो आपको तो प्रॉफिट हो गया ना दस हज़ार रुपये का, तो वो दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया। तो ये प्रॉफिट किसको जाएगा, ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो, जैसे पंद्रह जाएगा यहाँ पे दस, ये पंद्रह और दस क्यों है, यहाँ पे डेथ के केस में क्लेम का अमाउंट आता है और रिवैल्यूड हो तो यहाँ पे सरेंडर वैल्यू का अमाउंट आता है। ये चीज़ हुई।
अब यहाँ पर अपन बात करते हैं, किसके बारे में बात करते हैं वो आप, अच्छा पहले इसके अकाउंटिंग एंट्रीज भी बता देता हूँ आपको। अब मैंने कहा बेटा यहाँ पे, यहाँ पे इसने ना यहाँ पे अमाउंट दस हज़ार रुपये लिए, इसलिए वो अमाउंट वहाँ कुछ और है यहाँ कुछ और, लेकिन इट्स ओके। आपने यहाँ पे देखो ये एग्जाम्पल, आपने प्रीमियम दस हज़ार रुपये पे करे, तो आपने किसी कोई पार्टनर की डेथ हुई तो क्लेम आपको सपोज यहाँ पे जो क्लेम माइनस बुक वैल्यू आपने करे, तो प्रीमियम यहाँ पर आपने यहाँ पर ये जो क्लेम था क्लेम माइनस बुक वैल्यू, ठीक है, यहाँ पे से ना इसने क्लेम का अमाउंट भी यहाँ पे दस, जस्ट गिव मी वन मिनट, ये दस यहाँ पे प्रीमियम ले लिया और यहाँ पे इसने इंश्योरेंस प्रॉफिट ऑन जीएलपी, ठीक है, और प्रॉफिट को उसने बांट दिया, ठीक है, यहाँ पे इसने सात हज़ार पाँच सौ फिर किस लिया। एनीवेज बेटा यहाँ पे देखो क्या चीज़ हुई आपकी <clears throat> कि आप जो एंट्री पास करते हो अमाउंट तो आपकी ये वाली रहेंगी बेटा, अमाउंट ये वाली ले लो तो ईजी जाएगा, पंद्रह हज़ार और ये दस, पंद्रह हज़ार जो प्रॉफिट हुआ। तो मैं आपको कहता हूँ किस किस तरीके से बेटा मैं इसको बांट रहा हूँ। यहाँ पर यहाँ पे अपन अपना ही लेते हैं, वहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये प्रॉफिट हुआ तो मैं क्या एंट्री पास करूँ, इंश्योरेंस कंपनी से मेरे को मिलने वाले, तो रिसीवेबल हो तो इंश्योरेंस कंपनी अकाउंट डेबिट, क्योंकि मिलना इंक्रीज देना है डेबिट, और यू कैन से पैसा मिल गया तो bank account debit to profit on GLP. तो पंद्रह हज़ार से आपने एंट्री पास करे और ये प्रॉफिट ऑन जीएलपी को जो आपको मिला that we will transfer to, अपन किसको ट्रांसफर कर देंगे बेटा, वो अपन ट्रांसफर कर देंगे old partner old ratio. So that profit is fifteen thousand, so I will pass entry profit on GLP account debit old partners in old ratio. तो एंट्री मैंने क्या करा, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट, यहाँ पे उसने दस हज़ार लिया उसको। तो एंट्री पे आप देखो इंश्योरेंस कंपनी अकाउंट डेबिट और bank account debit profit on GLP, and this profit will distribute to old partners in old ratio. So entry will be profit on GLP account debit to A's capital, to B's capital, C's capital, old partners in which ratio? Old ratio. So how we calculate this? How we calculate this profit beta? Claim minus book value. Suppose the claim is ten thousand and the book value is obviously zero, the profit will be ten thousand only. Okay. अब मैं कहता हूँ हमारे केस में यहाँ पे ये फिफ्टीन थाउजेंड था, ठीक है। अब मैं कहता हूँ अगर ये वाला केस हुआ सरेंडर वैल्यू, तो सर आपने रीवैल्यू किया तो सरेंडर वैल्यू कितनी दस हज़ार, और ये कितना हुआ आपका यहाँ पे, ये आपका जीरो है बुक वैल्यू। तो अब ये दस हज़ार के प्रॉफिट को कैसे आप रिकॉर्ड करेंगे इसको आपने समझना बेटा। तो मैंने एक एसेट क्रिएट किया, मैंने क्या, या तो फिर मैं यहीं पे आपको बताता हूँ, ठीक है। आप स्क्रीन पे यहाँ देखो, दिख रहा है आपको बच्चों? ओके। सो मैंने इस केस में यहाँ पे क्या एंट्री पास करा इसको देखा, मैंने एंट्री पास किया पहले इंश्योरेंस कंपनी अकाउंट डेबिट, या पैसा मिल गया तो बैंक अकाउंट डेबिट पंद्रह हज़ार रुपये, ठीक है, मैं यहीं बता देता हूँ ना, to profit on GLP, to profit on GLP account कितना बेटा पंद्रह हज़ार रुपये। इस प्रॉफिट को मैं ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में बांटूंगा। So profit on GLP account debit how much बेटा फिफ्टीन थाउजेंड टू A's capital to B's capital to C's capital. अब सपोज इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो भी हो, सपोज इक्वल है, तो मैंने यहाँ पे पाँच हज़ार, पाँच हज़ार और पाँच हज़ार इस तरीके से बांट दी, एंट्री पास हो गई। तो आपने पहले प्रॉफिट ऑन जीएलपी को क्रेडिट करे, फिर प्रॉफिट ऑन जीएलपी को क्या कर दिया बेटा, डेबिट। अब मैं कहता हूँ ये वाला केस, इसमें कैसी एंट्री पास करेंगे, तो इसमें कोई पैसा नहीं मिल रहा है अभी, आप सिर्फ रीवैल्यू कर रहे हो। तो आप जब रीवैल्यू करते हो कितने, दस हज़ार से, तो सरेंडर वैल्यू आपकी, तो आप एसेट क्रिएट करते हो, आप एंट्री पास करते हो जीएलपी अकाउंट है डेबिट, फिर यहाँ ten, ten thousand to profit on GLP, to profit on GLP कितना, टेन थाउजेंड, और इसे आप प्रॉफिट को बांट देते हो, profit on GLP account debit ten thousand to A's capital, B's capital और सी's कैपिटल। अब टेन थाउजेंड इक्वल पार्टनर है, तो टेन थाउजेंड डिवाइडेड बाय थ्री, तो ये आ गया आपका, divided by three, thirty three thousand, sorry three thousand three hundred and thirty three. Okay, इस तरीके से आपने क्या करे बेटा, उसको बांट दिए। अब यहाँ पे ये चीज ख्याल रखना है, ये किस अमाउंट से हुआ बेटा आपका, ये आपका हुआ सरेंडर वैल्यू पे। किस अमाउंट पे, सरेंडर वैल्यू पे। क्यों? क्योंकि आज अगर मैं सरेंडर करूँ तो इतने मिलेंगे ना, आज अगर सरेंडर करूँ तो, तो फिर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इसी में बटेगा। ओके, अब यहाँ पे केस थोड़ा सा अलग होता है। यहाँ पे जब आप यहाँ पे इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर रहे हो, तो इंश्योरेंस प्रीमियम बेटा जब आप पे कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो यहाँ पे, <coughs> आप उस वक्त प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट नहीं करें, आप किसको डेबिट करो, जॉइंट लाइफ पॉलिसी को। तो आपके एसेट साइड में एक जीएलपी रिफ्लेक्ट हो रही है, आपके एसेट साइड में क्या रिफ्लेक्ट हो रही है बेटा, जीएलपी रिफ्लेक्ट हो रही है, एक एसेट दिख रही है आपको एसेट साइड में, क्योंकि जब आपने प्रीमियम पे करे उस प्रीमियम को आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट नहीं करे, आपने जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट को डेबिट करे। तो आपने एंट्री पास क्या करे, जो आपने एंट्री क्या वो जो मगर याद रखना जो प्रीमियम पे करे आपने वो आपने दस हजार रुपये से, अब इस चीज को समझना कि आपने सपोज यहाँ पे प्रीमियम जैसे हमारे एग्जाम्पल में बारह हजार रुपये था, तो मैंने प्रीमियम कितना पे करा, बारह, मेरे पास से बारह हजार रुपये गए तो टू कैश अकाउंट किया। लेकिन जो अब ये जीएलपी को जो आप डेबिट करते हो किस अमाउंट से डेबिट करते हो, सरेंडर वैल्यू पे। लॉजिक समझना कि मैंने कहा कि मेरे पास से तो बारह हजार रुपये गए, लेकिन जब मैं जीएलपी को यहाँ पे डेबिट कर रहा हूँ, एसेट को जब मैं क्रिएट कर रहा हूँ, वो किस अमाउंट से क्रिएट कर रहा हूँ, मैं दस हजार रुपये से क्रिएट कर रहा हूँ, जो कि सरेंडर वैल्यू। सरेंडर वैल्यू मतलब आज अगर सरेंडर करूँ तो कितना पैसा आएगा, उतने से मैं डेबिट कर रहा हूँ उसको। तो मैंने यहाँ पे उसको क्यों उतने से करते, क्योंकि उसकी वैल्यू उतनी है ना। कोई एसेट को आप ओवर, आप इतना, आप बारह हज़ार पे कर रहे हो, लेकिन आप बोल रहे हो कि नहीं नहीं नहीं, नहीं उसकी वैल्यू आज जितनी उतने भी उसको रिकॉर्ड करते हो, आज उसको बेचते, आज उसको सरेंडर करते हो तो आपको दस हज़ार आता है, तो इसीलिए आप उसको इसको सरेंडर वैल्यू पे रिकॉर्ड करते हो। तो आपने बारह में से दस इसको सरेंडर वैल्यू यहाँ पे लिए और दो हज़ार रुपये क्या हुआ बेटा, प्रीमियम। तो आपका ये पी एन एल दो हज़ार रुपये, सॉरी बारह हज़ार रुपये प्रीमियम पे करे, दस हज़ार रुपये जीएलपी एसेट साइड में दिख रहा है और दो हज़ार रुपये आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ऐसा इस पे क्वेश्चन भी एक एग्जाम में आज अपन करेंगे अभी। तो ये आपने कैश अकाउंट को क्रेडिट करे बारह हज़ार रुपये से और जीएलपी को डेबिट करे कितने से बेटा, दस हज़ार से सरेंडर वैल्यू पे करते, और दो हज़ार रुपये जो एडिशनल गया that we charge to profit and loss account. अब इस खेल को समझना है यहाँ पे, यहाँ पे मैं कहता हूँ कि कोई पार्टनर की डेथ हुई, लॉजिक समझना, तो मेरे को प्रॉफिट अगर यहाँ पे कैलकुलेट करना है बेटे, प्रॉफिट अगर मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँ तो मैं कैसे करूँगा कि डेथ हुई तो मेरे को क्लेम मिलेगा। क्लेम कितने का मिलेगा बच्चों, पंद्रह हजार रुपए का क्लेम मिला, लेकिन बुक में वो जीएलपी मैंने रिकॉर्ड करा हूँ, सरेंडर वैल्यू पे यहाँ पे रिकॉर्ड है दस हजार रुपये, तो यहाँ पे यहाँ पर मैंने पंद्रह हजार रुपये लिखा हूँ बेटा, ये जो क्लेम मेरे को मिल रहा है, और बुक में जीएलपी ऑलरेडी कितने से लिखा हुआ है, दस से। तो मैं इसको आसान भाषा में कहूँ कि कोई एसेट मेरी दस हजार में लिखी हुई, ऑलरेडी बुक्स में लिखी, उसको मैं बेच रहा हूँ तो मेरे को यहाँ पे पंद्रह हजार रुपये मिल रहे, तो क्लेम मेरे को पंद्रह मिल रहे, बुक की वैल्यू मेरी दस लिखी हुई, तो मेरे को पाँच का फायदा हो गया। तो ये पाँच हज़ार रुपये का क्या हो गया बेटा, आपको फायदा हो गया। ये पाँच हज़ार रुपये का क्या हो गया, फायदा हो गया। तो इसमें आप एंट्री क्या पास करेंगे, इंश्योरेंस कंपनी से आपको क्या मिल रहा है, इसको एंट्री आप क्या पास करेंगे, आपने एंट्री पास करें, यहाँ पे इसकी एंट्री मैं पास करता हूँ। इंश्योरेंस कंपनी से लेना है हमको, तो इंश्योरेंस कंपनी अकाउंट डेबिट और बैंक अकाउंट डेबिट कितना, पंद्रह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार आएगा। टू मेरे पास जीएलपी ऑलरेडी पहले से एसेट है बेटा दस हज़ार पे लिखी हुई, तो टू जीएलपी अकाउंट करूँ, ऑलरेडी बुक्स में ऊपर देखो ये दस से लिखी हुई ना, यहाँ पे ये देखो ऊपर में ये दस से लिखी हुई एसेट है, तो एसेट को क्रेडिट करा। जैसे आप कोई एसेट बेचते हो तो दस पंद्रह आए, पंद्रह cash account debit to asset account, दस से एसेट चलेगी और प्रॉफिट हो गया। सो प्रॉफिट ऑन जीएलपी कितना हो गया बेटा, ये हो गया पाँच हज़ार रुपये, प्रॉफिट ऑन जीएलपी पाँच। अब ये जो प्रॉफिट ऑन जीएलपी पाँच हज़ार रुपये का, ये आप पार्टनर्स को दे देते हो। So you will pass entry, क्या एंट्री पास करेंगे आप यहाँ पे, आप यहाँ पे एंट्री पास करेंगे profit on GLP account debit to old partners A B और सी, ए बी और सी, जो ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में हम इसको क्या करेंगे, बांट देंगे। तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये आए और एसेट गई दस की, क्योंकि आपने रिकॉर्ड कर रखे उसको दस पे, तो प्रॉफिट कितना पाँच, वो पाँच किसको बांट देंगे, old partners old ratio. Okay, तो इसको आप एक समझे ये चीज़ बेटा जो है यहाँ पे स्पेस नहीं, नहीं तो मैं तो और एक्सप्लेन करूँ उसको। मैं आपको बताऊँ ये जीएलपी का क्या हुआ बेटा, जगह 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 यहाँ पे बताता हूँ एक सेकेंड। तो ये देखो यहाँ पे अच्छे से समझना आपने, ये दिख रहा है स्क्रीन पे, यस बेटा। तो ये जीएलपी अकाउंट में आपका दस था पहले से बैलेंस, ये जीएलपी अकाउंट है। अब आपने जीएलपी को दस से क्रेडिट करे बेटा, तो वो दस से पाँच प्रॉफिट, तो प्रॉफिट बांट दिए पार्टनर्स को। या आप ऐसा भी कर सकते हैं पंद्रह से जीएलपी को क्रेडिट करें तो फिर पाँच जो होता है वो पाँच आप ट्रांसफर करते हो कहाँ पे, फिर प्रॉफिट में। So you can also pass entry insurance company account debit to GLP पंद्रह पंद्रह, देन द बैलेंस, अब जीएलपी को दस से डेबिट करें पंद्रह से क्रेडिट, तो balance will five is a profit on GLP, that will transfer to GLP account debit to profit on GLP, then profit will transfer to partners. तो आप ऐसे भी कर सकते हो, या आप इसको ऐसे भी कह सकते हो बेटा कि ये जो जीएलपी अकाउंट है आपका, इस जीएलपी अकाउंट का बैलेंस था पहले दस और आपने अभी दस से क्या कर इसको क्रेडिट, ये तो क्लोज हो गया, और जो पांच आपके एडिशनल आए दैट इज प्रॉफिट, वो प्रॉफिट आपने ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में बांट देंगे। तो वो किस अमाउंट से बेटा, यहाँ पे जैसे पाँच हज़ार रुपये है तो पाँच हज़ार रुपये का अगर मैं बांटू तीन पार्टनर इक्वल पार्टनर से, तो दैट इज वन six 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 one six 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 one six six seven, इस तरीके से आप उसको क्या करोगे, बांट दोगे। अब मैं आता हूँ यहाँ पे चौथे केस में बेटा। अब क्या हो रहा है कि अभी भी मैंने यहाँ पे इंश्योरेंस, यहाँ पे मैंने जीएलपी अकाउंट को कितने से डेबिट कर रखा हूँ, इसको कितने से डेबिट कर रखा हूँ यहाँ पे उसकी सरेंडर वैल्यू पे। अब मैं यहाँ पे एक्चुअल में कोई पार्टनर की डेथ नहीं हुई, लेकिन जो पार्टनर अगर कोई रिटायर हो रहा है तो वो बोलेगा कि इसको रिवैल्यू करो, या कोई पार्टनर आ रहा है तो पहले वाले पार्टनर बोलेंगे रिवैल्यू करो, क्योंकि अब रीवैल्यू करके भाई उसमें फायदा है ना इनका, रीवैल्यू आज उसकी वैल्यू क्या है। तो यहाँ पे जो एसेट, यहाँ पे जो है आपकी, इसमें सरेंडर वैल्यू कितनी है बेटा आपकी, सरेंडर वैल्यू आपकी यहाँ पे दस हज़ार रुपये। अगर आज इसको सरेंडर करो तो दस मिल रहे, और आपने इसको पहले भी बुक में रिकॉर्ड करे, दस पे रिकॉर्ड करे बेटा, तो पहले भी ये दस पे रिकॉर्ड था आपका, क्योंकि सॉरी सरेंडर, ये सरेंडर वैल्यू पे रिकॉर्ड था आपका, क्योंकि आपने यहाँ पे दस हज़ार रुपये लिखी हुई जीएलपी पे, आप यहाँ पे एसेट अकाउंट को डेबिट कर रहे हो, तो यहाँ पर वो दस हज़ार रुपये आपका लिखा हुआ है यहाँ पे सरेंडर वैल्यू पे, और जो आपकी सरेंडर आप दस हज़ार रुपये सॉरी बुक वैल्यू यहाँ पे बुक वैल्यू जो लिखी सरेंडर वैल्यू पे लिखा हुआ है ऑलरेडी, क्योंकि आपने जब प्रीमियम पे करे थे तो जो भी इसकी सरेंडर वैल्यू थी उतने पे उसको जीएलपी को डेबिट करे थे, तो सरेंडर वैल्यू पे ऑलरेडी ये रिकॉर्ड है। और आज भी इसको सरेंडर करूँ तो जो वैल्यू आ रही है वो वैल्यू पे ऑलरेडी लिखा है। मैं आसान भाषा में कहूँ कि दस हज़ार रुपये की एसेट है, बुक में भी दस लिखी है, आज अगर बेचूँ तो भी दस में बिकेंगी, तो मेरे को कोई फायदा और नुकसान नहीं हो रहा, तो इसकी कोई भी अकाउंटिंग एंट्री करने की ज़रूरत नहीं होती। रेयर केस में होता है कभी कि आपने यहाँ पे रीवैल्यूट कर रहे हो और यहाँ पे उसकी बुक वैल्यू दस है, मगर हो सकता है कि सरेंडर वैल्यू में कुछ फ्लक्चुएशन आया, सरेंडर वैल्यू कुछ और है, तो फिर यहाँ पे आपका प्रॉफिट और लॉस कुछ आ सकता है। लेकिन जनरली अब मैं कहता हूँ कि मैंने इसको रिकॉर्ड जो किया सरेंडर वैल्यू पे किया और रीवैल्यू भी सरेंडर वैल्यू पे हो रही, तो रीवैल्यू क्लेम अमाउंट पे क्यों नहीं होती, क्योंकि किसी की डेथ होती तो क्लेम मिलता है। जब रिटायरमेंट हो रही है और आप रीवैल्यू कर, आज की उसकी वैल्यू क्या, सरेंडर वैल्यू मतलब आज अगर सरेंडर करो तो क्या वैल्यू है, वो दैट इज सरेंडर वैल्यू. तो यहाँ पे ये होती सरेंडर वैल्यू, तो आप उसको रिवैल्यूएशन भी सरेंडर वैल्यू पे कर रहे हो, बुक पे भी उतने भी लिखा, तो कोई प्रॉफिट और लॉस नहीं है। अगर आ जाता है तो that profit will also distributed to old partners in old ratio. तो इस तरीके से जेएलपी की हम लोग क्या करते हैं बच्चों, अकाउंटिंग करते हैं। आप हमेशा, मैं अभी तो आपकी वैसे एग्जाम आ रही है, एग्जाम आ रही, लेकिन हमेशा इस चीज़ का ख्याल रखना, अपने चीज़ों को ना सोचा करो। ये एंट्रीज जो, ऐसा नहीं कि ये एंट्रीज मैंने कुछ याद करा, ये कहीं से, ये एंट्रीज कैसे मैंने फॉर्म के लॉजिक से सोचा, अच्छा इतना आ रहा है इतना जा रहा है, उसको एंट्री पास करते गया बेटा उसकी। सो यहाँ पर इस चीज़ को आपने समझना। और जब आप पढ़ते हो, मैं हमेशा कहता हूँ जब आप पढ़ते हो तो उसके लॉजिक को सोचना, अच्छा ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों कर रहे हैं अपन, क्यों ऐसा कर रहे होंगे, कि एंट्रीज पास करेंगे तो आपको इस सब्जेक्ट में ग्रिप आते जाएंगी, इस सब्जेक्ट में ग्रिप आते जाएंगी बेटा। ओके नो, और ऐसा नहीं दूसरे सब्जेक्ट भी ऐसे ही पढ़ना, ठीक। आप सीए कोर्स करने का सीए कोर्स कर रहे हो, एक बड़ा ही प्रोफेशनल कोर्स है बेटा, और इसमें आपको बहुत ज़्यादा, आप देखो मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, क्यों इतना परसेंटेज कम आता है, फाउंडेशन का आपका पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, इंटर का और कम, फाइनल का और कम। क्यों ऐसा होता है बेटा? ठीक है, क्यों ऐसा होता है? इंटर का तो और कम आता है, फाइनल का भी तो परसेंटेज वाइज थोड़ा ठीक है इंटर से ज़्यादा रहता है। लेकिन आप अगर आप देखिए क्यों होता है कि ऐसा कम, क्योंकि आपको वो कोर्स इतना डिफिकल्ट है। अगर कोई चीज़ डिफिकल्ट है तो आपको भी उस लायक अपने आप को बनाना पड़ेगा। आप ये बोलेंगे नहीं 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 हम कोई डिफिकल्ट चीज़ है, ये तो बड़ा डिफिकल्ट चीज़ है, अपने से नहीं होता तो ca में आना नहीं था। अब अपन ca में आ गए तो उसको छोड़ के जाने का सोचना नहीं, लेकिन at the same time practical भी रहना, हकीकत जो रहती है उसको मानना बेटा। वही क्लियर कर पाते जो कंसेप्ट समझते, जो मेहनत करते। आप ca, आप सेवेंटी परसेंट क्राउड तो नहीं क्लियर होता ना फाउंडेशन, डरा नहीं ना, समझा रहा हूँ बच्चे, आप वो थर्टी परसेंट में से हो, लेकिन मेहनत करना पड़ेगा जो पास होते हैं बेटा। तो ऐसा आप जो पास जब भी होंगे जब आप मेहनत करोगे, बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता। तो मेहनत आपको करना रहेगा, जब भी वो आपकी चीज़ें हाथ में आएगी और फिर लाइफ बहुत अच्छी होती जाती है, खुद ब खुद कॉन्फिडेंस बढ़ता है। फिर हम फाउंडेशन क्लियर करते हो, फिर इंटर क्लियर करते हो, फिर फाइनल क्लियर करते हो, आप में खुद एक कॉन्फिडेंस आता है, खुद एक कॉन्फिडेंस आता है आप में कि यार ये चीज़ें कर ली तो अच्छा ही करेंगे लाइफ में, और अच्छा ही करते भी लाइफ में फिर। सो वो कॉन्फिडेंस लाने के लिए भी अचीवमेंट जैसे जैसे मिलते हैं तो कॉन्फिडेंस आता है, मगर वो अचीवमेंट के लिए क्या करना पड़ेगा, मेहनत हमको करना रहेगा। कभी लाइफ में फेलियर देखे तो अपने आप को डीमोटिवेट भी नहीं करना। कभी फेलियर लाइफ में देखते और ऐसा होगा नहीं कभी इंसान की ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता कि हमेशा वो सक्सेस ही देखे, वो फेलियर भी देखता है, फेलियर भी बहुत फेलियर देखते। तो जब वो फेलियर देखते हैं तो उस वक्त नर्वस नहीं होना कि डिप्रेशन में नहीं जाना, ये देखना कि हमसे कहाँ गलतियाँ हुई, कहाँ हमने गलतियाँ करी, और जो अगर आपने गलती करे बेटा तो वो गलती को फिर एनालाइज करना और वो गलती को सुधारना, फिर कि अगले आगे चल के वो गलती ना हो, फिर इंसान निखरते जाता है, फिर आगे वो बढ़ते जाता है। ओके चलिए, तो यहाँ पे जो सारा डिस्कशन था बेटा हमारा पार्टनरशिप के कंसेप्ट वाइज जो था वो हम लोगों ने सारी चीज़ें डिस्कस करी कि जैसे मैंने आपको यहाँ पर ये जो था कि आपको मैंने ये बताया था, इसको बस ख्याल रखना आपने हमेशा, ठीक है, इसको आपने हमेशा ख्याल रखना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक सेकेंड, ओके, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अब इसको अपन वापस एक बार देख लेते हैं। क्या चीज़ है बच्चे कि यहाँ पे जो कैपिटल का आपका बैलेंस रहता है वो कैपिटल अकाउंट में लिखो, जो रिजर्व रहता है प्रॉफिट एंड शेयरिंग रेशियो में बांट दो, रिवैल्यूएशन है तो रिवैल्यूएशन अकाउंट बना, रिवैल्यूएशन का जो भी प्रॉफिट और लॉस आता है किसको दो, old partners old ratio. Goodwill का वैल्यूएशन जो होता है वो अलग अलग उसकी अकाउंट अलग अलग मेथड है, average profit method, super profit method, capitalisation. Accounting को चार तरीके से बताया कि प्राइवेटली सेटल करो या फर्म में कैश लाए या gaining partners account debit sacrificing या रेस करके छोड़ दो, जैसा क्वेश्चन में बोले। जेएलपी में आपको देखना पड़ेगा कि वो क्वेश्चन में बताएगा कि वो पीएनएल में डेबिट करता था कि एसेट में डेबिट करता था जब प्रीमियम पे करता था। अगर वो प्रीमियम जीएल प्रीमियम जो है आपका वो पीएल में डेबिट करता था तो फिर आप जब क्लेम उसका आप प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे, डेथ के केस में आप कैसे कैलकुलेट करते, क्लेम माइनस बुक वैल्यू, तो क्लेम मिलता बुक वैल्यू तो जीरो रहेंगी क्योंकि आपने पीएल में डेबिट करे तो प्रॉफिट बांटते हो।
अगर रिवैल्यू कर रहे तो रिवैल्यू माइनस बुक वैल्यू तो जीरो है क्योंकि आपने प्रीमियम को पीएनएल में डेबिट करे तो वो आपका प्रॉफिट बांटोगे। अगर आपने एसेट में डेबिट करे बेटा प्रीमियम को, तो एसेट को जब प्रीमियम को एसेट में अगर किस वैल्यू पे करते, सरेंडर वैल्यू पे, तो अगर कोई पार्टनर की डेथ हो गई है किस केस में और आपने एसेट अकाउंट को डेबिट करे तो क्लेम अमाउंट माइनस उसकी बुक वैल्यू सरेंडर वैल्यू पे रिकॉर्ड रिकॉर्ड है, तो डिफरेंस विल बी प्रॉफिट और लॉस। और दूसरी चीज़ होती है आपका कि आपने उसको एसेट को डेबिट करे सरेंडर वैल्यू पे और रीवैल्यू करे तो रीवैल्यू सरेंडर वैल्यू पे होता है, रिकॉर्ड भी सरेंडर वैल्यू पे, तो प्रॉफिट कुछ भी उसमें नहीं आएगा। अब यहाँ पे रिजर्व जो होते हैं तो मैंने बताया रिजर्व को ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में बांट दो। Profit till the date of change जो होता है, profit till the date of change मतलब फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत से लेके जो भी जहाँ पे भी कोई पार्टनर की डेथ हो रही है, ओके, तो वहाँ तक जो प्रॉफिट होता है उसके एंट्री पास करते, प्रॉफिट होता है और उसमें से जो रिटायरिंग पार्टनर है, जो पार्टनर की डेथ हुई उसके शेयर पे एंट्री पास करते, profit and loss adjustment account debit outgoing partner capital account. इतना अपने को करना रहता है बेटे। रिवैल्यूएशन में आपको पता है एसेट्स के डेबिट बैलेंस होता है, जब वो इंक्रीज होता है तो डेबिट करो एसेट टू रिवैल्यूएशन, जब वो डिक्रीज होता है तो क्रेडिट करो रिवैल्यूएशन टू एसेट। लाइबिलिटी के क्रेडिट बैलेंस होता है इंक्रीज तो क्रेडिट करो तो रिवैल्यूएशन टू लाइबिलिटी, और फिर डिक्रीज होता है तो liability account debit to revaluation account, वैसी एंट्री आप पास करेंगे। ओके, सो ये हमारा डिस्कशन किस है, सारे डिस्कशन जो पार्टनरशिप से होता है वो हम लोगों ने डिस्कस करें। अब इसके बाद बेटा अपन यहाँ पर आते उसके प्रीवियस एग्जामिनेशन क्वेश्चंस पे। ओके, जून 22 अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया आपका, X Y and Z are partners sharing profit and losses in the ratio of one is to two is to three. तो तीन पार्टनर थे एक्स वाई और जेड और उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना था, one is to two is to three. Their balance sheet as on thirty first March twenty twenty one was as follows. अब उनकी बैलेंस शीट यहाँ पे दी हुई है पार्टनरशिप फर्म की, capital X Y Z one lakh seventy five two fifty, Z four lakh, general reserve three lakh, trade creditors two lakh fifty, asset side building two lakh fifty, machinery three thirty seven five hundred, debtors three twenty five three lakh twenty five thousand, stock four lakh, bank sixty two thousand five hundred. Now Z retired from the business. अब कौन रिटायर हुआ, जेड रिटायर हुआ। तो देखो यहाँ पे <coughs> सारी चीजें वैसी ही रहेंगी, बस रिटायरमेंट में अपने को क्या पैसा उसको देना रहेगा, एडमिशन में लेते तो, मगर बाकी जो एडजस्टमेंट है वैसे ही करना है जैसे आपको मैंने सिखाया अभी। अब देखो यहाँ पे जेड रिटायर। अब सबसे पहले स्टेप बेटा मैंने आपको क्या पूछा क्या उसने भाई, ये देखो पहले मैं आता हूँ पॉइंट्स पे, prepare revaluation account, bank account and partners capital account after giving effect to the Z return, also show the valuation of goodwill and pass journal entry for adjustment of goodwill भी बोला, ठीक है। तो उसमें से हम लोग यहाँ पे बैलेंस शीट नहीं पूछा है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेप बेटा मैंने आपको क्या सिखाया था कि पार्टनर के जो कैपिटल अकाउंट है, ये जो पार्टनर्स के जो आपके कैपिटल अकाउंट है, इसके बैलेंस की जो कैपिटल के बैलेंस है, कैपिटल अकाउंट में जाकर आप लिखेंगे। जस्ट वन मिनट, बैटरी लो है, just give me one minute.
ओके, अभी आपका कौन सा अटेम्प्ट है? जून 22, एक सेकेंड ना, ओके ठीक है, कहाँ गया, एक सेकेंड वो क्वेश्चन में देख लूँ, ये क्या हुआ, हम्म, ये रहा। अब ध्यान से बेटा, अब देखो इससे सबसे पहले मैंने आपको क्या सिखाया था कि जो कैपिटल के बैलेंस को कैपिटल में, अ, कैपिटल अकाउंट में लेके चले जाओ। से one lakh seventy five thousand, two lakh fifty और ये फोर लाख। सो यहाँ पे देखेंगे आप ये कैपिटल अकाउंट है, कैपिटल अकाउंट के ये one lakh seventy five, two lakh fifty and four lakhs. उसके बाद ये जो जनरल रिजर्व है तो इसको बताया था ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो, तो old ratio one is to two is to three, तो इसको बांटो one is to two is to three में, तो ये फिफ्टी थाउजेंड, वन लाख और ये वन लाख फिफ्टी। तो जनरल रिजर्व को one is to two is to three में तीन लाख को उन्होंने बांट दी। फिर उसके बाद यहाँ पे जैसे ट्रेड अपन रिवैल्यूएशन कर रहे हैं तो इसको ये एसेट लाइबिलिटी को मैंने आपको बताया था कि बैलेंस शीट में इनर कॉलम में लिखना, फिर वैल्यूएशन के बाद उसका आउटर कॉलम पे करते, लेकिन उसने बैलेंस शीट पूछा ही नहीं तो अपने को करने की जरूरत नहीं, लेकिन उसने बैंक अकाउंट पूछा है तो बैंक अकाउंट का बैलेंस है सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड, तो यहाँ बैंक अकाउंट का बैलेंस सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब एक एक पॉइंट यहाँ पे पढ़ेंगे। Building is to be appreciated by twenty five percent. What do you mean by appreciated by बढ़ाना। तो बिल्डिंग यहाँ पे कितने से लिखी आपकी टू लाख फिफ्टी से, तो टू लाख फिफ्टी का ट्वेंटी फाइव परसेंट वो होता है सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो what entry will pass, appreciate मतलब increase, increase in asset debit, so entry will be building account debit to revaluation account. तो अब बिल्डिंग अकाउंट अगर अपने को बैलेंस शीट बनाना बोलता तो इनर कॉलम में फिर मैं सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड ऐड करके टोटल फिगर फिर बाहर लिखता, लेकिन building account debit to revaluation account, revaluation account पूछा है ना, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट को आपने क्रेडिट करे सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये कैसे आया, ये आपका दो लाख पचास हजार का, दो लाख पचास हजार का कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट। दूसरा X and Y to bring in additional capital of rupees five lakh each, दो पार्टनर एडिशनल कैपिटल दोनों पांच पांच लाख आ रहे, so bank account debit ten lakh, दोनों का मिला के कह रहा हूँ, <coughs> to X capital five lakh to Y capital five lakh. तो आपने बैंक अकाउंट भी पूछा है उसने, सो बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे पांच लाख पांच लाख, कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, तो ये कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करें एक्स के कॉलम में पांच लाख और वाई के कॉलम में पांच लाख। उसके बाद वो कहता है अपने से machinery to be depreciated by ten percent, दस परसेंट से मशीनरी को डेप्रिशिएट करो। तो मशीनरी यहाँ पे क्वेश्चन में आप देखोगे वो है three lakh thirty seven thousand five hundred, तो three lakh thirty seven thousand five hundred का टेन परसेंट वो आया थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड से डेप्रिशिएट करो। क्या एंट्री पास करेंगे, decrease in asset credit, so entry will be revaluation account debit to revaluation account debit to machinery account, decrease in asset credit. तो रिवैल्यूएशन के आप देखोगे डेबिट साइड में उन्होंने यहाँ पे लिखे होंगे थर्टी थ्री सेवन फिफ्टी Thirty three thousand seven fifty. Okay, <coughs> उसके बाद कहता है सिंपल क्वेश्चन है तो बहुत, stock is revalued at rupees three lakh seventy two two fifty. अब देखो बेटा वर्डिंग से समझना, revalued at and depreciate by और एप्रिशिएट बाय, ये बाय में और ये रिवैल्यूड एट में फर्क होता है। एट का मतलब उतने पे वैल्यू करो, बाय मतलब अप्रिशिएट डेप्रिशिएट बोले, बाय मतलब उतने से बढ़ाओ, उतने से बढ़ाओ कम करो, जो भी बोला उतने से होता है बाय का मतलब। एट मतलब उतने पे, समझ रहे, हिंदी पढ़ा रहा हूँ अभी तुमको। बाय मतलब उतने से और एट मतलब उतने पे, तो ये एट बोला मतलब इतने पे वैल्यूएशन करना है इसका स्टॉक का। लेकिन आप स्टॉक देखते हो यहाँ पे, स्टॉक आपको किस अमाउंट से नजर आता है यहाँ पे चार लाख, वो वैल्यू करने बोल रहे हैं थ्री सेवेंटी टू टू फिफ्टी, तो यहाँ पे कम हो रहा है ना, हमको कम वैल्यू करने बोला है, कितने पे बोल रहे हैं थ्री सेवेंटी टू टू फिफ्टी पे, और वहां पे स्टॉक कितने का है चार लाख का, तो चार लाख minus three seventy two two fifty, तो हमको सत्ताईस हजार सात सौ पचास से कम बोल रहा है, तो decrease in asset credit, so entry will revaluation account debit to stock account, देखो सत्ताईस हजार सात सौ पचास, साथ साथ में आप, आप भी करते जाओ। उसके बाद provision for doubtful डेप्ट to be created at four percent, तो प्रोविजन बनाना है, तो एंट्री पास करते profit and loss account debit to provision for doubtful डेप्ट अकाउंट, लेकिन यहाँ पे रिवैल्यूएशन अकाउंट में तो उसको डेबिट करेंगे फोर परसेंट। तो डेटर्स आपको कितने का आपका डेटर्स है यहाँ पे, ये आ गया तीन लाख पच्चीस हजार का, सो तीन लाख पच्चीस हजार का, तीन लाख पच्चीस हजार रुपए का कितने परसेंट, फोर परसेंट, तो होता है तेरह हजार रुपए। तो यहाँ पे देखो तेरह हजार से रिवैल्यूएशन को डेबिट किया होगा उसने, ये देखो तेरह हजार रुपए से, ओके। उसके बाद वो सेकंड कहता है, फिर उसके बाद गुडविल का यहाँ पे आया, उसने गुडविल का आपको पूछा भी है क्वेश्चन में कि उसकी वर्किंग करो, उसकी एंट्री भी पूछा, पास करे, वेरी सिंपल। वो यहाँ पे कहता है goodwill was to be valued at three years purchase of average profit for the past three years. कब कौन से टाइम का, जून ट्वेंटी टू का है, कितना इजी क्वेश्चन है। The profit of the past three years were rupees two lakh seventy five, two lakh fifty and one lakh ninety five thousand respectively. तो तीन साल का एवरेज प्रॉफिट लेंगे, उसका नंबर ऑफ ईयर्स परचेज उसने, अच्छा यहाँ पे बोला कि goodwill was not to be raise, not to be raise in the books मतलब बेटा gaining partners, gaining partners capital account debit to sacrificing partner, ठीक है। तो अब यहाँ पे नंबर ऑफ ईयर्स परचेज कहीं नहीं दिया उसने, एक सेकेंड, हाँ ये दिया ना, past three years, three years purchase, तीन साल का प्रॉफिट भी है, three years number of years भी थ्री इयर्स ही का है। तो गुडविल आप पहले कैलकुलेट तीन साल का एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे आप, तो ये आपको पहले साल का प्रॉफिट दिया टू लाख सेवेंटी फाइव, दूसरे साल का टू लाख फिफ्टी, तीसरे साल का वन लाख नाइन्टी फाइव, तो टोटल हुआ आपका सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ये सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड कितना, तीन, तीन साल का, तो डिवाइडेड बाय थ्री, तो एवरेज प्रॉफिट आया। ये जो two lakh forty thousand multiply by three, this number of year, तो दो अलग है। ये जो तीन है बेटा, ये नंबर ऑफ ईयर्स था, टोटल ईयर रहते ना आपके, टोटल ईयर्स जो थे, और ये जो तीन है नंबर ऑफ ईयर्स परचेज है, नंबर ऑफ ईयर्स परचेज है, ठीक है। तो ये आपका गुडविल का अमाउंट आ गया बेटा। अब गुडविल का अमाउंट आपका जो रिटायरिंग पार्टनर है जेड, उसका प्रॉफिट शेयरिंग थ्री था, three one is to two is to three मतलब थ्री बाय सिक्स था उसका। तो इन्होंने यहाँ पे कैलकुलेट करे तो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। मगर मैं इसको एक टेबल बना के भी, ये जो अमाउंट है ना इससे कंफ्यूज मत होना, मैं आपको टेबल बना के बताऊँ एक मिनट में हो जाएगा। टेबल सबसे अच्छा होता है, एक्स वाई जेड, कोई कंफ्यूजन ही नहीं। तो यहाँ पे credit old partner old ratio, तो ओल्ड रेशियो तो one is to two is to three, तो one is to two is to three, तो वो गुडविल कितना है, टोटल गुडविल कितना है आपका सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है। तो ये seven lakh twenty thousand, seven lakh twenty thousand, seven lakh twenty thousand divide by six multiply by one, तो ये आया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये आया आपका टू लाख फोर्टी थाउजेंड और ये आया आपका थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। टोटल अमाउंट से करते उसके बाद debit all partner all, debit all partner in new ratio. अब जेड चले जा रहा है बेटा, आपका जेड रिटायर हो रहा है, तो बचे कौन से दो पार्टनर, उनका ratio one is to two है बेटा, वन इज टू टू। अब इस सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को वन इज टू टू में अगर मैं बांटू तो ये आता है दो लाख चालीस हजार और ये आता है इसका multiply by two four lakh eighty thousand, four lakh eighty thousand. तो यहाँ पर अगर अपन एक्स को बोले तो देना इसका रेशियो, अब इसको होता है वन लाख ट्वेंटी, लेकिन आगे इसको मिल रहा है टू लाख फोर्टी मिल रहा है इसको, तो इसने यहाँ पे गेन हो रहा है, कितने से गेन कर रहा है, ये गेन हो रहा है इसका वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड से डिफरेंस। वाई को बोले तो अभी टू फोर्टी, लेकिन इसको आगे फोर एट्टी मिल रहा है, तो ये टू लाख फोर्टी थाउजेंड का क्या हो रहा है, इसका गेन हो रहा है, ये भी गेन ये भी गेन। लेकिन जेड बोलता है कि उसको अभी मिल रहा है थ्री लाख सिक्सटी, आगे उसको कुछ भी नहीं, तो वो सेक्रीफाइस कर रहा है, वो सेक्रीफाइस कर रहा है। ओके, तो gaining partners capital account debit, तो देखो यहाँ पे gaining partners capital account debit X one twenty one twenty, Y two forty two forty, to sacrificing partner Z sacrificing three sixty, तो एंट्री भी पास हो गए, ठीक है। आप ये टेबल बना के भी कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे गेनिंग पार्टनर्स टू ये आपने कर ली सेक्रीफाइसिंग, इसके एंट्री, अच्छा गुडविल की इफेक्ट देना पड़ेगा, X capital account debit one lakh twenty, Y capital two lakh forty. तो आपने देखो एक्स के कैपिटल अकाउंट का डेबिट करे वन लाख ट्वेंटी, वाई के two lakh forty against Z. अब जेड को आप क्रेडिट करेंगे तो जेड को क्रेडिट करेंगे against X and Y total three sixty, one twenty plus two, one twenty plus two forty that is three sixty. Okay, अब ये पॉइंट भी हो गया बच्चे, यहाँ पे हो गया बैलेंस इमीडिएट। अरे इतना इजी क्वेश्चन कैसे आ सकता है। अब उसके बाद ये आपका लॉस आया इस केस में, तो लॉस को आपने कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, रिवैल्यूएशन का आपको सिखाया था बेटे। सबसे पहले जेड जा रहा है तो उसका बैलेंस देखो नाइन लाख फोर थाउजेंड, उसका आप पेमेंट करोगे नाइन लाख फोर थाउजेंड, तो Z capital account debit to bank account. इनके जो बैलेंस आया ये ये कैपिटल अकाउंट में चले जाते, हाँ सॉरी ये कैपिटल अकाउंट के जो बैलेंस है बैलेंस शीट में चले जाते, और ये जो बैलेंस आया ये भी बैलेंस शीट में, लेकिन बैलेंस शीट पूछा नहीं है। इतना सिंपल क्वेश्चन, ठीक है।
उसके बाद आपको फिर उसने <coughs> एक और क्वेश्चन जो है और पूछा, एक और इस अटेम्प्ट में एक और question, Mister X give the following particular in respect of business carried on by him. Capital invested in the business 9 lakh रुपए, मार्केट रेट ऑफ रिटर्न है 8% और रे, रेट ऑफ रिस्क रिटर्न, अच्छा उसका मार्केट रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट पे 8% और रिस्क का रिटर्न है 3%, तो टोटल हो गया आपका 11% रिटर्न बेटा। Remuneration per annum from alternative employment of proprietor if he has, if he was not engaged in business. <coughs> फिर हमसे कहता है the business earn profit of rupees two lakh forty thousand, two lakh sixteen thousand, three lakh in the year 2018, 19 and 19 and 21। कैसे दिया उसने, एक मिनट रुकना, ऐसे ही लिखा था तो 20 नहीं दिया उसने। अच्छा अच्छा 20 में लॉस है उसने ऐसा लिखा है, ठीक है। <coughs> मैं वही कहूँ किसने, ओके। अब देखेंगे बच्चों, तो यहाँ पे उसने कहा कि उसको प्रॉफिट हुआ, आ, 3 साल 2018, 19 और 21, और एक साल में लॉस बोला उसने। मैं बोला 20 कहाँ गायब हो गया, respectively, but made a loss of rupees 36,000 in the year 2020। अब वो कहता है कि compute the value of goodwill on the basis of 6 years purchase of super profit of the business calculated on the basis of average profit of the last 4 year, ठीक है। लेकिन आपको नंबर ऑफ ईयर्स परचेज 6 साल है और आपका लास्ट 4 ईयर का उसने परफॉर्मेंस को बेस माना है, मगर आपको उसने सुपर प्रॉफिट से बोला। तो पहले average profit minus normal profit is super profit. तो यहाँ पे पहले एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे। तो 2018 में देखो आपको प्रॉफिट था 2,40,000 का क्वेश्चन में दिया है, 2019 में था आपको 2,16,000 का, और 2000 ये लॉस यहाँ नीचे लिखा है, ये लॉस था आपका 2020 में और 2021 में प्रॉफिट था आपका। तो टोटल आपका ये नेट इफेक्ट ये कि 7,20,000, ये 4 साल का। तो एवरेज लू 7,20,000 डिवाइड बाय 4 तो आता है 1,80,000। अब मेरे को एवरेज प्रॉफिट निकालना है जो एक्सपेक्ट मैं फ्यूचर में करा। तो उसने कहा यहाँ पे एक सेंटेंस उसने ऐड किया बेटा कि remuneration, remuneration per annum from alternative employment of proprietor if he was not engage in business. अगर वो बिजनेस में एंगेज नहीं होता तो ऑल्टरनेटिव उसको कितना रेम्यूनरेशन ये मिलता था। तो आगे चल के जैसे उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी है तो हमें माने कि आगे चल के उसको रेम्यूनरेशन प्रोप्राइटर को देंगे, तो वो रेम्यूनरेशन देंगे तो उसका प्रॉफिट और क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो रेम्यूनरेशन आप पार्टनर को दे रहे हो, पार्टनर नहीं सॉरी प्रोप्राइटर उसको दे रहे हो, तो वो कितने का 36,000 का, तो 36,000 का रेम्यूनरेशन दी तो प्रॉफिट और कम हो जाएगा। तो ये आ गया आपका एवरेज प्रॉफिट और ये नॉर्मल प्रॉफिट 11% हो रहा है, 8 प्लस 3%, कैपिटल एम्प्लॉयड 9 लाख, तो 9 लाख का 11% 99,000। So average profit minus normal profit is super profit, तो that's come 45,000 and number of years purchase is 6 year, तो 45,000 मल्टीप्लाई बाय 6 दैट्स कम 2,70,000। तो गुडविल का अमाउंट है आपका 2,70,000। बड़े इजी क्वेश्चन आए थे जून 22 में। अब आते हैं हम लोग दिसंबर 21 में, एक सेकेंड रुकेंगे, दिसंबर 21 हम्म, ठीक है। अब दिसंबर 21 इसमें क्वेश्चन पहले देख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमसे कहता है बेटा कि A B and C, A B and C are partners in a firm. On the 1st April 2019, their fixed capital stood at rupees 50,000, 25,000 and rupees 25,000 respectively. तो तीन पार्टनर थे ए बी और सी, उनका फिक्स कैपिटल अपने को क्वेश्चन में दे रखा है 50,000, 25,000 और 25,000। As per the provision of partnership deed, C was entitled for a salary of rupees है rupees 5,000 per annum. <coughs> All the <coughs> partners were entitled to interest on capital at 5% per annum. Profit and loss were to be shared in the ratio of capital of the partner. Net profit for the year ended 31st March 2020 of rupees 33,000 and 31st March 2021 of rupees 45,000 was divided equally without providing for the above adjustment. You are required to pass an adjustment journal entry to rectify the above error. अभी देखो हुआ क्या है बेटा, पहली चीज इसने यहाँ पे हमसे कहा, क्या चीज इसने अपने से कहा क्वेश्चन में, उसने अपने से कहा यहाँ पे कि उनको प्रॉफिट और लॉस कैसे बांटना था, रेशियो कैपिटल का जो रेशियो था उसमें बांटना था। तो इनका कैपिटल यहाँ पे 50 25 25, मतलब two is to one is to one में उनको प्रॉफिट बांटना था, लेकिन उन लोगों ने यहाँ पे <coughs> उसको इक्वली बांट दी, उसको इक्वली बांट दी, ये गलती करे। दूसरी चीज उसने बोला था कि आपको यह प्रॉफिट और losses were to be shared in the ratio of capital, ratio of the capital of the, uh, partner. Net profit for the year ended 31st March 2020 33 30 21 में 45 was divided equally without providing the above adjustment. Without providing the above adjustment का मतलब होता है कि ये जो एडजस्टमेंट ऊपर आपको दिए हुए कि सी को सैलरी देना है 5,000 रुपये और सारे पार्टनर्स को कैप, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है 5%, उसके बाद जो प्रॉफिट आता उस पर उनको कैपिटल रेशियो में बांटना था। तो उसने तो सी को सैलरी बताया नहीं बुक्स ऑफ अकाउंट में और पार्टनर्स का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में नहीं बताया, और उसके बिना ही जो प्रॉफिट है और वो भी जैसा बोला था कैपिटल रेशियो में बांटो वैसा नहीं बांटा, उसने इक्वली बांट दिया। तो उसको रेक्टिफाई करने को कह रहा है। सो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे, जस्ट वन मिनट, ओके <coughs> देखो यार अब क्या हो रहा है कि amount already credited, amount already credited का यहाँ पे ये जो फर्स्ट वाला पॉइंट है आपसे ये किए क्या किए, क्या किए, और सेकेंड वाला पॉइंट कह रहा है आपको क्या करना था, क्या किए, क्या करना था, ये है। अब इसको समझ किए क्या अपन ने बेटा कि जो प्रॉफिट आपको यहाँ पे क्वेश्चन में जो दिए 33,000 प्लस 45, सो 33 thousand plus forty five thousand, वो आ रहा है आपका सेवेंटी एट। ये टोटल जो है ना थर्टी थ्री प्लस वो जितना भी दिया, थर्टी थ्री प्लस कितना दिया भाई, forty five, so this is thirty three plus forty five that's come seventy eight thousand. तो उन्होंने करे क्या, इसको इक्वली बांट दी तीन पार्टनर को, तो इसको डिवाइडेड बाय थ्री करूँ तो छब्बीस हज़ार छब्बीस हज़ार छब्बीस हज़ार ऐसा कर दिए। करना कुछ और था उनको, पहले तो यहाँ पे उसको सी को सैलरी देना था पाँच हज़ार रुपये पर एनम, तो दो साल का बेटा यहाँ पे दो साल, यहाँ पे ये प्रॉफिट कितने साल का दिया, दो साल की बात चल रही है ना, उन दो साल का यहाँ पे ये मार्च बीस और मार्च इक्कीस, तो दो साल की सैलरी उनकी होना था, उसकी होना था पाँच पाँच दस हज़ार। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की अगर बात करूँ तो वो है पाँच परसेंट, तो पचास हज़ार का पाँच परसेंट होता है दो हज़ार पाँच सौ, तो दो हज़ार पाँच सौ एक साल का बेटा, तो दो साल का कितना पाँच हज़ार। उसी तरह पच्चीस हज़ार का पाँच परसेंट होता है एक हज़ार दो सौ पचास एक साल का, तो दो साल का दो हज़ार पाँच सौ, और वैसी तरह दो साल का दो हज़ार पाँच सौ। ये उनको पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और ये उन्होंने सी सैलरी इनको दिए, तो उसके बाद ये प्रॉफिट सेवेंटी एट नहीं आता था, ये फिफ्टी एट आता। कैसे बेटा, सेवेंटी एट थाउजेंड था प्रॉफिट, ये दो एडजस्टमेंट के पहले, उसमें से मैंने सैलरी दो साल की मैंने दस हज़ार हटाया और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पाँच ढाई ढाई दस हज़ार का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हटाया, तो ये प्रॉफिट इसके एडजस्टमेंट के बाद फिफ्टी एट ही बचता था, इसीलिए फिफ्टी एट थाउजेंड वहाँ पे लिखा है। और ये फिफ्टी एट थाउजेंड का इनको कैपिटल रेशियो में बांटना था, जो कि capital ratio two is to one is to one है ना, पचास हज़ार पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार two is to one is to one है। तो आपने फिफ्टी एट थाउजेंड को two is to one is to one में बांटे तो twenty nine thousand, fourteen thousand five hundred, fourteen thousand five hundred. तो इस तरीके से उनके कैपिटल को क्रेडिट करना था और इस तरीके से क्रेडिट हो गया। तो मैंने कहा कि छब्बीस हज़ार से क्रेडिट हो गया, करना कितना था थर्टी फोर थाउजेंड से, छब्बीस से हमने उसको क्रेडिट करे, करना कितना था थर्टी फोर से, तो आठ से और क्रेडिट करना पड़ेगा। तो देखो एस करंट अकाउंट आठ से क्रेडिट करा, यहाँ पे कर दिए आपने छब्बीस हज़ार से क्रेडिट करे, करना था सत्रह हज़ार से, तो यहाँ पे ज़्यादा क्रेडिट कर दिए, तो नौ हज़ार से इसको डेबिट करना पड़ेगा, कैंसिल। मोर क्रेडिटेड रेक्टिफिकेशन याद है ना बेटा आपको, मोर क्रेडिटेड तो क्या करना पड़ेगा उसको डेबिट। अब उसके बाद बेटा यहाँ पे आपने यहाँ पे ये छब्बीस हज़ार रुपये से क्रेडिट करना करे, आपने करना चाहिए था सत्ताईस से, तो आपने इसको ज़्यादा क्रेडिट कर दिए, तो इसको भी अपने को ज़्यादा, एक मिनट सॉरी, छब्बीस हज़ार से क्रेडिट आपने यहाँ पे ये जो था आपका छब्बीस हज़ार रुपये पहले बी पे, छब्बीस हज़ार से क्रेडिट करे, करना कितना था बेटा सत्रह से, तो आपने ज़्यादा क्रेडिट कर दिया नौ से, तो कैंसिल करें डेबिट करें। यहाँ सत्रह छब्बीस से क्रेडिट करे, करना था क्रेडिट सत्ताईस से, तो आपने लेस क्रेडिटेड करना था सत्ताईस करे छब्बीस, लेस क्रेडिटेड बेटा, तो यहाँ पर आप उसको क्रेडिट करना पड़ेगा उसको एक हज़ार रुपये से। तो रेक्टिफाइड एंट्री आपने पास कर ली। कितना इजी क्वेश्चन था, ओके वेरी सिंपल। तो आपने एंट्री पास करी बीस current account debit nine thousand to A's current account eight eight thousand to C's current account one thousand. Okay, उसके बाद यहाँ पे एक और क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में आया, वन मिनट, ओके, ध्यान से अब देखो क्वेश्चन आपसे क्या कह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, ओके, वो आपसे कहता है कि A and B are partners sharing profit and losses in the proportion of three by four and one by four, मतलब three is to one. As at thirty first March twenty twenty one, following is the balances of A and B. अभी बैलेंस शीट दी बेटा यहाँ पे अपने को, लेकिन पूछा क्या पहले वो देख लो। रिवैल्यूएशन अकाउंट पार्टनर्स कैपिटल, वही उसने क्या बैलेंस शीट पूछ ही नहीं रहा है, पूछ भी ले तो ठीक है, कोई बात नहीं बेटा। अब यहाँ पे आपको जैसे मैंने सिखाया कि पार्टनर्स के कैपिटल को पहले कैपिटल अकाउंट में लिखो two lakh eighty five thousand and one lakh fifty five. तो आपने यहाँ पे बेटा कैपिटल अकाउंट में लिखे two lakh eighty five thousand and one lakh fifty five thousand. उसके बाद आपका क्रेडिटर बैलेंस शीट में जाता पूछा नहीं, रिजर्व को बांटेंगे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में थ्री इज टू वन है, तो थ्री इज टू वन में रिजर्व जो आपका टोटल है कितना सिक्सटी थाउजेंड, आपको थ्री इज टू वन में फोर्टी फाइव थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड आपने उसको बांट दिए। उसके बाद बेटा वो क्वेश्चन मैं आपसे पूछता है, उसके बाद जो आपको उसने cash in hand cash at bank, ये मेरे कोई काम का नहीं क्योंकि बैलेंस शीट पूछा नहीं उसने, ठीक है, लेकिन यहाँ पे रीवैल्यू करेंगे अपन, रीवैल्यूएशन अकाउंट पूछा उसने। फिर आगे कहता है अपन से they agree to take C into partnership on first April twenty twenty one on the following terms. देखो पार्टनर आए जाए डेथ हो अपने को कोई परवाह नहीं, ठीक है, वो जो ऐसा कैलकुलेशन गुडविल ये सब का सिखा बस वैसा करो, आपको बराबर सही ट्रीटमेंट आप देते जाओगे, ठीक है। तो मैं इसलिए बोलता हूँ अलग चैप्टर है नहीं, एक ही चैप्टर है, थोड़ा सा फर्क है बस उसमें। ओके, अब देखेंगे यहाँ पे goodwill is to be valued at rupees two lakh. C is unable to bring cash for his share of goodwill, so it was decided that due credit for goodwill be given to A and B for their sacrifice in favor of C through their current account. What does it mean? वही वाला पार्ट, पार्ट कि जिसमें वो जो पार्ट इनकमिंग पार्टनर पैसा नहीं ला पा रहा, तो हमने, मैंने जो आपको बताया था हम लोग को अकाउंटिंग आती है, तो अपन ने क्या बोले, वो gaining partners capital account debit sacrificing table बनाओ, खत्म बात है यहाँ पे, ठीक है। अब ध्यान से बेटा, यहाँ पे गुडविल आपको ऑलरेडी अमाउंट दे रखी दो लाख रुपए की, तो अपन इसका कैलकुलेशन पहले कर लेते हैं। अब देखो एक और चीज़ यहाँ पे आपका <clears throat> गुडविल का कैलकुलेशन आपने यहाँ पे कर रखे हो, ये गुडविल का कैलकुलेशन करें तो आपको जैसे मैं टेबल से अगर मैं आपको बताऊँ तो टेबल से ना आसानी से हो जाता है बेटा, टेबल से आपका आसानी से हो जाता है। तो इन्होंने इतना गेनिंग सेक्रीफाइसिंग सब कैलकुलेट करे, मैं लिखता हूँ यहाँ पे ए बी और सी। तो मैं कहता हूँ credit old partner old ratio, तो old partner A B C तीनों पार्टनर थे, सॉरी ए और बी, सी नया पार्टनर, सॉरी ए और बी, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो थ्री टू फोर, तो ये टोटल है बच्चे, ये है दो लाख रुपए। तो थ्री टू वन में बांटो, थ्री टू वन, तो दो लाख डिवाइड बाई चार, ये आ गया आपका एक लाख पचास हजार, ये आ गया आपका पचास हजार। सी भैया थे ही नहीं यहाँ पे। अब डेबिट ऑल पार्टनर, अब सी भैया आ गया, तो new profit sharing ratio question में दिया हुआ है बेटा, यहाँ पे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो देखो, C pays rupees one lakh forty as his capital for one by fifth of his future profit. अब उसका शेयर वन बाय फिफ्थ है, new profit sharing ratio directly नहीं दिया, लेकिन वो निकल जाएगा, मैं बता दूं कितना आएगा, ये वो आएगा that will be three two Three is to one is to one, ये new profit sharing rate three is to one पहले था, ये वन बाय फाइव के लिए तो three is to one is to one होगा। आप देखो कैलकुलेट करके भी बता देता हूँ उसको, ध्यान से आप सुनो बेटा, ये कैसे आपने, ये आपको समझ में यहाँ पे उसने या तो फिर से कैलकुलेट किया इसको यहाँ पे, जस्ट गिव मी वन मिनट, उसने किया है लेकिन ठीक है आप इसको समझ लो। देखो क्या हुआ बेटा, यहाँ पे ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। अभी क्या हुआ यहाँ पे तीन पार्टनर थे आपके, उनका पहले शेयर कितना था वन, स्क्रीन पे देखो जल्दी, उसमें से वन बाई फाइव आके नया, नए का शेयर था वन बाई फाइव, तो रिमेनिंग का बचा four by four by five. ये किसका बचा, इसमें ए और बी का राइट्स है, तो ए का पुराना शेयर था थ्री बाई फोर, तो फोर बाई फाइव में थ्री बाई फोर ए का है, तो कितना आ जा रहा है बेटा, वो आ जा रहा है आपका ट्वेल्व बाई ट्वेंटी, तो ये ट्वेल्व बाई ट्वेंटी ए का। अब मैं बी की बात करता हूँ, <coughs> वही फोर बाई फाइव जो है, जो रिमेनिंग बचा है वन बाई फाइव सी का था, तो उसमें से इसका वन बाई फोर किसका है बेटा, बी का, तो वो कितना आता है आपका, वो आता है आपका फोर बाई ट्वेंटी, तो फोर बाई ट्वेंटी इसका, तो twelve by twenty I can say this, this is three by five, I can say this is one by five, तो ratio is three is to one is to one. समझ में आया कैसे कैलकुलेट करा, three is to one is to one, ठीक है, okay, three is to one is to one आपका रेशियो आ गया। तो यहाँ पर अपन ने सीधा ये टेबल बना दो, तो टेबल आपने बनाए तो three is to one is to one में इसको बांटो, तो एक लाख, सॉरी दो lakh divided by three is to one five, तो चालीस, three is to multiply by three, एक लाख बीस हज़ार ये आएगा इसका चालीस हज़ार, और इसका भी आएगा बच्चों चालीस हज़ार, इसका भी कितना आएगा चालीस हज़ार। तो ये आपने न्यू, ये पहले जो रेशियो था, ये रेशियो था थ्री इज टू वन, अब ये हो गया three is to one is to one. अब ए बोलेगा भाई मेरा तो नुकसान हो गया, मैंने बोला ए कैसे नुकसान हो रहा है, ए बोले कि मेरे को वन लाख फिफ्टी मिलना चाहिए, आगे वन लाख ट्वेंटी मिलेगा, तो इसका कितने का नुकसान हो गया यहाँ पे थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का। तो इसको, इसको एक पचास मिलना चाहिए, सेक्रीफाइस कर रहा है, सेक्रीफाइस कर रहा है यहाँ पे, और ये इसको पचास है और इसको अभी पचास आगे चालीस मिलेगा, तो ये दस से सेक्रीफाइस कर रहा है, और इसको अभी कुछ भी नहीं आगे चालीस, तो ये चालीस वहाँ पे इसको आप माइनस करोगे तो ये गेन आएगा बेटा, ये गेन आएगा, ये गेन कर रहा है, तो gaining partners capital account debit sacrificing, इतनी मेहनत, ये रेशियो वेशियो सब करने की जरूरत थी कि उसने कैलकुलेट किया वहाँ पे गेनिंग माइनस सेक्रीफाइसिंग। तो ये देखो ना, gaining partners capital account debit चालीस हज़ार, सेक्रीफाइसिंग ये आपका एस कैपिटल और ये बीस कैपिटल, ठीक है। एक और चीज़ उसने क्वेश्चन में क्या बोला, उसने इसका एडजस्टमेंट क्या बोला, थ्रू सीज करंट अकाउंट, तो उसने सी के करंट अकाउंट, तो सी का करंट अकाउंट, तो यहाँ पे सी का करंट अकाउंट क्रिएट हुआ बेटा चालीस हज़ार से, तो A's capital to B's capital, तो इसका इफेक्ट दिया होगा यहाँ पे कैपिटल अकाउंट। अब ध्यान से इसको अच्छे से समझना, तो इस A C's current account debit to A's capital, तो एस कैपिटल को आपने डेबिट करे थर्टी थाउजेंड और बीस कैपिटल को क्रेडिट करे आपने दस हज़ार। आप बोलेंगे सर डेबिट भी करो ना, आपने सी को करना पड़ेगा चालीस हज़ार से, वो इसीलिए नहीं करे कि सीज करंट अकाउंट में बोला, ये कौन सा अकाउंट है बेटा, कैपिटल है, तो सीज करंट अकाउंट में डेबिट हो, वहाँ नहीं बोलता तो यहाँ मैं चालीस से डेबिट करता था और फिर बैलेंस फोर्टी आता था, घबराना मत, ये वन फोर्टी आ गया, अरे वन फोर्टी आ गया, इसका क्रेडिट में डेबिट बैलेंस भी तो आएगा ना करंट का चालीस, उसको जो डेबिट करे, तो net effect will be one lakh only. Okay, so <clears throat> ये पॉइंट हुआ। अब उसके बाद अपने से क्वेश्चन में कहता है बेटा कि C pays rupees one lakh forty as his share. अब उसने एक लाख चालीस हज़ार रुपये पे किया। अब इसको समझो, ये एक लाख, अरे आजा भाई, एक लाख चालीस हज़ार रुपये उसने पे किया, कितने शेयर के लिए बेटा, कितने शेयर के लिए, वन बाय फाइव। तो ये इसको वन बाय फिर आप वो रेसिप्रोकल करके आप ये निकालते हो तो ये एक लाख चालीस हज़ार पाँच के लिए, तो टोटल कैपिटल फर्म का कितना हो गया बेटा, सात लाख रुपए। तो इसने पहले जो पैसा लाया तो ये एक लाख चालीस हज़ार पे किया, तो cash account debit to capital account, तो यहाँ पे देखो कैपिटल कैश और bank account debit to capital, एक लाख चालीस से यहाँ पे क्रेडिट किया। अब यहाँ पे टोटल कैपिटल फर्म का कितना, सात लाख, उससे रिलेटेड ना कोई पॉइंट इसने कहा, देखो यहाँ पे एफ पॉइंट पे मैं पहले कर लेता हूँ। Capital account for the partners be readjusted on the basis of their profit sharing arrangement and any excess और deficiencies to be transfer to their current account. अब देखो यहाँ पे ये सात लाख टोटल फर्म का, तो तीन पार्टनर है A B C, profit sharing three two one is to one, तो सात lakh divide by five multiply by three, ये आ रहा है चार लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय थ्री, ये आया आपका एक लाख चालीस हज़ार और ये आया आपका बच्चों एक लाख चालीस हज़ार। तो इतना कैपिटल उनका मेंटेन करना उसने बोला। तो ये देखो चार लाख बीस, एक लाख चालीस, एक लाख चालीस, जो भी कम ज़्यादा होगा बोले ए और बी का उसको करंट अकाउंट के थ्रू एडजस्ट कर लेंगे, वो कहता है, मतलब ठीक है भाई। मगर अभी रुको, रिवैल्यूएशन का बचा हुआ है पार्ट, वो कहता है stock and furniture to be depreciated by, मतलब उतने से, तो वह एसेट है स्टॉक और फर्नीचर, डेप्रिशिएट मतलब उतने से उसकी वैल्यू को क्या करना है बेटा, कम, decrease in asset credit. So revalue stock कितने से आपका स्टॉक है दो लाख, दो लाख का दस परसेंट बीस हज़ार, सो रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट बीस हज़ार to stock account, balance sheet तो पूछा नहीं उसने। उसके बाद फर्नीचर कितने से, फर्नीचर कहाँ गया आपका, ऑफिस फर्नीचर है दस हज़ार, तो दस हज़ार का आपका इसका दस परसेंट एक हज़ार, तो यहाँ पे revaluation account debit to furniture account, decrease in asset credit. उसके बाद वो कहते हैं provision five percent for doubtful debt to be created on debtors. तो डेटर्स कितना आपका एक लाख साठ हज़ार, उसका पाँच परसेंट आठ हज़ार, so revaluation account debit to provision, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट करें आपने आठ हज़ार से। उसके बाद कहते हैं land and building to be appreciated by twenty, उतने अप्रिशिएट मतलब बढ़ाना भी, तो अप्रिशिएट लैंड एंड बिल्डिंग यहाँ पे कितने की दो लाख पचास, दो लाख पचास का बीस परसेंट होगा आप लोग का पचास हज़ार, तो land and building account debit to revaluation, revaluation को आपने क्रिएट करे पचास। सो सिंपल, ट्वेंटी वन का बैलेंस है, ओल्ड पार्टनर को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में आपने बांट दिए fifteen seven fifty five two five zero, तो आपने यहाँ पे बांट दिए fifteen seven fifty five two five zero. अब उसने कहा कि ई ठीक है सी का तो वन फोर्टी वन फोर्टी हो गया, लेकिन यहाँ पे बी के कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड शॉर्ट जा रहा है और ए के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट साइड शॉर्ट जा रहा है। तो ये जो आपका शॉर्ट जा रहा है, उन्होंने बोला कि इसको करंट अकाउंट में ट्रांसफर करते हो, तो बी के कैपिटल अकाउंट से बी करंट अकाउंट में ट्रांसफर करे और यहाँ पे ए के कैपिटल से ए के करंट अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया उसको। सिंपल, ये था एग्जामिनेशन क्वेश्चन, कितना सिंपल, कुछ भी नहीं है बेटा। ये टेबल बनाया करो, टेबल, ये टेबल ना बहुत इंपॉर्टेंट है, फटफट आंसर आ जाएगा, गलती होने के चांसेस भी नहीं रहते उसमें।
प्लस माइनस आना चाहिए, उसमें गड़बड़ नहीं करना बस, ठीक है। एग्जाम में छोटी छोटी गलती से भी पाँच दस नंबर आप खो देते हो बच्चों, तो कैलकुलेशन इस सब पे बहुत ध्यान रखना आता है, लेकिन वो कैलकु-, बराबर कैलकुलेशन छोटे अमाउंट में एक जीरो का ज़्यादा लिख दिए कम लिख दिए तो पूरी गड़बड़ हो जाती है, तो उस चीज़ पे भी बहुत ध्यान रखेंगे आप। ओके, अब उसके बाद आते हैं हम लोग कौन सा अटेम्प्ट का क्वेश्चन हमारे जुलाई, नेक्स्ट है आपका जुलाई 21 का, ठीक है, जुलाई 21, जस्ट वन मिनट, ध्यान से बच्चों। ओके, सो कहते हैं state with reason whether the following statement are true और false. Business of partnership comes to an on death of a partner, गलत बात, पार्टनरशिप कोई पार्टनर की डेथ होने से वो कम्स टू एन एंड थोड़ी ना होती, रिमेनिंग पार्टनर उसको कंटिन्यू कर सकते हैं, तो therefore the answer is false. जब फॉल्स लिखते हो ना, सिर्फ फॉल्स लिखने से मार्क्स नहीं मिलते, उसको आपको बताना पड़ेगा कि क्यों फॉल्स, आपको बताना पड़ेगा कि डेथ ऑफ ए पार्टनर्स के ऐसा नहीं होता कि पार्टनरशिप फर्म आपके बंद हो जाते हैं, रिमेनिंग पार्टनर उसको जो रहते हैं उसको कंटिन्यू करते हैं, तो इसलिए इसका आंसर फॉल्स है। ओके, अब देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। ओके, ध्यान से बेटा, यहाँ पे ना दो अलग अलग क्वेश्चन है, बी जो है और यहाँ पे ना गलती से आया नहीं, ये सी ऐसा अलग है, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, सी यहाँ से नहीं, एक सेकेंड, कहाँ से है भाई, यस हाँ यहीं से, सॉरी ये सी एक और आ गया, तो अभी बी अपन कर रहे हैं। अब देखो जीएलपी पे, आपको जीएलपी पे डिस्कस किए थे, अब यहाँ पे और अच्छे से समझेगा। Rama Krishna and Raghu share profit and losses in the ratio five to three to two. They took out a joint life policy in 2017 for rupees 50,000, a premium of rupees 3,000 being paid annually on 10th of June. The surrender value of the policy on 31st December of various year was as follow. तो तीन साल की सरेंडर वैल्यू दिया उसने, चार साल की सॉरी। 2017 में कुछ भी सरेंडर शुरुआत में बोला अभी सरेंडर करूँगा तो कुछ पैसे नहीं देंगे। 2018 में 900, 2019 में 2000 और 2020 में 3600। अब यहाँ पे एक पार्टनर थे, आ, Rama retired on 15 of April 2021 and the policy was surrender. Policy क्या है? Surrender. You are required to, you are required to prepare joint life policy account from 2017 to, uh, joint life policy JLP account 2017 से 2021 तक, assuming the policy account is maintained at surrender value basis. मतलब वो कह रहा है कि आप जब उसके प्रीमियम पे करते हैं तो आप ये देखते हैं सरेंडर वैल्यू पे आप वो पॉलिसी अमाउंट को मेंटेन करें, मतलब एसेट अकाउंट को डेबिट करता था सरेंडर वैल्यू पे, ठीक है। अब सबसे पहले आप यहाँ पे <clears throat> देखेंगे कि यहाँ पर आपको कहता है कि प्रीमियम कितना पे कर रहे हैं बेटा, प्रीमियम आपकी ये, ये तो मैच्योरिटी अमाउंट है, पचास हज़ार is maturity amount, they took joint life policy for rupees, वो तो मैच्योरिटी, लेकिन प्रीमियम कितना पे कर तीन हज़ार बेटा। तो आपने 2017 में आप देखो सरेंडर वैल्यू कितनी, शून्य, जीरो। तो आपने देखो जीएलपी अकाउंट, तो आपने सबसे पहले एंट्री पास करे जीएलपी, यहाँ पे <clears throat> एक सेकेंड, हाँ इसलिए उसने पीएनएल में ट्रांसफर करा, सही है, ठीक है। अब ध्यान से, एक ही चीज़ है, ध्यान से सुनो। तो आपने जो तीन हजार रुपये करे ना बेटा, इसने पहले एंट्री पास किया GLP account debit to bank account. Confuse मत हो, आप बोलेंगे सर जीएलपी में कैसे डेबिट कर दिया, आपने तो सिखाया था सरेंडर वैल्यू पे वो जीएलपी को डेबिट करते, बच्चा वो पीएनएल में जाता है, तो उसने ये बैलेंस को पीएनएल में ही लेकर गया, बैलेंस कैरिड डाउन नहीं लिखा। तो एक ही बात है, जीएलपी टू बैंक किया और फिर जीएलपी के बैलेंस को पीएनएल में लेके तो पीएनएल टू जीएलपी किया, तो जीएलपी पहले <coughs> डेबिट फिर क्रेडिट, तो अल्टीमेटली पीएनएल में ही गया तीन हज़ार। <coughs> अब नेक्स्ट ईयर उसने फिर प्रीमियम पे किया तीन हज़ार रुपये, तो GLP account debit to bank, लेकिन इसमें से जो सरेंडर वैल्यू उसी पे मेंटेन करते, बचा हुआ पीएनएल में ट्रांसफर कर दे रहे, बात एक ही है बेटा। तो यहाँ पे देखो उसका कितने हजार रुपए यहाँ पे है, नौ, सॉरी स्क्रीन पे नहीं दिख रहा है, अरे आजा भाई, अरे ओके। सो यहाँ पे आप देखेंगे, अब यहाँ पे नेक्स्ट ईयर में देखो सरेंडर वैल्यू कितनी दी है, नौ सौ, तो मैंने तीन हजार में से नौ सौ का बैलेंस रखा बच्चों, और इक्कीस सौ को कहाँ चले गया, पीएनएल में। तो बात एक ही, पीएनएल अकाउंट डेबिट इक्कीस, तो आपका जीएलपी का आपने मेंटेन नौ सौ मेंटेन करे जीएलपी का और टू कैश अकाउंट। अभी यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस है, नेक्स्ट ईयर ये ओपनिंग होगा, फिर आपने तीन हज़ार रुपये पे करे तो GLP account debit to bank account, लेकिन नेक्स्ट ईयर सरेंडर वैल्यू कितनी बोले, दो हज़ार है, तो दो हज़ार पे इसको बैलेंस को मेंटेन करे तो ये जो बैलेंसिंग फिगर है नौ सौ, it is transfer to profit and sorry उन्नीस सौ पीएनएल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया उसको। तो ये नौ सौ और तीन हज़ार, तीन हज़ार नौ सौ था, लेकिन उसमें सरेंडर वैल्यू कितनी थी बेटा, दो हज़ार, तो उन्नीस सौ कहाँ चले गया, पीएनएल में। अब ये बैलेंस दो हज़ार यहाँ पर आ गया, फिर आपने पे करे तीन हज़ार, तो जीएलपी टू बैंक तीन हज़ार, लेकिन उसकी सरेंडर वैल्यू आपको वो क्या है तीन हज़ार छः सौ, तो यहाँ तीन हज़ार छः सौ से क्या करे बेटा, मेंटेन करे, तीन हज़ार छः सौ से क्या करे बच्चों, मेंटेन करे। अब ये बचा हुआ कहाँ चले गया, पीएनएल अकाउंट, सरेंडर वैल्यू पे मेंटेन हो रहा है। अब यहाँ पे तीन हज़ार छः सौ से आप यहाँ पर लेकर आए और फिर यहाँ पर उसको क्या कहते हैं, रामा रिटायर हुए तो द पॉलिसी वाज सरेंडर, तो उसको सरेंडर कर दिया तो पैसा आ गया, तो bank account debited to GLP account तीन हज़ार छः सौ। ओके, अब ये जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट आपका पीएनएल, ये पी सॉरी जो आप जीएलपी किस पे मेंटेन करें अपन, सरेंडर वैल्यू पे, किस पे मेंटेन करें बेटा, सरेंडर वैल्यू पे कर रहे हैं इसकी, ठीक है। और सरेंडर वैल्यू पे इसको मेंटेन करो, जो बैलेंस जो डिफरेंस जो भी आ रहा है that will transfer to PNL account, तो एसेट अकाउंट को डेबिट करता है वाला पॉइंट है। अब उसके बाद हमसे एक और यहाँ पे क्वेश्चन है सी, ए कौन से पेज नंबर पे है, एक सेकेंड मैं ढूंढ लूँ, ठीक है। ये अब ध्यान से अच्छे से इस क्वेश्चन को समझेंगे बेटा। आपसे वो कहता है कि it was decided under the partnership agreement between Ram, Laxman and Bharat that in the event of the death of a partner, the survivor would have to purchase his share in the firm on the following terms. Goodwill is to be valued at 3 years purchase of simple average profit of the last completed years. Okay, Goodwill का कैलकुलेशन आप चाहो तो पहले कर सकते हैं यहाँ पे, ये गुडविल का कैलकुलेशन, ये प्रॉफिट यहाँ पे दिया, पहले गुडविल का कैलकुलेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो चार साल का प्रॉफिट दिया आपको, ये चार साल का प्रॉफिट है, तो 2017 का seventy thousand, seventy thousand four hundred, two thousand eighteen का fifty six thousand three twenty, two thousand nineteen का forty eight thousand one sixty और टू ट्वेंटी ट्वेंटी का बेटा आपका सेवनटीन फोर जीरो एट। तो चार साल का प्रॉफिट, इसको डिवाइड बाय फोर करें तो एवरेज प्रॉफिट है। Goodwill number of year purchase तीन बोला तो इसको मल्टीप्लाई बाय थ्री करें तो आपका एवरेज प्रॉफिट आ गया बेटा, ठीक है। परचेज सॉरी गुडविल आ गया आपके, ये एवरेज प्रॉफिट ही था, इसको मल्टीप्लाई बाय थ्री करें तो ये आपका गुडविल आ गया। अब यहाँ पे जो पार्टनर की डेथ या रिटायर है उसका शेयर देखते हैं अपन आगे, पहले ये पढ़ते हैं। गुडविल तो निकाल लिया अमाउंट, उसको अपन बांटते, don't worry. So outstanding amount due to representative of a deceased partner shall be paid in four equal half year installment commencing six months after the death plus interest at five percent per annum on the outstanding dues. इसका मतलब क्या होता है, जो भी पार्टनर यहाँ पे आउटगोइंग पार्टनर, यहाँ पे जैसे क्वेश्चन में देखिए, यहाँ पे एग्जांपल क्वेश्चन में दिया बेटा कि Ram died on thirtieth of September, तो कोई एक पार्टनर यहाँ पे उनकी डेथ हुई, तो क्या कह रहा है हमसे क्वेश्चन में कि उसको इमीडिएटली पे नहीं करे, फोर हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में पे करे, जो भी उनके रिप्रेजेंटेटिव एग्जीक्यूटर जो भी है, तो उनको हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में चार इंस्टॉलमेंट छः छः महीने में दे रहे, लेकिन जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है उस पर अपन ब्याज भी दे रहे, इंटरेस्ट भी दे रहे फाइव परसेंट का, ठीक है, five percent per annum for the six month it will be two point five percent, ठीक है। अब यहाँ पे कहते हैं कि they share profit and losses in the ratio of nine is to four is to three, उनका profit sharing ratio. So Ram died on thirty September twenty twenty and a partner's capital balance on that date were Ram rupees twenty one thousand six hundred, Lakshman twelve thousand eight hundred, Bharat seven thousand two hundred. अब आपको <coughs> पूछा क्या उसने क्वेश्चन में, उसको ध्यान रखना। राम्स कैपिटल अकाउंट पूछा है और एग्जीक्यूटर अकाउंट ऑफ राम पूछा है। अब पूरी पेमेंट जब तक उसको नहीं देते जब तक पूछा है, ठीक है। तो कैपिटल अकाउंट के बारे में अगर पूछ, कैपिटल अकाउंट भी तो पूछा है, हाँ, कैपिटल अकाउंट में बात करें तो देखो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस कितना था बच्चों, यहाँ पे अगर कैपिटल अकाउंट का आप अगर यहाँ पे बैलेंस देखते हो तो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस कितना था आउटगोइंग पार्टनर का ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यहाँ पे लिखे। अब अपन गुडविल की बात करते हैं, एक एक अमाउंट अपने गुडविल का डिस्कशन हो गया तो उस पर बात कर लेते हैं। जो आउटगोइंग पार्टनर उनका प्रॉफिट शेयरिंग उनका रेशियो है वैसे सब पार्टनर का nine is to four is to three, nine plus four thirteen plus three sixteen. तो जो आउटगोइंग पार्टनर है बेटा one lakh forty four two hundred sixteen multiply by nine by sixteen, तो ये आता है आपका eighty one thousand one twenty two. तो जो आउटगोइंग पार्टनर है उनका शेयरिंग कितना है बेटा eighty one thousand one hundred twenty two. तो अब ये इसको उनके उनको अपन वो दे देंगे, तो उनका आप देखो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट करें eighty one thousand one hundred and twenty two, eighty one thousand one hundred and twenty two. तो ये gaining partners account debited to sacrificing होता है। तो गेनिंग मतलब जो दूसरे पार्टनर थे भारत कैपिटल अकाउंट और लक्ष्मण कैपिटल अकाउंट, उनको क्या करेंगे डेबिट टू सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। ये जा रहे बेटा, तो इनको ये जा, इनका जो शेयर है इनको अपन दे देंगे।
ओके, तो 81,122। ओके, एक और चीज़ बेटा, आप इसको अगर टेबल बनाओगे ना, अगर आपको टेबल बनाने का वही है कि नहीं, नहीं, नहीं टेबल बनाओ उसमें बताओ कि कैसे उसको डिस्ट्रीब्यूट करें, तो भी आप अगर कैलकुलेट करोगे तो वैसे ही आएगा जैसे अमाउंट है ना, यहाँ पे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सबके कैपिटल अकाउंट नहीं बनाना ना, तो इसका जो शेयर इसको दे दिया अपन ने, ठीक है। तो अभी इसको ये मिल रहा है, अभी आउटगोइंग पार्टनर आगे चल के इनको कोई शेयर उसमें मिलेगा नहीं, तो ऑब्वियसली ये सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, तो अभी इसके इसमें इतना है और आगे चल के कुछ भी, तो यहाँ पे ये सेक्रीफाइस करे, बचे हुए दो को आ, अभी जो मिला इससे ज़्यादा मिलेगा उनको, क्यों? क्योंकि वो रिमेनिंग पार्टनर से प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है उनका बढ़ जाएगा एक पार्टनर, तो उनका गेनिंग आए। लेकिन अब उनको कैपिटल अकाउंट उनका नहीं पूछा है तो उनका कैलकुलेट उतना टेबल नहीं बनाया तो भी चलता है। अपन फाइंड आउट कर लिए कि जो आउटगोइंग पार्टनर है वो कितने से सेक्रीफाइस कर रहे हैं। ओके, तो 81,122 ये इनका शेयर था। अब क्या हुआ आगे उसने और कुछ कहा कि आगे हमसे कहते हैं कि Ram's current account on 30 September 22 2020 after creating his share of profit to that date however shows a debit balance of 1920। अब आप इस चीज़ को बच्चे समझना, यहाँ पे उसने क्वेश्चन में अपने को ये जो आउटगोइंग पार्टनर है उनका करंट अकाउंट का भी बैलेंस दिया। किसका बैलेंस दिया बेटा? करंट अकाउंट का भी उसने बैलेंस दिया। तो यहाँ पर अगर मैं कहूँ, यहाँ पर अगर मैं कहूँ ये अगर करंट अकाउंट है, आउटगोइंग पार्टनर का करंट अकाउंट है, तो ये करंट अकाउंट में डेबिट बैलेंस दिया 1920। अब इनका सेटलमेंट करना है तो बेटा ये बैलेंस है 1920 जो बैलेंस है ये आपने ट्रांसफर कर दी कैपिटल अकाउंट, बात एक ही है ना, वो भी करंट अकाउंट भी जो आउटगोइंग पार्टनर है उनका है बेटा, और जो कैपिटल अकाउंट भी उन्हीं का। अब वो पार्टनर का सेटलमेंट करना है तो लीगल उनके जो भी एग्जीक्यूटर है उनसे, तो टोटल कितना लेना देना है, तो भाई 1920 तो डेबिट बैलेंस है current account, that we transfer to capital account. Okay, अब ये जो बैलेंस आया आपका एक लाख आठ हज़ार दो, आठ हज़ार दो रुपये, ये अपने को उनके एग्जीक्यूटर को देना, तो एग्जीक्यूटर अकाउंट को उन्होंने क्रेडिट कर दिए। अब हिसाब किताब शुरू हुआ उनका, कैसे कि इनको अपन हर छः छः महीने में दे रहे हैं, तो ये कैलकुलेशन अच्छे से समझना बेटा। सो मैंने कहा आपसे हर छः छः महीने में देना अपने को इक्वल इंस्टॉलमेंट, इसको समझ लो इतना आउटस्टैंडिंग है। सो मैं कहता हूँ यहाँ पे, अरे भाई आ जा, one lakh eight hundred and two divided by four instalment में देना, तो डिवाइड बाय फोर करता हूँ तो आता है आपका twenty five thousand two hundred point five, इतना आ रहा है आपको, ठीक है, twenty five thousand two hundred five है, स्क्रीन पे दिख नहीं रहा हूँ शायद आपको। ओके, अब मेरे को उतना देना, लेकिन हर छः महीने में इंटरेस्ट देना, तो यहाँ पे इस कैलकुलेशन समझना अच्छे से। Interest is expense, expense deal by nominal, nominal all expense should be debited. So entry will be interest account debited to executor account, क्योंकि एग्जीक्यूटर को देना increasing liability to, to executor account. तो ये जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट छह महीने ये था, तो आपने यहाँ पे लिखे एक लाख आठ हजार दो रुपये मल्टीप्लाई बाय two point five. Why two point five percent बेटा? क्योंकि फाइव परसेंट पर एनम बोला तो for six month it is two, two point five percent, तो इतना इंटरेस्ट देना। तो ये प्रिंसिपल अमाउंट, ये प्रिंसिपल अमाउंट है तो ये प्रिंसिपल अमाउंट आप देखोगे, ये प्रिंसिपल अमाउंट है बेटा, ये एक आप दे रहे हो, और इंटरेस्ट को जो आपने कैलकुलेशन करे 2520, ये इंटरेस्ट है, टोटल इतनी पेमेंट करे, इतना बचा। फिर नेक्स्ट पीरियड में आया पर छः छः महीने के पीरियड है, फिर ये नेक्स्ट पीरियड का आपने इस पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करे 75,601.50 मल्टीप्लाई बाय 2.5% ये आया आपका, ठीक है। फिर आपने नेक्स्ट पीरियड में आपने ये 31, आपने ना एक्चुअल में ये आपका 30 सितंबर को डेथ हुई, तो 1 अक्टूबर से 31 मार्च पहला साल खत्म हुआ, ये दूसरे साल में आया पर। अब ये दूसरे साल में बेटा पच्चीस हज़ार दो सौ पॉइंट फाइव, ये तो आपकी प्रिंसिपल अमाउंट है, और ये पीरियड का जो इंटरेस्ट हुआ 1890, तो ये 1890 आपने यहाँ पे करे, तो टोटल इतना पे करे, मगर दूसरे साल में छः छः महीने की इंस्टॉल, तो एक और इंस्टॉलमेंट आएंगी। फिर आपने छः महीने बाद दिए तो उसका इंटरेस्ट, अभी 1260 समझना है कैसे। अब आपका ये जो 75601.50 था उसमें से आपने प्रिंसिपल अमाउंट 25200.50 आपने पे करे, तो seven five six zero one point sorry seven five six zero one point five minus two five two double zero point five, ये आपका बैलेंस आता है 50401, इस पे इंटरेस्ट दिए तो 50401 मल्टीप्लाई बाय आप इसको कर दो 2.5%, तो मल्टीप्लाई बाय 2.5% तो आता है one two point five percent one two six zero, ठीक है, 1260 इस तरीके से यहाँ पे आया। अब आपने सेकंड थर्ड इंस्टॉलमेंट प्रिंसिपल अमाउंट ही और इंटरेस्ट 1260, तो 1260 उसका ये इंटरेस्ट दे दी, तो वो पेमेंट करे, फिर ये बैलेंस आया, तो तीन इंस्टॉलमेंट हो गई। तो दूसरे साल में, पहले साल में छः महीने ही आया तो एक ही दिखी थी, दूसरे साल में छः छः महीने की दो इंस्टॉलमेंट, और आखिरी इंस्टॉलमेंट ये आए पच्चीस हज़ार दो सौ पॉइंट फाइव। इस पे बेटा आपने 2.5% वही छः महीने का इंटरेस्ट लगाए और आपने प्रिंसिपल अमाउंट और ये इंटरेस्ट दोनों मिला के आपने पे कर दिए, तो उसका एग्जीक्यूटिव अकाउंट क्या हो गया, क्लोज हो गया, खत्म, सिंपल है। ओके, तो ये जो क्वेश्चन आया था आपका, ये कब का क्वेश्चन है, ये आपका जुलाई 21 में आया था, ठीक है। अब अपन नेक्स्ट आते हैं आपका, आपका कौन सा, जनवरी 21 का, ठीक है, just 1 minute. Okay, so the partnership deed of a firm consisting of three partners, कितने पार्टनर्स है, तीन part, of three partners P Q and R, profit sharing ratio two is to one is to one and whose fixed capital are rupees 30,000, 12,000 and 8,000 respectively. तो तीन पार्टनर थे पी क्यू और आर, और उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था two is to one is to one और कैपिटल फिक्स कैपिटल दे रखा है उसने, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे पूछा क्या है सबसे, ये तो ठीक है, ए बी, अच्छा ये सी कहाँ से आ गया इसमें, सी कहाँ से आ गया, मैंने कुछ एक क्वेश्चन नहीं पढ़ा क्या, ए बी सी, ये सी कैसे आ गया, चलो ठीक है कोई नहीं, ये एनीवेज यहाँ पे ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है, पूछा क्या है पहले तो वो देख लो भाई। You are required to prepare account showing due to P's legal heir on thirty first thirty first December twenty twenty, impact of unrecorded liability not to be recorded earlier year। ठीक है, अब उसने P's legal executor account basically उसने आपसे आपने पूछा है यहाँ पे। ठीक है, पी क्या डेथ हुई है कुछ, क्या पी डाइड हुआ है, चलो ठीक है। अब ध्यान से सुनते जाओ। <clears throat> अब यहाँ पे एक एक करके अपन पॉइंट पढ़ते जाएंगे। ये ना ये वाले पॉइंट्स मैं रीड करता हूँ, लेकिन पहले आप नीचे आओ। <coughs> वो कहता है हमसे P died on thirty September twenty twenty, the amount standing to the credit of his current account as on thirty, thirty first December twenty twenty one was rupees five thousand। ठीक है, अब उसका कितना बैलेंस आउटस्टैंडिंग the current account में पाँच हज़ार, and from that date to the date of death he withdraw rupees thirty thousand from the, from the business. अब समझना बेटा यहाँ, तो यहाँ पे अब ध्यान से इस चीज़ को आप समझेंगे बेटा। अब यहाँ पे देखेंगे उसका आपको बैलेंस कितना दिया बेटा, यहाँ पे करंट अकाउंट का उसने बैलेंस कितना दिया, इस, इसको समझना बेटा। उसका करंट अकाउंट का बैलेंस यहाँ पे था तीस, तीस सितंबर को उनकी डेथ हुई ट्वेंटी ट्वेंटी को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर, डेट्स को ध्यान रखना, तीस सितंबर दो हज़ार बीस का उसका बैलेंस दिया हुआ है, किसका, पी का करंट अकाउंट में कितना बैलेंस था, करंट अकाउंट का जो बैलेंस था, आ, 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 डे, सॉरी, आ, पी, डेथ हुई इनकी तीस सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को, लेकिन, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी को, लेकिन करंट अकाउंट का बैलेंस पाँच हज़ार दिया थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी नाइनटीन है, याद रखना, ये थोड़ा कंफ्यूज मत होना। यहाँ पे बैलेंस दिया थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड नाइनटीन, यहाँ बैलेंस दिया पाँच हज़ार और डेथ हुई थर्टी सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी, यहाँ डेथ हुई। तो मैं करंट अकाउंट बना, उसका डेबिट बैलेंस है पाँच हज़ार रुपये। कितना बैलेंस है बेटा, डेबिट बैलेंस उसने दिया कर, नहीं नहीं नहीं, क्रेडिट बैलेंस है पाँच हज़ार, सॉरी क्रेडिट बैलेंस है उसका पाँच हज़ार रुपये। और उसने बोला कि उन्होंने यहाँ पे, यहाँ से, यहाँ से ये साल खत्म होने के पिछले ये डेथ तक, स्क्रीन पे दिख रहा है यहाँ देखो, साल खत्म होने से ये डेथ तक के उन्हें विड्रॉ करे। कितना अमाउंट विड्रॉ करे, वो बोलते थर्टी थाउजेंड विड्रॉ करे। तो current account debit to bank account, ये थर्टी थाउजेंड विड्रॉ करे, तो ये बैलेंस कितना आ रहा है पच्चीस हज़ार। तो पच्चीस अपन क्या करेंगे, कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। अब उनका सेटलमेंट करना है, तो एक जैसे पिछले क्वेश्चन में किए थे, तो पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ क्रेडिट, तो कैपिटल अकाउंट पच्चीस हज़ार ये करंट अकाउंट को क्रेडिट, तो कैपिटल अकाउंट को क्या करेंगे डेबिट। तो ये पच्चीस हज़ार इस तरीके से वहाँ पे क्रेडिट, तो यहाँ पे क्या करें डेबिट किया इसको। अब उसके बाद वो कहता है हमसे यहाँ पे an unrecorded liability of rupees six thousand was discovered on thirty September twenty nineteen and it was decided to record it and immediately paid off. क्या था बेटा, कोई अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी थी। अब अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी कितनी की हुई, छह हज़ार रुपए की। अब लाइबिलिटी आप सपोज आपने कोई क्रेडिट परचेज करे, क्या एंट्री पास करते, परचेज अकाउंट, थोड़ा सा सोचना, मैं जैसे रीजन बता रहा हूँ वैसा आपने सोचते जाना कि मैंने कहा कि मैंने कोई क्रेडिट परचेज किया छः हज़ार रुपये का, मैंने एंट्री पास किया purchase account debit to creditor account, लेकिन ये उन्होंने एंट्री पास नहीं करे। लेकिन आप लॉजिकली सोचो कि परचेज पीएनएल में ट्रेडिंग में डेबिट हुआ होगा, तो नेट प्रॉफिट आपका नीचे कम होना चाहिए था। आपने डेबिट नहीं किए तो आपका नेट प्रॉफिट कम नहीं चाहिए, प्रॉफिट ज़्यादा आ रहा है, लेकिन वो प्रॉफिट ये ज़्यादा आया तो इसका बेनिफिट तीनों पार्टनर को गया ना, 6000 जो था प्रॉफिट ज़्यादा आ रहा है क्योंकि आपने उसको डेबिट नहीं करे ट्रेडिंग अकाउंट में, तो प्रॉफिट ज़्यादा आ गया तो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट ज़्यादा हो गया, लेकिन सिर्फ पी को नहीं, तीनों पार्टनर को गया। लेकिन पी का जो शेयर था यहाँ पे, पी का जो शेयर था क्वेश्चन में दिया है उसने two is to one is to one, तो ये जो 6000 में का बेनिफिट जो ट्रेडिंग के डेबिट में नहीं लिखे तो प्रॉफिट गलती से ज़्यादा है तो कैपिटल में ज़्यादा गया, तो 6000 में से 3000 रुपये पी को गया, क्योंकि उसका रेशियो था two is to one is to one, तो पी का था 2000 रुपये, तो उसके प्रॉफिट को दो हज़ार सॉरी छः हज़ार, छः का two is to one is to one तीन हज़ार, तो छः हज़ार का ये बता देता हूँ भाई, छः हज़ार का two is to one is to one, तो ये आपका तीन हज़ार रुपये उसका, उसको इसीलिए उसके कैपिटल को उतने से कम करेंगे क्योंकि पहले उसको प्रॉफिट ज़्यादा चले गया था, आपने उसको ट्रेडिंग में डेबिट नहीं किए थे तो आपका प्रॉफिट ज़्यादा आया तो कैपिटल में ज़्यादा गया, कैपिटल में ज़्यादा चले गया तो नहीं जाना चाहिए, तो रेक्टिफाई करें तो उसको अपन क्या करें कम। लेकिन अपन पी की बात करें, बाकी दो पार्टनर्स का पूछा भी नहीं उसने, तो पी को तीन हज़ार ज़्यादा गया तो उतने से अपन उसके कैपिटल को कम कर दी। ओके, अच्छा जब ज़्यादा गया होगा तो प्रॉफिट कैपिटल में क्रेडिट हुआ होगा तो उसको कम कर दिया, रेक्टिफाई करें आपने। ओके, उसके बाद कहते हैं the trading the trading result of the firm before charging interest on capital, ये यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस दिया इसका तीन चार साल का आपको, before charging interest on capital. अब इसको समझना है, the partners allow partners be allow interest at eight percent per annum fix their capital but no interest to be allow on undrawn profit और चार्ज ऑन ड्रॉइंग्स। ठीक है, एक सेकेंड, यहाँ पर ना ये देखो गुडविल के बारे में कह रहा है that upon the death of a partner the goodwill of the firm be valued at two years purchase of the average profit after charging interest on capital. तो वो क्या कह रहे हैं कि ठीक है, अब उसने क्या किया टू इयर्स परचेज पिछले तीन साल का एवरेज प्रॉफिट लेने लेकिन बोला, लेकिन वो जब आप प्रॉफिट ले रहे हो after charging interest on capital, तो ये पिछले तीन साल का जो प्रॉफिट दिया तो यही कंसीडर करना है बेटा आपको, ये वाला कंसीडर 2020 का नहीं करना है, क्यों पिछले तीन साल बोला तो सत्रह अठारह उन्नीस बस, और ये आपका बिफोर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, इंस्टीट्यूट भी ना आप लोग के साथ बिफोर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है बेटे, तो वो बोलता है कि आप जब गुडविल का कैलकुलेट करते हो प्रॉफिट के बेस मान that should after interest on capital, इसीलिए उसने पिछले तीन साल का प्रॉफिट लिखा, दो साल प्रॉफिट है, एक साल लॉस है आपका। तो जब आपने तीन साल का उसने लिखा, उसने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट किया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना हो रहा है यहाँ पे, इसने क्वेश्चन बोला एट परसेंट, तो एट परसेंट तीस हजार का एट परसेंट, तीस प्लस बारह प्लस आठ, टोटल था पचास हजार कैपिटल, उसका एट परसेंट चार हजार। तो पूरे पार्टनर को जब दिए तो ये आपका प्रॉफिट था before charging interest on capital, ये आपने चार हज़ार चार हज़ार चार हज़ार इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिए, तो उसके बाद ये प्रॉफिट आया, और जब ये प्रॉफिट है ये आपका टोटल प्रॉफिट है, इसको एवरेज डिवाइड बाय थ्री करें, नंबर ऑफ ईयर्स परचेज टू था, मल्टीप्लाई बाय टू कर तो ये आ जाएगा।
अब जो यहाँ पे जो पार्टनर की डेथ हुई है उसका शेयर टू बाय फोर, तो इसको आपने टू बाय फोर करोगे तो ये आता है इलेवन थाउजेंड एट थर्टी, तो इलेवन थाउजेंड एट थर्टी आ गया बच्चों। तो इलेवन थाउजेंड एट थर्टी अपन उसको दे देंगे, कहाँ गए इलेवन थाउजेंड, एक सेकेंड, इलेवन थाउजेंड एट थर्टी ये गुडविल हो गया इलेवन थाउजेंड एट थर्टी। एक एक करके मैं टिक करते जाता हूँ, डोंट वरी। अब उसके बाद ये हो गया, आप उसका कैपिटल अकाउंट का बैलेंस कहीं नहीं नजर आ रहा है, कहीं ना कहीं होगा। अच्छा ये कैपिटल अकाउंट ऊपर दिया थर्टी थाउजेंड, तो थर्टी थाउजेंड है उसका, ये थर्टी थाउजेंड ही हो गया। अब उसने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बेटा यहाँ पर उसको, अब यहाँ पर इस साल की अपन बात करें तो अपन उसकी बात करें तो उसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना थर्टी थाउजेंड इस साल का, थर्टी थाउजेंड का एट परसेंट, एक सेकेंड, थर्टी थाउजेंड का एट परसेंट कितना आ रहा है दो हज़ार चार सौ, तो आपका ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया बेटा दो हज़ार चार सौ, यहाँ पे दो हज़ार चार सौ। और उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट, ध्यान से बेटा शेयर ऑफ प्रॉफिट आप कैसे निकाल रहे हो एक चीज़ को समझना। अब ना शेयर ऑफ प्रॉफिट यहाँ पे एक सेकेंड, हाँ ठीक है, दोनों इंश्योरेंस अलग से बताया उसने, ठीक है सही। सुनो अब मेरी बात, अब क्या होगा बेटा यहाँ पे कि दो चीज़ आपकी जेएलपी भी है, पहले मैं शेयर ऑफ प्रॉफिट बात करता हूँ। इस साल का प्रॉफिट उसका कितना हुआ है देखो थर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी, तो थर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवेंटी इस साल का प्रॉफिट, इस साल का पूरा इंटरेस्ट कितना रहेगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आप देंगे तो कितना रहेगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, वही आपका आठ परसेंट आता है चार हज़ार, तो ये आपने हटा दिया यहाँ पे चार हज़ार, तो बचा कितना प्रॉफिट नाइन फोर सेवन जीरो। इसका शेयर इसमें टू बाई फोर, तो two by four seven three five, तो फोर सेवन थ्री फाइव उतना अपन उसको शेयर देंगे फोर सेवन थ्री फाइव। अब ये पॉलिसी भी कहीं यहाँ पे क्वेश्चन में है, उसके बारे में अपन बात कर लेते। वो कहते हैं कि that an insurance policy, insurance policy of rupees 25,000 each was taken in individual name for each partner. The premium was charged against the profit of the firm. The surrender value of the policy was 20% of the sum insured. Sum assured कितना पच्चीस हज़ार एक का। इसको समझना बड़ा बेहतरीन कैलकुलेशन है, समझना आप ध्यान से। अब पी की डेथ हुई तो उसके केस में क्लेम मिलेगा, उसके केस में क्लेम मिलेगा, तो क्लेम कितने का पच्चीस हजार का। तो पी के केस में देखो क्लेम है, ये सिखाओ आपको सिखाना पड़ेगा, ये क्लेम है, प्रॉफ क्लेम माइनस बुक वैल्यू, तो क्लेम कितना है पच्चीस हजार और बुक वैल्यू जीरो है। उसने बोला कि उसको आप क्या चार्ज करो, आप उसने यहाँ पे क्वेश्चन में बोला कि वो पीनल में जा रहा है, तो आपका बुक वैल्यू उसकी जीरो है, <coughs> जीएलपी डेबिट ही नहीं कर, पच्चीस माइनस जीरो पच्चीस। अब क्यू और आर की डेथ नहीं हुई, उसको आप रीवैल्यू कर रहे हो, तो रीवैल्यू बड़ी कम अमाउंट पे बोला, surrender value minus book value ऐसा होगा बेटा। तो क्यू और आर, तो इसका सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही सरेंडर वैल्यू, तो पच्चीस हज़ार का ट्वेंटी परसेंट होता है पाँच हज़ार, पाँच हज़ार। बुक वैल्यू जीरो है इसकी, तो प्रॉफिट आया पाँच हज़ार, ये प्रॉफिट आया पाँच हज़ार, टोटल आया दस हज़ार, ठीक है। तो ये आपका हो गया ये वाला प्रॉफिट इनका रिवैल्यू पे, और उसकी डेथ हुई तो उसका क्लेम मिला, तो टोटल प्रॉफिट हुआ थर्टी फाइव थाउजेंड, इसका शेयर था टू बाई फोर, तो that is seventeen thousand five hundred, तो ये आया आपका सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और आपका ये बैलेंस आ गया thirty eight thousand four hundred and sixty five. तो ये एग्जीक्यूटर अकाउंट पूछा नहीं पूछा, नहीं पूछा, बस ठीक है। तो इसका बैलेंस आ गया आपका thirty eight thousand four hundred sixty five. एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे देखना, ये जो बेटे दो हज़ार चार सौ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पूरे साल का दिया, इवन तो उसकी डेथ थर्टी सितंबर को ही, तो पूरे साल का इसलिए क्वेश्चन में यहाँ पे ये लिखा हुआ है, upon the death of a partner he is entitled, sorry he is to be credited with his share of the profit, a profit उसको दिए, interest on capital and calculated up to thirty first December following his death. तो पूरे साल का उससे बोला बोला ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपने इसलिए पूरे साल का यहाँ पे दो हज़ार चार सौ रुपये उसको दिए, तो यहाँ पे आपने इसीलिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जब कैलकुलेशन करें ये भी आपने पूरे साल का यहाँ पे क्या करे माइनस करे, ओके चार हज़ार, ओके डन, ठीक है। और ये प्रॉफिट भी पूरे साल का है तेरह हज़ार चार सौ पचास, तो तेरह हज़ार चार सौ पचास पूरे साल का प्रॉफिट, पूरे साल का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और वैसा बढ़ गया। क्वेश्चन में बोला उसने, अगर बोला नहीं डेथ तक के दो तो फिर डेथ तक की अपन उसको सिर्फ बांटते थे, ओके। फिर वो अपन जो थर्टी सितंबर को तो फिर नाइन बाई ट्वेल्व ऐसे कैलकुलेट करते थे, फिर प-, उस प्रपोर्शन में बांटते, तो उसकी डेथ के पहले कह देते थे। तो उसने क्वेश्चन में बोला कि नहीं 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 नहीं, नहीं पूरे साल का दो, तो अच्छी बात है दो पूरे साल का, ओके। सो अब उसके बाद देखो यहाँ पे पूछा discuss the rules, discuss the rules if there is no partnership agreement. देखो मैंने आज आपको बताया था और मैंने कहा भी था कि एग्जामिनेशन में कोई भी अटेम्प्ट में वो पूछ सकता है, पूछ लिया है, ऑलरेडी पूछ चुका है वो। पार्टनरशिप डीड साइलेंट रहे बेटा, तो आप क्या करते थे उस पर फिर आपके प्रॉफिट शेयरिंग जो इक्वली होता है, फिर सैलरी आप नहीं देते हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स नहीं, और इंटरेस्ट ऑन लोन हम सिक्स परसेंट देते हैं, ओके। अब उसके बाद हम लोग लास्ट जो हमारा नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी उसको हम डिस्कस कर लेते। नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी कहाँ गया वो, अरे ये किधर गायब हो गया, कहाँ गई उसकी पीडीएफ, एक मिनट रुको, ट्वेंटी ट्वेंटी में टाइप करता तो आ जाएगा, यस आ गया, ओके ओके चलो। और खुला भी पार्टनरशिप का क्वेश्चन ही दिख रहा है सामने भी, ओके। अब ध्यान से बच्चों देखो क्या कहता है अपने से यहाँ पे, ये कौन से अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया आपका, नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में। अच्छा पहले ट्रू और फॉल्स भी आ गया था, ठीक है। <coughs> State with reason whether the following statement are true or false. In case of admission of a new partner in a partnership firm, the profit or loss on revaluation account is transferred to all partner in their new profit sharing ratio. नहीं, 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 ऑल पार्टनर्स को नहीं ट्रांसफर करते, फॉल्स है। वो रिवैल्यूएशन का बैलेंस कह रहा है कि ऑल पार्टनर को नहीं, वो ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो, इसमें बांटते ओल्ड पार्टनर, नए पार्टनर को क्यों दे देंगे रिवैल्यूएशन का, ठीक है, ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो, इसलिए फॉल्स है बेटा। अब आपसे आगे next question, Messrs TB is a partnership firm with partners A, B and C sharing profit and losses in the ratio of three to two to five. The balance sheet of the firm as on 30 June 2020 was as under, ठीक है। So balance sheet of Messrs TB as on 30 June 2020 आपको वहाँ पे दी हुई है बैलेंस शीट 30 जून 2020 की। अब पूछा क्या पहले वो देख लेते, you are required to prepare revaluation account, partners capital account. अरे बैलेंस शीट पूछते ही नहीं। <coughs> ओके ठीक है, नहीं पूछ रहे, कोई बात नहीं। अब अपन इसको सॉल्व करेंगे बेटा। यहाँ पे बी रिटायर हो रहा है, अच्छा ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, एक पार्टनर रिटायर हो रहा है और एक नया पार्टनर आ रहा है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ना। ओके, रिटायरमेंट कम एडमिशन वाला केस है, एक रिटायर हो रहा है और एक नया पार्टनर कोई आ रहा है, कोई बात नहीं। अब देखो यहाँ पे बहुत सिंपल क्वेश्चन, कुछ नहीं। अब देखो सबसे पहले कैपिटल अकाउंट है, इसको कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करो। कैपिटल के बैलेंस एक लाख चौबीस नाइन्टी सिक्स वन लाख सिक्सटी, तो कैपिटल अकाउंट यहाँ पे है, तो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट में one lakh twenty four thousand, one lakh twenty four ninety six और वन लाख सिक्सटी, वो डी एक नया पार्टनर <clears throat> आएगा भी। उसके बाद अभी तो फिलहाल कोई काम का नहीं क्योंकि बैलेंस शीट पूछा नहीं। अब नीचे एडजस्टमेंट देखते हैं अपन। अच्छा रिजर्व है कोई? रिजर्व भी नहीं क्वेश्चन, ठीक है। It was mutually agreed that B will retire from partnership and in his place D will be admitted as a partner with effect from 1 July 2020. From this purpose following adjustment are to be made. अब नया एक पार्टनर जा रहा है और एक पार्टनर नया पार्टनर आ रहा है। Goodwill of the firm is to be valued at rupees 3 lakh due to the firm's location advantage. Okay, at firm's location advantage, but the same will not be appear as an asset in the books of the reconstituted firm. अब वो गुडविल का वैल्यूएशन बोलते हैं 3 लाख रुपए, वो लोकेशन की वजह से <coughs> अच्छी जगह पे भी कोई आपका बिजनेस होता है तो उससे भी आपका क्या होता है, बेनिफिट होता है। ओके ठीक है, तो 3 लाख रुपए की गुडविल है। अब उसने यहाँ पे इसको अपन कैलकुलेट करेंगे बेटा, शेयर है इसका। अब शेयर जैसे अपन कैलकुलेट करते हैं हर पार्टनर का, तो सबसे अच्छा अपना सबसे अच्छा क्या तरीका होता है, यहाँ पे इन्होंने गुडविल का कैलकुलेशन करेंगे, यहाँ पे इन्होंने इसको क्या करे पूरा उसमें ये कैलकुलेशन करे, उसको गेनिंग सेक्रीफाइसिंग ये सब करे, कुछ करना ही नहीं अपने को, जैसे मैं बता रहा हूँ सुना आप, बराबर अमाउंट वैसे ही आएगा बेटा। तो तीन चार partner A B C D, total चार पार्टनर, तो credit old partner old ratio, तो ओल्ड रेशियो कितना था बेटा इनका, पुराने जो पार्टनर थे उनका old ratio A B C का था three is to two is to five. So three is to two is to five से आप इसको क्रेडिट करते हो, कितना अमाउंट है आपका गुडविल का, गुडविल का अमाउंट है आपका, गुडविल का अमाउंट है आपका कितने का, गुडविल का अमाउंट है कहाँ गया, 3 लाख रुपए का, ठीक है। तो 3 लाख रुपए से अपने को क्रेडिट करना है। Old ratio three is to two is to one, मैं सही कह रहा हूँ, ओल्ड रेशियो यही है कि कुछ और है, three is to two is to five, देखो three is to two is to five. Okay अब ध्यान से, तो 3 लाख रुपए divide by ten multiply by three, ये आया आपका 90,000।
ये आया आपका साठ हज़ार, ओके, अरे आ जा भाई, ठीक है, ये आया आपका एक लाख पचास हज़ार। अब यहाँ पे debit new partner new ratio, अब न्यू रेशियो के बारे में उसने कुछ कहा है अपने को, यस, ये देखो बेटा three is to four is to three, तो three is to four is to three, मगर याद रखना ये सी को बी रिटायर हुआ है, तो यहाँ पे पाँच lakh divided by ten multiply by three, ये नब्बे नहीं पाँच पाँच नहीं सॉरी तीन lakh divide by ten multiply by three, ये आया नब्बे हज़ार, इसका उतना ही आया, वो फोर बी का नहीं है, वो बी रिटायर हो गया। एक लाख बीस सी भैया का, ये आया नब्बे हज़ार, ये आया नब्बे हज़ार, ठीक है। अब इसको समझो, मैंने कहा कि ए को देना था नब्बे और मिलेंगी भी नब्बे, तो ये ना सेक्रीफाइस ना गेन, ठीक है। इसको मिल देना है साठ, मिलेगा कुछ नहीं, तो यहाँ आगे, यहाँ पे अभी अगर देंगे तो साठ, आगे चल के उसको मिलेगा नहीं, तो सेक्रीफाइस कर रहा है बेटा, तो ये सिक्सटी थाउजेंड से सेक्रीफाइस कर रहा है। सी को अभी एक लाख पचास, आगे एक लाख बीस, तो ये थर्टी थाउजेंड रुपीज से सेक्रीफाइस कर रहा है। और ये जो डी भैया अभी कुछ भी नहीं, आगे नब्बे, तो ये गेन कर रहे हैं, तो gaining partners capital account debit sacrificing, इन्होंने एंट्री पास करे पत, नहीं करे, लेकिन ये अमाउंट उतना ही है, देखो साठ हज़ार, तीस हज़ार, ठीक है। अब गेनिंग इतना करना ही नहीं रहता, इतनी मेहनत नहीं करना रहता, ये बनाओ टेबल, आ गया आंसर। तो gaining partners capital account debit, तो इनको करो यहाँ पे बी को डेबिट करने बोला, तो यहाँ देखो बी को डेबिट कर रहे हैं sixty thousand, sorry gaining B नहीं D gaining, gaining partners capital account debit D ने किया, तो ये gaining partners capital account debit D ninety thousand, sacrificing B है तो बी को क्रेडिट करे सिक्सटी थाउजेंड और सी बी सेक्रीफाइसिंग थर्टी, हो गया खत्म। इतना मेहनत ही नहीं करना है अपने को। टेबल कैलकुलेशन अब आपको ये रेगुलर बैच में सारे बताए चीजें मैंने, ओके। अब उसके बाद ये पहला पॉइंट हमारा हुआ। उसके बाद वो हमसे कहता है कि building and plant and machinery are to be valued at ninety five percent eighty percent. At मतलब उतने पे, थोड़ी देर पहले बताया था, एट मतलब उतने पे। तो आप अगर बिल्डिंग की बात करते हैं तो बिल्डिंग एक्चुअल में वैल्यू हुआ दो लाख बीस पे, तो बोलता नाइन्टी फाइव पे करो मतलब पाँच से कम करो, मल्टीप्लाई बाय फाइव परसेंट करो ग्यारह हज़ार, तो ग्यारह हज़ार से कम करो, तो डिक्रीज इन एसेट क्रेडिट, तो revaluation account debit to building account, तो रिवैल्यूएशन को आप डेबिट करें, ये ग्यारह हज़ार रुपये। उसके बाद आपको वो बोलता है कि आपको प्लांट एंड मशीनरी को एट्टी परसेंट पे, तो प्लांट एंड मशीनरी आपने कितने पे रिकॉर्ड करे, चार लाख पे, तो चार लाख का ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि एट्टी परसेंट पे करो मतलब बीस परसेंट से कम करो, तो अस्सी हज़ार, तो revaluation account debit to plant and machinery eighty thousand, decrease in asset credit, तो एसेट को क्रेडिट करें। फिर कहता है <clears throat> फिर कहता है of the respective balance sheet values investment are to be valued, uh, sorry invest investment are to be taken over by the retiring partner at rupees forty six thousand. अभी इसको अच्छे से समझना बेटे, उसने नाइन्टी फोर्टी सिक्स थाउजेंड में लेकर गया, फोर्टी सिक्स थाउजेंड में लेकर गया बेटा, तो फोर्टी सिक्स में लेकर गया, तो कौन से partner, retiring partner, retiring partner कौन है यहाँ पे, अपनी रिटायरिंग बी है, तो बी अकाउंट डेबिट फोर्टी सिक्स थाउजेंड।
मगर इन्वेस्टमेंट बुक में कितना लिखा है 42 का, तो to investment account 42,000 to revaluation, जो प्रॉफिट हुआ 4,000 का वो रिवैल्यूएशन। तो आप देखोगे B account debit to investment, B account debit 46 to investment 42 to revaluation 4,000। So B account का बेटा आपने क्या करें यहाँ पे, <clears throat> यहाँ पे देखो बी अकाउंट का डेबिट के 46, अब बैलेंस शीट पूछा नहीं तो वहाँ पे रहते इन्वेस्टमेंट से माइनस करता, और रिवैल्यूएशन को यहाँ पे 400 उसने क्या किया, क्रेडिट, प्रॉफिट हुआ। ओके, <coughs> उसके बाद कहता है trade receivable are consider good only up to 85%। तो वो कहता है कि 85% ही गुड है, मतलब बचा हुआ गुड नहीं, मतलब बैड डेप्ट है, प्रोविजन बोल रहा है। तो आपका यहाँ पे कितना डेटर्स कितना है बेटा, इन्वेंट इनिएट 1,59,000 का कितना 85% गुड है, मतलब 15% नहीं है, तो multiply by 15% that's come 23,850, 23,850 P and L account debit to trade receivable account. Okay, bad डेप्ट, उसने बोला इसको कंसीडर बैड, मतलब बैड डेप्ट, प्रोविजन है तो P and L account debit to revaluation to provision, otherwise revaluation to bad डेप्ट। अगर रिवैल्यूएशन, सॉरी रिवैल्यूएशन, अगर प्रोविजन है तो revaluation account debit to provision account, और bad डेप्ट to revaluation account debit to debtors account. C point, in the reconstituted firm the total capital of, uh, the total capital will be rupees 4 lakh, which will be contributed by A, C and D in their profit sharing ratio, which is three is to four is to three. तो बोलता है कि 4 लाख उनका टोटल कैपिटल होना चाहिए और वो किस रेशियो में मेंटेन होना, उसने अपने को बोला यहाँ पे three is to four is to three पे। तो यहाँ पे उसने करा है ये 4 लाख को three is to four is to three में बांटा, इतना होना, तो ये three is to four is to three में इतना मेंटेन, कम ज़्यादा जो भी हो कुछ बोला कैसे सेटल करना है। The amount due to retiring partner shall be transfer to his loan account. <coughs> Okay ठीक है, अब उसने यहाँ पर उससे कुछ बोला नहीं, in the reconstituted firm the total capital 4 lakh A C in the profit share, ठीक है, तो जो भी कम ज़्यादा होगा बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, अदरवाइज ये भी बोलता है कि जो भी बैलेंस आ रहा है करंट अकाउंट में कर लो, ठीक है। अब एक एक का बेटा यहाँ पे जो रिटायरिंग पार्टनर है बी, रिटायरिंग पार्टनर है बी, उसका ये बैलेंस आ रहा है बेटा 87,830, तो उसने बोला कि इसको लोन अकाउंट में ट्रांसफर करो, इसलिए यहाँ पे लोन लिखा। वो बोलता है पेमेंट कर देता तो टू बैंक लिखता था। अब बचे हुए जो पार्टनर्स है उसमें से एक पार्टनर जो ए का, तीनों का क्रेडिट ही शॉर्ट जा रहा है, ए सी और डी, तो क्रेडिट इतना मेंटेन करना है तो इतने से शॉर्ट जा रहा है बेटा, तो ये क्रेडिट उतने तो उतना पैसा बैंक अकाउंट, उतना पैसा फर्म में लाएंगे, bank account debit to capital account, ठीक है। अगर हमको देते तो कैपिटल टू बैंक होता, तो ये बैलेंसिंग फिगर है, ठीक है, वो बैलेंसिंग फिगर है आपकी। ओके, सो यहाँ पे ये भी हमारा हो गया। और कोई क्वेश्चन है इसके बाद? नहीं, इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पे हम लोग का पार्टनरशिप चैप्टर का Revision खत्म होता है, और अच्छे से मेहनत करो और ज़्यादा डिफिकल्ट इसको कंसेप्ट देखो, मैं कहता हूँ ना, आप कितने भी क्वेश्चन करो वो अच्छी बात है, लेकिन आप अगर कंसेप्ट पे ध्यान नहीं दोगे ना तो वो प्रैक्टिस कोई काम की नहीं।
आपने सौ क्वेश्चन कर लिए, आप बड़े प्राउड सौ क्वेश्चन करे, लेकिन आपने कंसेप्चुअली नहीं करे तो वो कोई काम की नहीं है प्रैक्टिस। कंसेप्ट पे फोकस करा करो, कंसेप्ट पे। तो आपको वो सौ क्वेश्चन अगर नहीं भी करे और कम क्वेश्चन भी करे लेकिन कंसेप्ट समझो तो आप कर जाओगे उसको, ठीक है। तो कंसेप्ट पे बहुत फोकस आपको करना है। जैसे रेगुलर बैच में हमने बहुत क्वेश्चंस किए इस चैप्टर पे और हमने पिछले पांच एम के क्वेश्चन भी यहाँ पे देखे और सारे के सारे पॉइंट्स इस चैप्टर में तो उसको रिवाइज करें। तो ये सेशन हम लोग का यहाँ पे खत्म होता है। Take care, bye bye.